हेलो माई फ्रेंड्स कैसे हो मैं हूँ आपका रफी सर देखो जैसे जी ओसी को जाने बिना आपको और्गेनिक केमिस्टी बहुत टफ लगेगा वैसे ही रफी सर के कंसेप्ट और ट्रिक्स को जाने बिना आपको केमिस्टी भी बहुत टफ लगेगा इसलिए रफी सर है जहां chemistry बहुत easy होगा वहां तो देखो पूरी chemistry में जो man terminology होगा उसकी जगह मैं अपना खुद का एक concept यूज़ करूँगा या tricks यूज़ करूँगा जिससे आपको उस chapter की feeling आईगी कहने का simple सा मतलब यह है कि जैसे कार्वो कटायन वर्ड आएगा आपको organic किंस्टेमें कार्वो कटायन आएगा तो यह थोड़ा सा ऐसा लगता है कि कुछ नया वर्ड आ गया राइट कार्वो कटायन का simple सा मतलब है कि कार्वन के valence cell में अब 6 ही electron होगा है टोटल चार electron होते हैं तो चार sharing करेगा तो आठ हो जाएंगे तो अभी तो इसने एक जो sharing वाला वो निकल गया तो 6 electron है तो इसका अतलब क्या हो गया यह electron deficit हो गया तो यह सब terminology सुन करके कैसा लगता कि कुछ नया चीज है बट हम उसको क्या मानेंगे हम मानेंगे कार्वो कट हम आगे सोच सकते हैं राइट similarly कहीं पर कार्व एनाएन आएगा तो अगया यह सुनने में लगता है कि कोई foreigner है ऐसा नहीं है कार्व एनाएन मतलब क्या हो गया है कि इसके पास octet complete हो गया है बट extra negative charge है that means electron rich person है यह तो इसलिए इसको क्या वोलेंगे अमीर या rich person तो मैं ऐसे connect करूँगा यह जिस एक idea आपको दे रहा हूँ कि मैं कैसे man terminology को connect करूँगा अपने simple day to day life के term से जिससे आपको इसकी proper feeling आईगी है similarly कहीं पे भी carbon पे positive charge हो गया या किसी भी element पे negative charge है एक electron free electron है lone pair है तो यह सब को मैं मानूँगा कि यह सब burden है दुख है तकलीफ है मुसीबत है stress है इन सब से relate करूँगा तो आप ही सोचो कि यह सब जिसके पास होगा वो क्या चाहेगा कि इससे जितना जाहे दूर रहे right तो यह सब चीजों को मैं burden sorrow या मुसीबत मानूँगा वैसे ही resonance एक word आएगा right अब यह सब सुनकर कैसा रगता रही क्या resonance मतलब गूमना फिरना किस ज़्यादा देर तक ने रहे तो resonance is nothing but यह burden sorrow इन सब का क्या हो गया है घूमना फिरना तो यह जस एक intro है कि मैं कैसे man terminology को connect करूँगा आपके simple day to day life words है और उसे हम कैसे proper feeling लेंगे that means मेरे कहने का simple सा मतलब है कि कभी भी chapter को सही से feel करके अगर आप पर होगे ना सही से feeling आ गई न तो आपको सच में बहुत मज़ा आएगा तो चलिए bond line notation में जाने से पहले कुछ ग्यान की बात हो जाए या main point तो देखिए ग्यान की बात या main point यह है कि आप जानते ही हो कि carbon जो है वो चार bond बनाएगा normal state या उसका जो excited state बोलो जो भी always carbon चार bond बनाएगा तभी वो stable है अग रैटमिस वो intermediate है वो stable state उसका नहीं है ओके यहां दो bond बनाया तो भी वो intermediate है और तो carbon चार bond बनाएगा, यह सभी को मालूम है, यह जो चार bond carbon बनाते हैं, वो चारो के चारो single bond हो सकते हैं, लाइकि यहाँ पे कुछ भी हो सकता है, कोई भी element हो सकते हैं, hydrogen, halogen, जो भी इससे sigma bond बना सकता है, तो यह चारो के चारो single bond बना सकता है, carbon में एक और property है, कि carbon दूसरे carbon के पाई बॉंड भी बना सकता है multiple बॉंड भी तो यहाँ पे क्या है चारो का चारो आपका क्या है sigma है यहाँ पे क्या किया इसने 3 sigma बनाया और 1 पाई बनाया ऐसा भी कर सकता है अच्छा यह जो पाई है वो खुद के element के साथ बो सकता है और different element के भी साथ हो सकता है यहाँ पे आप देख सकता हो तो यहाँ पे भी करवन ने 3 sigma बनाया और 1 pi bond है करवन चाहे तो 2 pi bond बना ले और 2 sigma बना ले तो ऐसा भी हो सकता है कि यह करवन ने 2 sigma बनाया है और 2 pi बनाया बट कभी ऐसा नहीं हो सकता कि carbon का 3 pi bond बना ले carbon, right, carbon maximum 2 pi 1 बना सकता है, तो यहाँ साब को क्या समझ माया है, कि carbon always 4 one बनाएगा, 4 के 4 सिंगल हो सकते हैं sigma, या फिर 3 सिंगल 1 pi हो सकता है, या फिर 2 सिंगल 2 pi हो सकता है, बस यहीं तक हो सकता है, इसके लावा और कुछ नहीं हो सकता, right, और again, यह जो bond है वो different element के साथ ही बना सकता है, जैसे यहाँ पे यह और यह, अगर आपका pi है, तो यह और यह इसका carbon का sigma होगा, तो 2 sigma और 2 pi, तो यह carbon के बारे में एक point हो गया, जो आपको clear होना चाहिए, क्योंकि मेरा जो कोशिस है, वो यह है, बहुत सारे बच्चों को यह मालूम होगा, लेकिन जो मेरा कोशिस है, कि आपको मैं ground level से सिधे top level तक ले जाओ, दीरे दीरे आपको लेके जाओ, तो इसलिए मैं हर चीजों को पहले clear कर देता हूँ, जो आपका bond line notation है, जिसको short form में मैंने BLN लिखा, bond line notation जो है, तो उसमें करना क्या है, तो बहुत सिंपल है, कि उसमें आपको सारे atom को दिखाना है, except carbon and hydrogen, आप carbon और hydrogen को नहीं दिखाएंगे bond line notation में, bond line notation में कभी भी हम carbon और hydrogen को नहीं दिखाते हैं, इसके अलावाद जितने भी element है, सब को आपको क्या करना है, दिखाना परेगा, second thing, कि जितना भी in point होगा किसी line का, तो वो किसको denote करेगा, by default carbon को, for example, मैंने ऐसे कर दिया, तो ये in point है, और ये, ये क्या होगा carbon, ये भी carbon, मालो ऐसे कर दिया, तो ये भी carbon है, क्योंकि इस line का in point ये हो गया, और इसका in point ये, तो ये सब carbon है, तो इस point का ये मतलब है, कि हर एक in point जो line का होगा, वो by default carbon को represent करेगा, तो आप देख सकता हूं, हमने carbon को नहीं दिखाया, तो यहाँ पर मैंने दिखाया क्या कहीं पर carbon, carbon नहीं दिखाया, hydrogen कहीं पर दिख रहा है, नहीं, तो by default आपको carbon और hydrogen को नहीं दिखाना है, लेकिन other को element होता, मालो इसमें मुझे hydrogen लगाना है, तो मुझे दिखाना परेगा CL, मालो यहाँ पर OH लगाना है, तो मुझे दिखाना परेगा, ओके, तो सारे item को दिखाना है, except carbon and hydrogen, और जितना भी in point होगा किसी line का, वो क्या denote करेगा, always carbon को, और एक point hour की to satisfy carbon के 4 bond satisfy करने के लिए, आपको अगर कोई element नहीं दिया है, तो by default कोन लेना, hydrogen, तो for example, कि अगर मैं इसी में बात करूँ, यह carbon है, तो carbon ने अभी एक ही bond बनाया है, तो तीन bond कोन बनाया होगा, hydrogen के साथ, क्योंकि carbon 4 bond बनायेगा, तो यह सब भी आपको नहीं दिखाएगा, वही कहने होते लग है, कि वो by default understood है, कि carbon 4 bond बनायेगा, अगर कोई भी element हमने attach नहीं किया, तो by default वो कौन लेना आपको, hydrogen, तो very very important, कि आप सारे atom को दिखाएंगे, except carbon and hydrogen, जो line का end point होगा, वो आपका carbon को represent करेगा, और अगर कोई group हमने नहीं लगाया है, तो carbon की valency, या carbon के char bond को satisfy करने के लिए हम वहाँ पर क्या assume करेंगे, hydrogen होगा, जिसको दिखाया नहीं जाता है, तो चलिए, अब हम बात करते हैं कि structural, जो formula है, या जो structural representation है, उससे हम bond line notation में कैसे convert करेंगे, and vice versa, चलिए, अब हम बात करते हैं कि कैसे structural representation को हम bond line notation में convert करेंगे, तो देखिए, बहुत simple है, जैसे मैंने यहाँ पेक लिया, यह आपका है butane, तो हमने आपको क्या बताया है, कि बहुत easy है, 4 carbon है, हर line का जो in point है, वो carbon को represent करेगा, तो आप zigzag manner में दिखा सकते हैं, देखिए, तो यह एक carbon हो गया, यह 2, यह 3 और यह 4, यह इसका representation हो गया, बस, क्यों, क्योंकि carbon को भी हम नहीं दिखाते हैं, वो line का in point carbon को by default represent करता है, और hydrogen को तुम दिखाते नहीं, तो यह इसका आपका conversion हो गया, structural से bond line notation में, और इस type के structure में काफी use करना हो लो, in fact, pure organic customized होगा, इसलिए पहले मैं आपको यह idea दे रहो, suppose करो मुझे इसको convert करना है, right, तो यहाँ पे 4 carbon है, और carbon number 2 और 3 के बीच 5 bond है, तो पहले तो आप क्या करो, यह 4 carbon होगा, कैसे 1, 2, 3, 4, और 2 और 3 के बीच 5 bond है, तो आपको एक double bond दिखा देना, यह हो गया उसका representation, क्यों? hydrogen में दिखाना नहीं है, suppose करो यह वाला है, तो इस carbon पे 4 तरफ क्या है, methyl group है, right, तो इसको कैसे convert करेंगे आप? तो आप दिखान से देखिए, एक यह, एक यह, एक ऐसे हो गया, दिखान से देखो, यह जो आपका line का in point हो गया, यह एक carbon हो गया, और यह in point, यह भी carbon है, यह भी carbon है, यह भी carbon है, यह पांच carbon हो गया, या ऐसे representation हो जाएगा similarly मालो इसको represent करना है तो 1,2,3 carbon है तो यह 3 carbon कर दिया अब अगर अब ध्यान से देखो तो अब carbon को हमने नहीं दिखाया क्योंकि वो in point hydrogen को दिखाते नहीं लेकिन उसका जतनी भी element उसको show करना है तो यहाँ पर oxygen आ रहा उसको show करना है आप कैसे दिखाएंगे जैसे मन करें दिखा लो यह दिखा दिया नाव यहाँ पर 2 pi bond है तो 2 pi bond है तो आपको ऐसे दिखाना होगा बट यह उतना सही representation नहीं है क्योंकि यह एक straight line होगा तो इसका best representation कैसा रहेगा आपको ऐसे कर देंगे तो अभी दो ही carbon होगा यहां से देखो अभी दो ही carbon होगा लेकिन यहाँ पर अगर मैंने ऐसे कर दिया तो यहाँ पर भी एक carbon आप हो चुका है क्योंकि यह end point हर line का एक carbon को represent करता है तो यहाँ पर भी carbon हो चुका है यह तो just मैं लिख के दिखा रहा हूँ यह carbon हो गया यह carbon यह carbon और यह carbon तो आप देख सकते हैं चार carbon और यह हो गया तो यह L-kind type हो गया तो यह best representation है ऐसा आप नहीं करेंगे गलत हो जाएगा क्योंकि linear structure होगा now यह वाला cyclic structure है तो आप क्या करेंगे देखो यह corner carbon corner carbon यह हो गया cyclo propane यह हो चुका है similarly यह वाला अगर अब ध्यान से देखें तो इसको कैसे draw कर सकते हैं इस step से यह जितने भी देख लो यह carbon, यह carbon, यह carbon यह carbon, यह carbon और यह carbon छे carbon हो गये right alternate pi bond है तो अगर आपने यहाँ पे दिया तो इसको चोड़ कर यहाँ पे देना इसको चोड़ कर कर यहाँ यह हो गया इसका notation क्योंकि carbon को हम हर line का end point से समस्कते हैं और hydrogen को दिखाते नहीं तो आप देख सकते हो similarly मालो मुझे इसको आप represent करना है एक carbon, दो carbon, तीन carbon है अब हमें दिखाना पड़ेगा और यह वाले carbon पे OH है तो हमें दिखाना पड़ेगा कि OH है यह हो गया उसका notation बाकी hydrogen को हम कभी दिखाते नहीं है हाँ oxygen के साथ लगाओ तो definitely उसको हमको दिखाना पड़ेगा कुछ example और देखते हम तो यहाँ पे ध्यान से देखो तो 1, 2, 3, 4, 5 carbon है तो आप क्या करेंगे 5 carbon आप दिखा ले तो यह हो गया 1, 2, 3, 4, 5 जिग जिग में आप दिखा लेंगे 5 carbon हमने दिखा लिया now carbon number 2 पे double bond O है तो आप double bond O कर दे 4 पे OH है तो 4 पे OH है तो OH कर दे और यह 5 पे C double bond और OH है तो आप देखो दिखाना पर लेगा C double bond O है 5 पे और C पे OH है तो अब इस carbon ने औरेड़ी 4 bond बना लिया तब यहाँ पे कोई hydrogen नहीं है और यहाँ पे 3 bond बना जाया तो 1 by default कोन होगा hydrogen जो हम दिखाते नहीं यहाँ पे this carbon ने दो bond बनाए है तो दो hydrogen होंगे जो हम नहीं दिखा हeb 1 अब कोई hydrogen नहीं है और कोई other element नहीं लगाया तो that means वहाँ पे hydrogen है जैसे यहाँ पे तो 3H होगा क्योंकि carbon ने एक ही bond बना जाया इस structure को कैसे convert करेंगे तो बहुत simple है ध्यान से देखो आपको 6 carbon दिख रहा और फिर उस पर लगा हुआ है तो यह cyclic structure है तो एक cyclic structure आप ऐसे बना सकते हैं 1,2,3,4,5,6,6 number का उसके बाद उपर में आपका 2 carbon लगा हुआ है तो 1 और 2 carbon है दो carbon है उसके बाद इस पे BR लगा हुआ है तो BR दिखा दें इस पे OH लगा हुआ है तो यह इस टाइप से notation हो जाएगा अब मैं कुछ bond line notation को convert करता हूँ structural में तो कैसे करेंगे very simple देखो यह आपका carbon है यह carbon यह carbon यह carbon चार और यह एक 5 और 6 carbon है तो आप क्या लिखने पहले carbon कर दें carbon है फिर carbon है फिर carbon है और इस carbon पर 2 carbon है तो जबर नहीं कि आप उपर देखा हूँ नीचे दिखा सकतो यह carbon बना यह तो यह carbon एक ही bond बनाया तो तो एक कौन होगा आपका इस carbon पर hydrogen होगे राइट यह carbon ने 2 bond बना लिया तो इस पर 2 hydrogen होगे यह carbon ने 1 ही bond बनाया तो इस पर 3 hydrogen होगे इस टाप से तीसरे वाले पर double bond O है तो double bond O कर दो यह carbon ने 4 bond बना लिया तो कोई hydrogen नहीं यह carbon ने 1 ही bond बनाया तो 3 hydrogen होगे तो यह देखो यह एक क्या हो गया कि time taking भी है और काफी ये बड़ा भी हो गया तो इसलिए हम bond line notation काफी frequently use करने वाले है तो ये इसका मैं structure form में convert किया दियान से देखो अगर मुझे इसको convert करना है तो मैं कैसे convert करना हूँ दियान से देखो पहले ये 6 carbon है तो आप 6 carbon draw कर दो 1, 2, 3, 4, 5 और ये 6 उस देखो यहां पे double bond है alternate पे तुह बड़ वांड आप दिखा दो ये मैंने दिखा दिया उसको अब कार्वन का देखो इस carbon ने तीन ही bond बना या तो एक कौन हो जाएगा आपका hydrogen ये carbon में 3 bond बना ये carbon ये carbon में ये 3 bond बना ये carbon हाइडोजन यहाँ पर और रेड़ी लगा हुआ है राइट तो इस पर एक कारवन है फिर कारवन है तो इस कारवन ने चारवन बना लिया तो अब हाइडोजन हम अटेच नहीं करेंगे बट इस कारवन ने तीन बनाया तो हाइडोजन इस कारवन ने दो बनाया तो दो हाइडो similarly इसको कैसे convert करेंगे तो बहुत simple है यह मैं इसका यहाँ answer लिख रहा हूँ कैसे convert करेंगे 5 carbon आपको दिख रहा है कैसे द्यान से देखो 1, 2, 3, 4, 5 ring में 5 carbon तो 5 carbon से एक ring अब बना दो यह देखो 5 carbon से आपने ring बना दिया राइट अब उसके बाद देखो एक carbon पे carbon carbon है इस carbon पे carbon और carbon है अब बाकी carbon के valency को hydrogen से हम पुड़ा करेंगे तो यह carbon ने 2 bond बनाया तो 2 hydrogen इस carbon ने 2 bond बनाया तो 2 hydrogen इसने भी 2 बनाया तो 2 hydrogen चाल हो गया इसने भी 2 बनाया तो यह हो गया यहां पर इसने औरेडी 3 bond बना लिया है, तो यहां पर एक ही hydrogen होगा, इस carbon पर OH था, तो मैंने OH कर दिया, इस carbon ने 3 bond बना जा तो 1 hydrogen होगा, इसने 1 ही बना जा तो 3 hydrogen आपके होगा. हलो बच्चो कैसे हो देखो जैसे एक मूवी में क्या चाहिए होता है इंटर्टेन्मेंट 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 वैसे ही केमिस्टी में आपको क्या चाहिए रफी सर का ट्रिक रफी सर का कंसेप्ट और रफी सर का एप्रोच तो चलिए हम बात करते हैं, identification of functional group, that means dawn के बारे में, अरे नीटिया जई के दिवानो, मुझे पहचानो, मैं हूँ कौन, मैं हूँ dawn, that means functional group को कैसे पहचानेंगे, तो very simple ध्यान से देखो, देखो इसके बारे में सब लोग जानते हैं, that is water right, अब इसमें हम क्या करेंगे, change करेंग तो हमारा functional group बन करके तैयार हो जाएगा, इसलिए जो trick का आज का point है, वो है corn, मैं हूँ dawn, corn का क्या मतलब है, कि मैंने सबसे पहले oxygen को उठाया, oxygen के अगर दोनों side hydrogen है, तो ये बच्चे-बच्चे को मालूम है कि इसको water बोलते हैं, अब इसमें changes करेंगे, अगर एक तरफ hydrogen ह भी रखा, ओके, और एक तरफ आपने carbon लगा दिया, carbon शिरिफ एक ही लगा होगा, ऐसा जिरो नहीं, जितना भी carbon लगाना है लगाओ, बट एक तरफ hydrogen अटेच होना चाहिए, और एक तरफ carbon तो इसको बोलेंगे alcohol, या फिर इसी को phenol भी बोल सकते हैं, अगर वो benzene होगा, तो alcohol या phenol, और अगर suppose करो कि दोनों hydrogen को हटा दिये, दोनों तरफ carbon लगा दिये, तो इसको बोलते हैं ether, तो very simple है, alcohol, phenol और ether को अगर आपको पैचानना हो, तो water एक base point हो गया, water में oxygen के दोनों side hydrogen है, तो water, एक side hydrogen, एक side carbon है, तो alcohol या phenol, दोनों side carbon है, तो ether, oxygen का का काम हो गया, now से देखो, सम्में हमने fix कर दिया, C double bond O, यह fix हो गया, अगर C double bond O के दोनो side hydrogen है, क्योंकि योनों carbon carbon बना सकता, अगर C double bond O के दोनो side hydrogen हो, या एक side hydrogen, एक side carbon हो, दोनों ही case में इसको क्या बोलेंगे, aldehyde, और अगर C double bond O के दोनो side carbon हो, इसको क्या बोलेंगे, ketone, तो clear होगा, C double बॉंडों को fix के हमने और दोनों साइड हैड्रोजन हो या एक साइड हैड्रोजन एक साइड कार्वन हो तो अल्डिहाइड दोनों साइड अगर कार्वन हो गया तो ketone next एक और मैंने बरहा लिया COO right तो that means इतना पार्ट इसमें fix है C double bond O that means carbon ने almost 3 bond बना लिया right अब सिर्फ एक ही bond बनाना है तो अगर इस साइड carbon है और oxygen के इस साइड hydrogen है तो इसको बोलते हैं carboxylic acid okay और यह उसके क्या हो जाएंगे derivative acid derivative क्योंकि बस इसमें changes करेंगे तो यह सब आपको मिल जाएंगे okay तो again यह C double bond O और O fix हो गया अभी इधर में हमने carbon रखा और इधर hydrogen की जागा भी carbon कर दिया तो क्या हो जाएगा यह ester right और similarly अगर C double bond O यह fix रखा और ऐसा ही एक और अपने attach कर दिया C double bond O और दोनों side carbon होगा तो ester अगर इसके एक side carbon हो और एक side same ऐसा ही C double bond हो हो तो उसको बोलेंगे anhydride now next अगर स्रिफ मैं nitrogen की बात करूं N की बात करूं तो दियान से देखो अगर nitrogen 3 bond बनाता है तीनों hydrogen हुआ तो इसको बोलेंगे ammonia this is the base point अब एक hydrogen हटा करके एक ही carbon अगर एटेच किया तो वन डिग्री हमाइन दो हाटा करके दो carbon अगर एटेच किया तो टू डिग्री हमाइन और तीनों hydrogen अगर आपने हटा दिया और तीन carbon एटेच कर दिया तो धिरी डिग्री हमाइन तो दियान से देखें कि nitrogen के case में यह सब different functional group माने जाते हैं अगर nitrogen से एक ही carbon अटेच है तो वन डिग्री हमाइन दो करवन अटेच है तो टू डिग्री हमाइन और त्री करवन nitrogen से directly अटेच है तो त्री डिग्री हमाइन तो यह हो गया nitrogen का now अब हम क्या करते हैं कि C, O, N तीनों को लेते हैं साथ में C, O, N अगर यह होगा C double bond O और N तो इसको बोलते हैं amide कौन तो amide होगा यह और C और N को सिरिफ अगर लोगे तो carbon nitrogen को लोगे तो cyanide होगा और nitrogen से अगर bond बना रखा इधर carbon ने तो इसको बोलेंगे isocyanide now next अगर C double bond O के इधर में halogen है और इधर में carbon है right C double bond O जो यह वाला था एक side में halogen हो और एक side में carbon हो तो इसको बोलते हैं acid halide क्या बोलेंगे acid halide और you know halogen कौन कौन है fluorine, chlorine, bromine, iodine तो इसको बोलेंगे hello तो यह I hope आपको clear होगा कि हम कैसे functional group को पहचानेंगे very simple है इसमें कोई confusion ने होना चाहिए क्योंकि यह पहचानगे आप तो organic में आपको बहुत easy होगा अब हम बात करते हैं identification of position के बारे में तो ध्यान से देखो यह जो है न यह इसको मैं क्या बोलूँगा प्यार से बहन जी यह है बैंजीन बैंजीन है लेकिन इसको मैं प्यार से बोलूँगा बैंजीन ओके तो बैंजी पे यह 6 hydrogen है अगर मालो कि किसी एक hydrogen को हटा करके आपने functional group लगा दिया कोई भी functional group जो भी बताया हो अगर आप बैंजीन से hydrogen को हटा करके functional group add कर दोगे तो उसको क्या बोलेंगे फिर इसको क्या बोलेंगे arryl ओके तो यह arryl position हो गया that means बैंजी से एक hydrogen हटा देना है तो जो structure आपको मिलेगा जो यह 5 hydrogen और यह 6 carbon that is C6H5 यह आपका क्या कहलाएगा arryl तो बैंजी का एक बाल निकाल देना है समझे बात को तो अगर बैंजी से एक hydrogen हटा दिया तो आपको क क्या मिल जाएगा arryl बोलेंगे उसको similarly द्यान से देखो कि यह again आपका बैंजी है right बैंजी पे अगर कोई एक carbon अपने attach कर दिया और उस पे कोई फंक्शन गूरूप है द्यान से देखे बैंजी पे कोई carbon attach किया hydrogen हटा करके और फिर उस पे उसी carbon पे कोई function गूरूप है तो अपका functional group है ओके double bond पे ही functional group है तो उसको बोलेंगे vinylic और अगर double bonded carbon से जो carbon attach है double bonded carbon से जो carbon attach है उस पे कोई functional group है तो उसको बोलेंगे allylic तो इसकी hybridation होनी चाहिए SP3 यह ध्यान रखे इसकी भी hybridation होनी चाहिए SP3 that means यह सारे single bonded होने चाहिए तो I hope clear होगा अगर बहन जी से एक hydrogen अटार दिये तो जो मिलेगा वो allylic बहन जी से एक hydrogen हटा के carbon जो लो carbon पर कोई functional group होगा तो उसकी position को बोलेंगे benzylic position double bonded पर यह functional group है तो vinylic double bonded carbon से जो carbon attach है उस पर कोई functional group है तो उसको बोलेंगे allylic similarly you know यह आपका हो गया alkane right alkane से एक hydrogen अगर आप हटा दोगे तो जो structure बचेगा उसको बोलेंगे alkyl इसलिए इसका formula you know cn h2n plus 2 है तो alkane का formula क्या हो जाएगा cn h2n minus 1 उससे एक कम hydrogen तो जतना alkane में होता है उससे अगर एक कम hydrogen है तो उसको क्या बोलेंगे alkyl that means यह bond free हो गया ज़र से यह किसी से भी attach हो सकता है similarly अगर alkyne से एक hydrogen हटा होगे तो बोलोगे alkyl formula cn h2n था alkyne का तो cn h2n minus 1 हो जाएगा और similarly alkyne triple bond से अगर एक hydrogen हटा होगे तो क्या हो जागा alkyl और formula cn h2n minus 2 था इसका क्या हो जागा cn h2n minus 3 hello everyone कैसे हो आज हम लोग बात करेंगे iupacy naming के बारे में तो देखो iupacy naming का simple सा मतलब जो है न वो यह है कि एक ऐसा नाम जो दुनिया के कोने कोने में valid हो simple सा मतलब यह है क्यों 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 कि देखो problem क्या होगी जैसे मैं एक example लिया है hc doll bond o h आप इंडिया में माल लो इसको बोल रहे है formic acid इंग्लेंड में इसको बोलेंगे methanoic acid तो problem क्या होगा इंडिया वाले इंग्लेंड में गए बोले methanoic acid दो तो तो समझ जाएंगे बोलेंगे formic acid हो तो समझेंगे नहीं तो यह सब confusion नहों हो इसके लिए एक committee बैठाए गई और उन लोगों ने एक certain rule fix क्या है कि इस rule के according naming करेंगे इसलिए IPC naming में डर्णने की जड़त नहीं है बहुत सारे बच्चे बहुत डरते हैं यह हो जाएगा वह जाएगा यह रटना पड़ता है वो कुछ नहीं करना पड़ता है very simple IPC name का simple सा मतला आपके मांड़ माना चाहिए एक ऐसा नाम जो सारी दुनिया में valid हो तो उसके लिए कुछ rule fix करेंगे उस rule को follow करना है लेकिन rule को break करना तो जानते ही हो तो देखो कैसे हम trick से करेंगे तो very simple सबसे पहले क्या है एक rule fix क्या गया कि एतने सारे जो functional group है तो उसमें किसको priority दी जाए किसको इज़त दिया जाए right तो एक priority order fix क्या गया तो वो कैसे जाद रखेंगे रफी सर के simple trick से तो देखिए अगर सबसे पहले priority order में किसको दिया गया कार्वाप्सिलिक एसिड को ओके फिर सलफोनिक फिर आपका ये एन हाइडराइड फिर एस्टर फिर एसिड हैलाइड फिर अमाइड फिर साइनाइड फिर आईसो फिर अलकोहल फिर थायोलकोहल फिर अमाइन फिर एलकीन फिर एलकाइन फिर एलकेन फिर एथर फिर हैलो फिर नाइट्रो तो यह टोटल 19 फंक्शनल गूरूप हमने लिख दिया है उसके priority order के वैसिस पे मलदब सबसे ज़्यादा priority सबसे ज़्यादा इज्जत किसको कार्वा बॉक्सिलिक कार बॉक्सिलिक में कौन सा बड़ा रहा कार तो मैंने वहां से ले लिया कार जितने भी सलफर वाले हैं उसके लिए एस से से मैंने यूज किया है तो सलफोनिक एस से से कार से यह हो गया आपका एन हाइडराइड एन हाइडराइड से एनी वर्ड लिया एनी य आइसा कल, acylylite से ऐसा कल, amide, amide से मैंने बना लिया, amide से साइना, isocyanide से ice, right? isocyanide से ice, seedable bond OH, CHO लिखते हैं इसको तो उससे बना लिया, चोर, ice, चोर, seedable bond OH से ये इसको पढ़ओगे क्या, को, OH, अलको, हॉल, last में हॉल आता है, तो हॉल, फिर सलफर आया तो से, NH2, NH से नहीं, यह यहां पे डबल बॉंड है तो 2, तिरपल बॉंड है तो 3, सिंगल बॉंड है तो 1, OR, इस साइट से परेंगे तो R, डबल, OM, room, room, hello, bromine से बाहर, fluorine से फेको, NO2 से नाला में, तो देखो, rhyming word कैसा है, समझो, connection कैसा है, समझो, कि car say any sister, ऐसा कल बोली, यहां तक का word का मतलब क्या हुआ, car say any sister, ऐसा कल बोली, मतलब scene कैसा है, कि एक any sister, कि जो lady है, वो car से कहीं जा रही थी, तो car say any sister, ऐसा कल बोली, किसको बोली, आइमा साइना को, क्या बोली, आइस चोर को, आइमा साइना को क्या बोली, कि आइस चोर को, hall से नहीं, 231 room से, बाहर फेको नाला में, that means, any sister को, मालूम था, कि उसके hospital में, जो आइस चोराने वाला है, वो 231 room में है, तो very simple है, अगर यहां पर ध्यान से देखो, तो starting में जतने के जतने हैं, starting में जतने भी हैं, सब में, ध्यान से देखो, यह group common है, C double bond O, carbonil, यह common है, right, जैसे C double bond O, तब OH है, right, C double bond O, तब यह OCR है, C double bond O, R, C double bond O, X, जितने भी carbonil वाले हैं, वो सबसे पहले आएं, यह सब priority order में पहले आते हैं, उसके बाद ही आते हैं, तो यह 129 जो हमने लिखा है, यह 129, इन सब को हम dawn functional group भी बोलेंगे, इसका नाम में क्या रखोंगा, dawn functional group, क्यों, क्योंकि dawn जहां खड़ा होता है, वहाँ से line शुरू होती है, मतलब, यह functional group जहां पे होंगे, यह functional group जहां पे होंगे, यह functional group जहां पे होंगे, यह functional group जहां पे कौन से functional group यूज होते हैं उसको में टिक कर रहा हूं उसका अपको ध्यानी रखना है कारवॉक से लिख सबसे ज्यादा यूज होता है राइट सलफोनिक यूज नहीं होता है एन हड्राइट भी बहुत कम यूज होते हैं एस्टर कभी-कभी यूज होते हैं जाने दो सबसुंद करें साब्स की हैं कि ऐसे फनक्शनलग वरुप है जहां पर कर्वन की लुंबरिंग यह से स्टार्ट होगी क्योंकि डॉन जाहां khandhata है वहीं से राइन स्टार्ट होती हैं तो समंध में तैसमें कौनखने मिन रखना आपको यह वन वाला राइट कार्वाकसिलिख वाला यह acid hyalide वाला यह cyanide वाला राइट और यह aldehyde वाले यह चार बहुत यूज़ते हैं 99% आपको IPC naming इन्हीं में से होगा similarly इधर में किसको याद रखना है तो यह keto word आते है alcohol use होता है राइट एलकीन तो खेर होगा ही या एलकाइन या एलकेन तो होते ही है राइट और यह तीनों बेचारे वो हैं जो permanent बेज़ती वाले पर्मानेट बेज़ती समझें कि यह always prefix माएंगे इनका naming आपको पहले कर देना है इसको ज़्यादा भाव देना है जिसका suffix है मतलब वह इजद्दार लोग है इजद्दार लोग कहने मतलब कि उनका नाम आराम से पीछे हम लेंगे राइट लेकिन कौन-कौन तो यह आपका इथर और जितने भी हैलोजन है फुलोरीन कुलोरीन और किलियर है कि अब अगर एक से ज़्यादा फंक्शनल गूरूप आ गया आपकी नेमिंग में अगर एक से ज़्यादा फंक्शनल गूरूप है तो इसलिए उसके लिए प्रारिटी और बताया गया राइट अगर एक ही फंक्शनल गूरूप है तो कोई दिक्कत नहीं है ए में उसको लिए सफिक्स करेंगे बाकि जितने भी फॉंक्सल गुरूप बचे उसमें सब के लिए प्रिफिक्स करना पड़ेगा बट यह वाले वैसे हैं जो अल्वेज प्रिफिक्स में यूज रोते हैं कौन-कौन तो एथर हेलो नाइट्रो तो आई होप यह बात आपको समझ में आगए होगी अब इसके लिए हम बात करते हैं कि इसको कैसे हमें अपलाई करना है तो चलिए अब हम बात करते हैं आयू पैक नेमिंग ट्रिक्स के बारे में तो ध्यान से देखो आप किसी भी कंपाउंड का जब नाम लिखोगे तो आपको यह पांच चीजे यूज करना पड़ेगा जिसको मैंने लिस्ट आउट किया है कि आप किसी भी औरगेनिक कंपाउ प्रफिक्स में कौन कोन है एं, अगर सारे के सारे सिंगल ब्ॉंड है कोई पाय ब्üz नहीं तो एं लगेगा अगर एक भी पाय ब्न आ जा रहा है तो इन लगेगा और एक भी टिरपल बॉंड आ तो आ इन लगेगा right similarly word root जो longest carbon chain आप select करेंगे अगर वो 2 carbon के है तो eth, 3 carbon के है तो prop and so on you know already तो ये दोनों चीज़े क्या है आप organic chemistry में किसी भी compound का IU pack naming करें ये दोनों चीज़े तो आएंगे इसलिए हमने लिखा must ये दोनों चीज़े आएंगे बाकी जो 3 चीज़े हैं जैसे 2 degree suffix तो ये अगर functional group present होगा तो आएगा नहीं present होगा तो नहीं भी आएगा right similarly 1 degree prefix तभी आप लगाएंगे जब cyclic कोई structure होगा अगर cyclic structure है तभी 1 degree prefix आएगा otherwise नहीं आएगा similarly 2 degree prefix कब आएंगे जब आपका halogen कोई group लगा होगा attach होगा halogen या nitro या फिर ether अगर ये सब functional group है तो ही 2 degree prefix आएगा right तो यहाँ पे आप समझ लें कि word root and 1 degree suffix is fixed must ये आएगा ही बाकी जो 3 है वो depend करता है अगर वो compound है तो आएंगे नहीं present है तो नहीं भी आएंगे right now एक और जो important point है कि जब आप priority order जो आपको trick दे रखाऊं उसको जब आप assign करेंगे priority order से कोई एक ही functional group आपका suffix बनेगा that means वो ही पीछे add होंगे बाकी जितने भी functional group होंगे सब के सब आपके कहाँ पर जाएंगे two degree prefix में इस point को clearly समझे अगर एक से ज़्यादा functional group होगा तो priority order के basis पे कोई एक functional group आपका two degree suffix में आएगा बाकी सब के सब किसमें आजाएंगे two degree prefix में इसलिए मैं कहता हूँ इसको ये वाला जो है कौन-कौन इसको पहले लिख देना और अगर एक से ज़्यादा functional group हो तो जितने भी functional group होंगे उसमें किसी एक कोई priority मिलेगी तो बाकी सब के सब two degree prefix में जाएंगे तो उसको मैं बोलूँगा temporary बेज़ जती temporary बेज़ जती in the sense कि अगर वो अकेला होता तो वो suffix में आता बट अगर 3-4 के साथ है तो फिर उसकी इज़्यत थोड़ा कम हो जाएगे क्यों क्योंकि उसमें से किसी एक को इज़्यत मिलेगा मतलब एक two degree suffix में जाएगा बाकी सब के सब two degree prefix में जाएंगे इसलिए वो temporary बेज़ जती वाले हैं बास समझ में आगे लेकिन यह permanent always two degree prefix में यह तभी उज़ोंगे जब कोई cyclic structure होगा और यह दोनों तो must है आएंगे ही तो पहले यह point I hope clear होगया होगा इस point को मैंने एक simple example से भी समझानी कोशिज किये कि आप ध्यान से देखो तो यहाँ पे मैंने carboxylic acid वरा लिया है C double bond OH तो यह dawn functional group होते हैं dawn functional group के case में naming आपको वहीं से start करना होता है numbering वहीं से start करेंगे तो 1, 2, 3, 4 तो इसका नाम क्या होगा द्यान से देखो 3 पे nitro 4 carbon है तो but 2 पे double bond है तो 2 in और जो functional group है वो OE acid आप लेंगे तो मैं इससे यह चीज़े समझाना चारू कि ध्यान से देखो word root is what यह आपका word root हो गया यह यह use हो गया must है और in या in या iron जो यहाँ use हो राइट तो यह आपका must है यह आए गया इसलिए किसी भी organic compound का you pack naming करेंगे आप तो word root and one degree suffix is fix यह तो आए गया यह जो OE acid यह क्या आपका यही है two degree suffix और यह जो nitro आया है यही क्या आपका two degree prefix तो वही मैंने बोला कि किसी भी organic compound का जब आप naming करते हैं तो यह order always follow होगा two degree prefix पहले आएंगे अगर cyclic structure आ रहा है तो one degree prefix पहले आएंगे word root से पहले यह दोन आएंगे word root के बाद one degree suffix लगेगा either in, in या in और उसके बाद आपका two degree suffix लगेगा तो I hope यह clear होगा now अब हम बात करते हैं वो trick की जिससे आप किसी भी IUPAC naming वाले question को बहुत इजली कर लोगे कैसे तो रफी सर का यह trick जानवे रखो सबसे पहला point हमने क्या लिखा है priority order को पहचान लो right तो वो simple है क्योंकि उसका मैंने trick दे रखा है car से any sister ऐसा कल बोली I'm a sign a I store को hall से नहीं two thirty one room से बाहर फेको नाला में right तो यह trick मैं दे रखा हूँ तो उससे आपको पता लग जाएगा कि कौन functional group priority order में पहले है एक बार उसका priority order आपने assign कर लिया तो उससे आपको चार option given होंगे तो उससे आपको पता लग जाएगा कि end में क्या लगेगा जैसे यहाँ पे O1 लगेगा क्योंकि यह priority order में पहले है अगर मान लोग कहीं पर priority order alcohol है aldehyde है right और ketone है तो you know priority order में aldehyde हैंगे तो last में क्या लगना चाहिए अल तो आप वो option को चेक करेंगे जिसमें last में अल लगा हुआ है तो यह point का यह मतलब है कि उससे आपको end में क्या add करना है वो पता लग जाएगा priority order से similarly priority order से यह भी आपको पता लग जाएगा कि जो functional group है अगर वो dawn है तो numbering हमको वहीं से start कर देना है अगर वो dawn functional group होंगे क्योंकि dawn जहां ख़रा होता है वहीं से line start होती है तो dawn functional group होना है वो भी मैंने list out किया 1 से 9 वाले जो priority order में जतने भी कार्वोनिल वाले है जैसे कार्वाक्सिली केसीड है अल्डिहाइड है आपका right साइनाइड है यह सब dawn functional group है तो इस case में numbering वहीं से start हो जाती है अगर यह नहीं है तो जो priority order में जो group पहले आते है तो उसका locate या उनका position numbering में lowest रखना है तो उससे भी हमें idea लग जाता है that is called lowest position कि वो lowest position पहना चाहिए तो उससे भी हम option eliminate कर सकते है now second point वाई है कि अगर dawn functional group man chain में नहीं आता है कहीं कहीं पर ऐसा होगा कि dawn functional group का man chain में नहीं होगा तो अब उसको आपको full name लिखना है that means उसको fully इज़त देना जैसे for example इस type का कोई condition आ गया इस type का आपको condition आ गया तो you know यह dawn functional group है right अब यह dawn functional group है लेकिन carbon की chain अगर select करेंगे तो one ही हो पाएगा क्योंकि आप open chain से ring में नहीं जा सकते और ring से open chain में नहीं जा सकते तो इस case में एक carbon की chain तो बना नहीं सकते तो आपको यहां से start करना पर रहेगा one two three four five six तो आपका जो यह man functional group है वो देखो जो main chain है उसमें नहीं आया तो वही point है कि अगर dawn functional group आपका main chain में नहीं आता है तो in that case इसका नाम जो लिखना है वो पूरा पूरा लिखना है इसको fully ज़द देना like carbaldehyde अगर carboxylic acid होता तो carboxylic acid तो यह point आपको clear होना चाहिए तीसरा point that is very very important कि longest carbon chain आपको select करना है but यह point कहीं कहीं पे थोड़ा दिक्कत में भी आएगा कैसे अगर dawn functional group होंगे तो हो सकता है कि वो longest carbon chain ना भी हो क्यों क्योंकि numbering वहीं से start करना होता है तो dawn functional group को अगर शोर दा जाए तो बाकी case में आपको कोशिश करना है कि longest carbon chain select करें चौथा point इससे भी बहुत सारे option को अप्लिमिनेट कर सकतो alphabetical order को follow करना alphabetical order को follow करने का मतलब क्या है कि जो alphabet में A, B, C, D आते हैं वो जो भी name होंगे like amino है तो पहले A आया उसमें step से right बट ध्यान रहे कि die, tri, tetra जो आप number को बताते हैं वो priority order में that means alphabetical order में वो consider नहीं किये जाते हैं और एक last में जब आप suppose करो कि यह सब चीज़े same हो रही है इन सब चीज़ें से नहीं आप identify कर पारे option तो last में आपको यह भी काम आएगा कि some of all lock end आपको करके देखना है वो जिसका minimum होगा ज्यादा chances है वो ही आपका answer होगा तो यह है रफी सर का trick ध्यान से देखो मैं just एक मरत्व समिराइश कर रहा हूँ कि आपको priority order पहले चेक कर लेना है उस trick से उससे आपको end में क्या add करना वो पता लग जाएगा और उस functional group का lowest position रखना है उससे आपको option eliminate हो जाएंगे अगर यह नहीं हुआ point के थुरू मैं आपको बहुत सारे problem solve करके बताता हूँ कि कैसे हम 4 option given होगा तो आईपक naming के question को easily कर सकते हैं एक point और यहाँ पे हमने mention किया है कि अगर locate position same है from both side जैसे इस case में देखो अगर किसे ने numbering इधर से किया 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 और इधर से क्या तो दियान से देखो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 तो दोनों तरह से आप आइधर side से numbering कर लो इस case में क्या हो रहा है कि दोनों side से same locate position आ रहा है जैसे इधर 2 पे double bond है यहाँ पे triple bond है यहाँ पे 4 पे होगा यहाँ पे 4 पे मिथा ले इधर 5 पे मिथा ले इधर भी 5 पे मिथा ले तो अगर दोनों तरह से ध्यान रहे अगर दोनों तरह से same locate position सब कुछ same अगर आ जाए तो in that case double bond को priority देना over triple bond इसलिए आपकी numbering इधर वाली correct होगी यह point important है कहीं कहीं पे इस point का भी use हो जाता है but condition है कि अगर दोनों तरह से numbering करने पे locate position everything जब same है तब double bond will get priority over triple bond तो I hope यह आपको point समझ मागया होगा आप इसको एक मरतव अच्छे से summarize कर ले तो अब हम बात करते हैं application की तो ध्यान से देखे मैंने यहाँ पे चार प्रॉब्लम लिया है कैसे solve करते हैं जैसे पहला यह है और चार option given आप कैसे eliminate करोगे तो आप ध्यान से देखो तो इसमें एक कार्वाक्सलिक functional group है और एक आपका यह ketone functional group है दो है तो you know priority order में सबसे पहले कार्वाक्सलिक आएगा और यह dawn functional group है तो numbering यहीं से start करना है तो one two three four five six तो अब numbering यहीं से start होगा तो last में क्या आएगा oic acid आएगा right तो ध्यान से देखो oic यहां पर है यहां पर six पर कह रहा है oic तो six पर दोगा ने क्योंकि numbering वहीं से start होगा तो यह option गया कैसे exam में करते हैं यह option गया similarly six यहां पर कर दिया six position पर तो आएगा ने तो यह option गया अब बच गए दो option यहां भी oic acid है longest carbon chain six है तो hex hex यह भी सही है अब ध्यान से देखो तो two पर ही methyl है right two पर methyl है और five पर oxo है अब यहां पर ध्यान से देखो तो five पर oxo यहां है और two पर methyl यहां पर यह फॉर्माल नहीं है क्योंकि फॉर्मल डियाइड नहीं है यह ketone है तो oxo वर्ड यूज करेंगे और two पर methyl है priority order alphabetical order दियान से देखो एम एन ओ उसके बाद M के बाद हो तो यह भी follow रहा है इसलिए यहां पर option क्या रहेगा one simple इस तरीके से आपको करना है कि कार से एनी सिस्टर ऐसा कल बोली I'ma तो यह आमाइड जब वह बाद में आता यह पहले आ गया इसलिए यह option गया यहाँ पे देखो car say say आ गया any sister ऐसा कल बोली आइमा साइना तो यह बरावर order में आ रहा है तो यह हो गया यह क्यों गलत है क्योंकि आप देख सकतो इसमें एनेस टू को पहले कर दिया है और यह क्यों गलत है तो आप देख सकतो car say any sister ऐसा कल बोली तो यह पहले आना चाहिए था फिर आइमा तो इसलिए यह सब आपके option क्या हो जाएंगे wrong हो जाएंगे now question number 3 तो आप इसमें ध्यान से देखो तो आपके पास total 4 functional group है एक aldehyde, एक ketone, एक double bond, एक ए नाइट्रो 4 functional group है तो इसमें से किसी eco priority मिलेगी और priority order के विशिस पे you know aldehyde सबसे पहले आता है तो इसको 2 degree suffix में लिखेंगे बाकी यह वाले जो ketone है अगर other functional group नहीं होता तो फिर यह 2 degree suffix में आता है लेकिन अभी यह 2 degree prefix में चले जाएंगे that is temporary based जाती यह आपका 1 degree suffix में जाएगा in और यह तो always permanent based जाती वाले थे 2 degree prefix मेंगे now तो question is कि आपको पता लग गया कि priority order में यह पहले आते हैं और dawn functional group है तो numbering यह से start होगी तो यह 1, यह 2, यह 3, यह 4, यह 5, यह 6 और यह आपका 7 right तो यह आपने numbering कर दिया अगर हमें options अब जाना हो तो you know कि priority order में अगर यह आया तो last में all word लगना चाहिए all तो आपका sum में लगा हुए और यह जो all है वो one पे यह right और ध्यान से देखो three पे क्या होना चाहिए आपका oxo group और four पे आपका in word तो देखो ध्यान से देखो कहाँ पे three पे oxo है three पे oxo है और four पे in है right और total seven carbon के है तो heft word है तो यह hex था तो इसलिए यह option तो वैसे भी नहीं था right और in में थे but four पे आपका double bond आ रहा है four position पे तो यह थिरी थिरी था तो यह गया इसलिए option क्या हो जाएगा c और ध्यान से देखो alphabetic order m के बाद n n के बाद o यह भी follow होना चाहिए इन सबसे भी हम पहचान सकते तो जस्ट मैं आपको एक idea देना चाहरा हूं कि आपके पास चार option है तो definitely आप correct option तक चले जाओगे अगर रफी पिसर के वह चार पॉइंट को अगर आपने अच्छे से समझ लिया तो तो द्यान से देखो m n o यह order follow रहा था यहां पर इससे भी हम cut कर सकते m के बाद o फिर n किया इसलिए यह क्या m n o यह तो follow रहा था but you know one two three four पे इन था three पे क्या इसलिए यह गया और longest carbon chain heft थी seven carbon की यहां पर hex कैसे लिए गया इस तरह किसे आप option को eliminate कर सकते हैं now question number four तो अगर आप ध्यान से देखो तो अगर मैं इधर से करूँ तो one two three four five six right तो कहां कहां पर ध्यान से देखो two पे और four पे अगर कोई इधर से करे तो one two three four five six तो यहां पर भी two पे double bond आ रहे हैं और four पे तो दोनों तरफ से numbering जो pi bond की position वो same हो रही है तो ऐसे case में आपको बताया था एक point फिर हम double bond को priority दे देते हैं और वैसे भी इधर lowest low end position हो जाएगा तो अब दियान से देखो तो क्या होने वाला है two पे bromo आना चाहिए two पे bromo दो option में और six carbon की channel है तो hex तो यह भी है क्य क्योंकि यह two option तो already eliminate हो चुके आपके नाउ next दियान से देखो one two पे in है और four पे आई है तो आप दियान से देखो पहले e आएगा alphabetical में तब उसके बाद y आएंगे तो two पे e और y तो यह alphabetical order fall हो रहा है यहाँ अपने हो रहा दियान से देखो y के बाद यह आ रहा है मैं simple trick से बता रहा हूं देखो बहुत इसलिए आप कर लोगे सबसे पहले एक point हमारा यह भी है कि alphabetical order को follow करना है तो करोगे ना दियान से देखो यहाँ पर क्या क्या है एन हेच और a alphabetical order को follow नहीं किया तो यह option गया दूसरा यह कि dawn functional group कोन है इसमें यह priority order में कोन आएगा aldehyde तो क्या होगा benzoldehyde होगा right benzoldehyde मतलब benzenvaldehyde तो यहाँ पर दियान से देखो naitrogen geldehyde कर दिया है तो यह गलाथ होगा क्यों को दे दिया है यहाँ पर भी वह चीज क्या है तो यह दोन हो गया तो बचा कौन खत्म दियान से देखो बाकी चीज मैंने सोचा ही नहीं तो बहुत easy और यहां पर क्या follow रहा है तो ध्यान से देखो A, उसके बाद H, उसके बाद N, follow रहा है, right, next, question number 6, ऐसे question के बारे में बता रखाऊं कि यह down functional group है आपका, right, और priority order में पहले भी आता है, लेकिन यह parent chain में नहीं आ पाएगा, क्योंकि side chain माग गया, right, तो आपको इसका नाम इज्जस से भी लिखना परेगा, you know already, इसको कैसे लिखेंगे हम, तो cyclo word तो लगेगा, cyclopentane और carboxylic acid word यूज़ करना परेगा, तो इसने क्या क्या, cyclopentanoic acid, तो यह गलत हो गया, cyclopentanoic acid से गलत हो गया, अब ध्यान से देखो, cycl cyclopentane carboxylic acid, तो यह एक chances है, यहाँ पे भी pentanoic acid, और यह तो pentanoic carboxylic, यह दो-दो बरतवा oic, तो यह तो वैसे ही गया, right, और चुकि आपका dawn functional group, man chain में नहीं आ पा रहा है, तो इसका नाम इज्जस से लिखना है, तो क्या लिखना परेगा, carboxylic acid, इसलिए कौन सा option होगा, अब भी, अब दियान से देखो, और numbering कैसे करते हैं, 1, 2, 3, 4, 4 पे bromo, 2 पे methyl, आज के lecture में हम बात करेंगे, general organic chemistry में, electron displacement effect के बारे में, और name से clear है कि यहाँ पे electron क्या होगा, अपनी जगा से shift होगा, displace होगा, और यह जो electron है, वो bonded भी हो सकते हैं, non bonded भी हो सकते हैं, तो वो ह detail में, आगे देखेंगे ही, तो यह जो electron displacement effect होता है, यह actually दो type के होते हैं, एक को हम बोलते हैं, permanent effect, और एक को बोलते हैं, temporary effect, देखो, permanent word से ही clear है, permanent in the sense, आपके पास जो भी molecule है, suppose करो मैं एक molecule लेता हूँ, suppose करो मेरे पास यह है, तो यह मेरे पास एक molecule है, तो permanent effect का इसका क्या मतलब है, कि इस molecule में वो effect always operate होगा, irrespective of कि इसके surrounding में क्या है, इसके चारों तरफ कोई solvent ले लिया है, कुछ भी ले लिया है, इसके surrounding में क्या है, इससे इसको मतलब नहीं है, इसमें वो effect operate होता रहेगा, तो ऐसे effect को बोलेंगे, permanent effect, और यह तीन है मारे प करेंगे, और inductive को मैं अब आगे से I word से दिखाऊंगा, उसका first letter I, inductive, वैसे ही दूसरा effect mesomeric effect है, या फिर उसको resonance effect भी हम बोल सकते हैं, जिसको मैं M या R से represent करूँगा आगे से, and next hyperconjugation, third effect, permanent effect में, जिसको मैं HC से represent करूँगा, वैसे ही temporary effect का क्या मतलब है, name से clear है, temporary effect in the sense, कि again आपके पास जो compound है, या molecule है, इसमें ये effect तभी operate होगा, जब तक आपका surrounding में वो चीज present है, that means, यह अगर ऐसे है, तो यह इस form में आस्कता है, that means, यह pi wand आपका break हो जाएगा, open negative और composite, इस form में, यह कब तक होगा, जब तक आपको solvent या nickelophile add करके रखोगे, तो यह इस condition में रहेगा, जैसे इस solvent को हमने हटा लिया, तो फिर यह इस से, इस condition में convert हो जाएगा, तो इसलिए इसको वो rate temporary, मतलब depend करता यह, कि अगर कोई present है, तो रहेगा, नहीं है, तो नहीं रहेगा, तो इसलिए इसको temporary, और very lessन, इसके बारे में ज़्यादा अपने को पढ़ना नहीं है, इसका नाम है electromeric, जिसको मैं E से represent करूँगा, तो चलिए अब हम बात करते हैं, inductive effect के बारे में, तो जो inductive effect है, उसको transmission effect भी बोलते हैं, और उसमें important point क्या है, पहले समझ लो आप, पहला point तो यह है कि यह effect operate ही क्यों होता है, तो generally इस effect का जो main reason होता है, वो electronegative difference होता है, electronegativity difference आने की बज़ा से यह effect operate होते हैं, इसी बज़ा से यह distance पर depend करते हैं, that means, तीन कारवन तक ही हम इसका effect assume करते हैं, उसको बाद मानते हैं कि इसका effect नहीं होगा, इसलिए यह distance पर depend करता है, तीन कारवन का मतलब क्या है कि जिस कारवन पर group लगा हुआ ह उससे तीन कारवन किसी भी direction में, तो वहीं तक यह effect operate होता है, उसके बाद इसका effect almost zero हो जाता है, तो इसलिए यह distance dependent है, नाव यह operate जो होता है वो generally, वो sigma bond के थुरू एक खिचाव होता है, pulling होता है electron का, shared electron का, इसलिए बोलते हैं, operated through sigma electron, नाव partial shifting होती है, इसमें ऐसा नहीं है क electron अपने घर को छोड़ के चला जाएगा, अपने orbital को छोड़ के चला जाएगा, always partial shifting होता है, इसलिए हम partial charge दिखाएंगे इस type से, del type में, ऐसे कर करके, अगर वो खीच रहोगा तो minus, और अगर दे रहा होगा तो plus, तो यह partial shifting होती है, यहाँ पे, इसको मैं practically feel भी कराता हूँ, और वही last point है कि third carbon के बाद इसका effect हम मानते हैं, जीरो, तो देखो यह तो हो गई, जो मैंने पहले बता है था, यह सब important terms हो गई, now, अब हम इसको feel कैसे करेंगे, day to delay में, what is inductive effect, इसको हम कैसे connect करेंगे, तो देखो बहुत simple है, और just यह समझाने के लिए, इसको ज्यादा serious न रहेंगे, उसकी तरफ जागते रहेंगे, right, तो आप ज्यादा से ज्यादा अपने घर को कम यूज कर रहो, अपने orbital को, और उसकी तरफ ज्यादा आप shifted हो, तो that is called inductive effect, अभी भी आप अपने घर में हो, आप अपने घर से बानेगे, just आपका जो खिचाव है, वो उधर की त होती है, तो मैंने उसके लिए भी बहुत सिंपल सा ट्रिक्स लाया है, कि एतने ही element का आपको electronegativity याद रखना, और वो कैसे, तो वो भी मेरे simple trick से, कैसे आप याद रखेंगे, कि देखो, lithium का electronegativity value 1 होगा, कितना हो जाएगा, lithium का 1, यह सब को याद रहेंगा, पहला element, यह test block का 1 है, उसके बाद आपको क्या करना, 0.5 increase करते जाना है, कितना, 0.5 increase करते जाना है, तो 1 में 0.5 increase करोंगा, तो कितना होगा, 1.5, 2, 2.5, 3, 3.5 and 4, periodic table का सबसादा electronegative element, fluorine आ गया, तो यह electronegativity value ही हमने याद करवा दिया आपको, तो यही सब group carbon पे लगे होंगे, तो आपको देख लेना कि carbon से जाद है electronegative है, तो अपनी तरफ electron खीचेगा, कम है, तो वो carbon को electron देगा, ओके, next वाले को कैसे याद रखेंगे, तो you know down the group electronegativity decrease होती है, तो 1 से कम हो जाएगा, that means कितना हो जाएगा, 0.9, और कितना increase करना है, 0.3 increase करना है, तो 0.9 को बाद दि हो जाएगा, तो उसके लिए हमने एक simple सा यहाँ पर trick लगाया, pH होता है, हम आयने की किलों परेंगे, तो जो phosphorus का है, वही hydrogen का है, इसमें मैंने hydrogen नहीं लिखा, phosphorus का 2.1 है, तो hydrogen का भी कितना होगा, 2.1, almost same, sulfur का कैसे याद रखेंगे, iodine, sulfur और carbon, यह तीनों को मैंने ISC words है, inter of science right, ISC, तो जो iodine का है, वही sulfur का, वही carbon का है, carbon का आपको मालूम है, 2.5, तो sulfur का भी कितना हो जाएगा, 2.5, और iodine का भी आपका कितना हो जाएगा, 2.5, chlorine का, तो 0.5 increase करा दो, तो almost 3 का असपास होता है, right, but nitrogen से थोड़ा less होगा, और 3 और 2.5 के बीच में कितना होगा, 2.8, क्य क्योंकि down the group, electron negativity difference होती है, तो यह मैंने electron negativity का direct value ही लिखवा दिया, जिससे हम इसका proper use कर सकते हैं, और वो भी कहाँ, तो देखिए, यहाँ, कैसे use करेंगे, देखो, carbon पे आपका कोई group लगा होगा, right, carbon पे आपका कोई भी group लगा होगा, तो वो group carbon के साथ क्या कर रहा है, उस effect की हम बात कर रहा है, इस पूरे chapter में, GOC में, हम group का effect देखेंगे, carbon पे, यह point ध्यान भी रखना, तो carbon पे कोई group लगा है, अब इस group के बारे में क्या क्या बोल सकते हैं, तो 3 point, कि यह group carbon से ज्यादा electronegative हो गया, more मतलब, group जब हो more electronegative है carbon से, तो क्या करेगा वो, यह जो shared electron है आपके, तो यह जो shared electron है, इसको अगर group अपनी तरफ खीच रहा है, तो वो कब खीच सकता है, जब वो carbon से more electronegative होगा, तो इस group का बोलेंगे हम कौन सा effect है, minus effect, मतलब, electron को withdraw कर रहा है, अपनी तरफ खीच रहा है, तो इसलिए ऐसे group को बोलेंगे, electron withdrawing group, और electron accepting group, accept भी कर र होगा, जैसे जितने भी more electronegative होगे, all halogen, nitrogen, oxygen, सब के सब क्या हो जाएंगे, electron accepting group, या फिर electron withdrawing group, वैसे ही carbon से जो group लगा है, अगर suppose करो कि उसके electron negativity कम है, less है, carbon से, तो फिर इस case में क्या होगा, कि ये group ही carbon को electron देगा, तो electron का follow कि side होगा, इस side से ऐसे, group की तरफ, तो एक तरह से group क्या काम कर रहा है, electron donate कर रहा है, तो इसलिए उसको बोलेंगे, electron donating group, या फिर उसको short form में EDZ बोलेंगे, या फिर electron releasing group बोलेंगे, ERZ, electron releasing group, या फिर electron donating group, तो ये सब एक ही बात है, और वो case जहाँ पर हम कुछ भी effect नहीं लेते हैं, वो hydrogen वाला, अगर carbon सा hydrogen attach है, तो हम मानते कोई effect नहीं है, otherwise कोई भी group attach हो, even though carbon ही क्योंगा attach हो, उसका effect आएगा, और कौन सा effect आएगा, वो हम discuss करते हैं, अगले part में, अब हम बात करते हैं, group के effect के बारे में, तो देखो, very simple है, कि मैं इस तरह से एक general लिया हूँ, कि ये carbon की chain होगी, और उस पे जो group लगा होगा, तो इ group पे, गलती से अगर positive charge आ गया, suppose को आपने देख लिया, कि जो carbon की chain है, उस पे कोई group लगा, उस पे positive charge है, जैसे NF3, और nitrogen से attach होगा, तो इसलिए nitrogen ने 4 बन बना लिया, 3 fluorine के साथ, एक carbon के साथ, इसलिए उसलिए उस पे plus आ गया, तो NF3+, NH3+, इस टाप का जैसे group पे positive charge देखे, तो वो always minus i, so करेंगे, क्योंकि positive का मतलब हम कैसे think कर रहे हैं, कि उसके पास vacancy होगे, electron उसको चाहिए एक तरीके से, तो चाहिए तो क्या करेगा, pull करेगा, खीचेगा, तो इसलिए इसका कौन सा effect लेंगे, आप minus i, similarly वो सारे element जिसके electron negativity carbon से ज़ाद हो जाए, जैसे NO2, तो nitrogen more electron negative है, फिर oxygen, तो दोनों मिल करके खीचेंगे, या cyanide, तो cyanide में क्या हो रहा है, कि यहाँ पर SP hybridization है, इस वज़े से भी या nitrogen अपनी तरफ खीचेंगे, more electron negative है, aldehyde या acid वाले, halogen, fluorine, chlorine, bromine, वाले, तो यह सब के सब क्या करेंगे, carbons electron को अपनी तरफ खीचेंगे, इसलिए है, minus I group होंगे, similarly, अगर मालो की carbon, carbon same हो जाता है, तो वहाँ पर क्या concept लगाएंगे, कि hybridization क्या, अगर SP hydrogen है, तो यह ज़्यादा electron negative होगा, क्योंकि percentage is 50% है, तो इसलिए उस case में आपको यह वाला order follow करना है, कि SP वाले carbon की electron negativity ज़्यादा होगी, उससे कम SP2, उससे कम SP3, now, अगर plus I effect के वारें बात करें, तो वह सारे group जिस पे negative charge आ जाए, तो negative आ गया, और reduce के पास electron है, तो वह क्या चाहेगा, किसी को देना चाहेगा, दे करके हटाना चाहेगा, तो इसलिए यह electron donating group होंगे, plus I so करेंगे, तो always यह पर जैसे NH minus है, कहीं पर कहीं पर O minus है, तो इसके यहाँ पर यह नहीं सोचना है, फिर कि nitrogen more electron negative oxygen more electron negative, अगर negative charge आ गया, तो always plus I so करेंगे, जितने भी alkyl group है आपके, जब alkyl से एक hydrogen हटा देंगे, तो alkyl बनता है, जितने भी alkyl group है, सब के सब plus I, और जितना ज्यादा carbon बरेगा, या branching बरेगी, उतना ज्यादा plus I, जैसे कहीं पर 1 degree वाला है, CH3, और कहीं पर आपका 2 degree वाला है, that means इस carbon पर 2 CH3 हों, तो फिर इनका ज्यादा plus I effect होगा, तो आई ओप ही आपको minus I effect कौन गूरूप सो करेंगे, plus I कौन सो करेंगे, वो समझ में आ गया होगा, now ये सब तो हो गई, समझाने वाली बात, actual इसका application क्या है सर, वो बताओ, इसको apply कैसे करना, इस पर base question कैसे आते हैं, तो उसके बारे में मैं discuss कर रहा हूँ, त चली अब हम बात करते हैं, application and tricks की, जिसके लिए मैं जाना जाता हूँ, तो ध्यान से देखो समझो, कि आपको question कैसे पूछे जाएंगे, कार्वो कैटायन होगा, that means carbon पे plus charge होगा, या free radical होगा, that means carbon पे एक electron होगा, तीन bond बनाने के बाद, एक electron, free electron, तो free radical बोलेंगे, या फिर basic character का order पूछा जागा, इन तीनों ही case में, अब मैंने जो connect के अपने trick को कैसे, कि कार्वो कैटायन मतलब carbon के पास क्या है, electron की कमी है, free radical का भी मतलब क्या हो गया, कि अभी भी carbon के पास octate complete होगा, साथ ही electron है, valence cell में total, तो वो भी electron deficient है, basic को मैंने कैसे connect किया, before basic, before beggar, भिखा पूर, तो यह सब के, जो कार्वो कटान आपको दिखेगा, free radical दिखेगा, या basic character का order पूछा, यह तीनों ही को आमने कैसे connect किया, कि यह लोग beggar है, भी खारी है, अब तुम यह सोचो, अब poor person क्या चाहरा होगा, कि कोई उसको electron दे दे, कोई उसको पैसा दे, तो वही जो donor लोग होगे, plus I मतलब क्या होगा, donor, right, तो यह donor लोग होगे, तो donor लोग इसको क्या करेंगे, stabilize करेंगे, तो that means, donor इसको support कर रहा है, और जो acceptor है, जो खीच रहे हैं, तो उसको क्या कर रहेगा, पोच कर रहेगा, तो इसलिए, carbocatine हो, periodical हो, basic character हो, उस case में plus I group वाले, उ decrease होगा, बट अगर minus I group लगा हुआ है, तो फिर वो सर्चीज क्या हो जाएंगे, decrease हो जाएंगे, similarly, मैंने कार्व एनायन और acidic को connect क्या, कार्व एनायन मतलब कार्वन पर negative charge है, that means, उसके पास extra electron है, electron rich person है, वो right, और A for acid, A for amir, तो इसलिए मैंने इसको किस से connect क्या है, कि कभी भी आपको कार्व एनायन या acidic का order पूछा जाए, तो कार्व एनायन या acidic मतलब अमीर लोग, तब अमीर लोग क्या चाहेंगे, कि वो किसी को देना चाहेंगे, right, तो इसलिए जो खीचने वाले लोग होंगे, जो लेने वाले लोग होंगे, वो जल्दी उससे attract होंगे, तो minus साई चीज है, तो बिल्कुल अगर कार्व एनायन या acidic करेक्टर का order आपसे पूछा जाए, तो और रेडि वो electron reach है, तो इसलिए वो चार होगा कि कोई इसको electron को खीच ले, तो minus I group support करेंगे, acceptor support करेंगे, डोनर उसका oppose करेंगे, right, तो यह trick का point है, now इसमें एक point और मैं समझ साना चाहता हूं कि कहीं पर भी आगर आपको acidic का पूछा, तो what do you mean by acidic order, acidic का मतलब यह है, कि वो जो भी आपने compound ले रखा, वो हैच आपको देगा, संपोज करो, in general मैं ऐसे ले लेता हूं, तो इसका पूछा जा acidic order, 3-4 इस टाइप का आपको compound दे देंगे, तो acidic का पहले mind map क का impression है, कि acidic मतलब वो compound जो आपको हेच पलस दे दे, और हेच पलस कहां से जाएगा, यह हेच जाएगा कहां से, तो उसके लिए ध्यान रखो, वो हेच कहां attach होना चाहिए, fluorine से, या oxygen से, या nitrogen से, phone word से याधर रखेंगे, अगर आपका hydrogen, fluorine, oxygen या nitrogen से, attach है directly, तो वो acidic hydrogen का वाले जो है, alkyne वाले, उससे attach हो, corner पे, तो वो भी एक acidic hydrogen माना जाता है, तो कभी भी acidic order पूछे, तो आप क्या करो, जो hydrogen acidic है, उसको पहले निकाल दो, तो जैसे उसको निकालेंगे, तो आप देखो, यहाँ पर क्या आगा, minus, तो यहाँ पर आगा, minus मतलब, एक कर्व करेंगे, क्योंकि और इसके पास burden है ही, और आप और burden बरहा रहे हो, तो unstable होगा, और अगर कोई खीचने वाले होंगे, तो फिर support करोंगे, क्योंकि इसके पास burden है, इसके पास दुख है, उसको आप खीच रहो, अपनी तरफ उसको ले रहो, तो फिर क्या हो जाएगा, इसका इसका मतलब यहाँ पर क्या है organic में, organic में basic का मतलब है कि जो इसली loan pair दे दे, अब आप ही सोचो कि loan pair इसली कौन दे सकता है, तो पहले देने के लिए तो क्या होना चाहिए, कि पीछे उसके पास support हना चाहिए, अगर मैं किसी को पैसे दे सकता हूँ, तो मेरी financial condition अच्छी होन तो वो कैसा behave कर रहे हैं इसके साथ, अगर यह group इसको support कर रहे हैं, दे रहे हैं electron, तो यह इजली दे देगा, क्योंकि इसके पीछे family protection है, ठीक है करो तुम, हम support करेंगे, अगर मान लोग कि group ऐसा लगा जो electron को खीच रापनी तरफ, तो फिर यह जल्दी देना नहीं चाहिए क्यों, क्योंकि इसके पास already vacancy credit होने वाली है, तो वही same चीज़ है, तो इसलिए basic में हमने, या फिर कार्व कटाने, फिर radical में उस condition को आपका connect किया है, कि beef और beggar, that means इसको देना है, तो देने के लिए इसके पास वैसे group होने चाहिए, जो इसको support करें, तो plus i वाले support करेंगे beggar को, और minus i वाले approach करेंगे, similarly, acd किया, carbonine के stability पूछे, तो ameer word, तो ameer को minus i support करेंगे, खीचने वाले, क्योंकि ameer से लोग पैसा लेंगे, right, और plus i वाले देने वाले उसको oppose करेंगे, तो अब हम कुछ example ले करके, आपके इस application या tricks को और भी clear करता हूँ, suppose करो, जो आप परोगे भी, कहीं पर भी, अगर आपसे पूछा जाता है, acd, तो ka, equilibrium constant of acid, तो जतना ज़्यादा acdic होगा, तो acdic अगर increase हो रहा है, तो ka भी increase होगा, but pka, right, pka वाला, वो pka नहीं, pka, तो pka जो हो जागा, अतना कम हो जागा, मतलब ka and pka, always inversally चलते हैं, दोनों एक दूसर से inversally है, तो कभी भी ka का अगर order पूछा जा, मतलब acd का order, pka पूछे, तो acdic निकाल लो, उसका उल्टा कर दो, वैसे ही basic जतना ज़्यादा होगा, kb, base का equilibrium constant, उतना ज़्यादा होगा, मतलब वो reaction उतना forward जाएगी, लेकिन pkb की बात करेंगे, तो उतना कम होगा, ओके, त सबका आपको acdic order पूछा गया, कि कौन सबस्यादा acdic होगा, उससे कम, उससे कम, उससे कम, तो ऐसे question आपको सबसे पहले करना क्या है, कि पहले देखना पड़ेगा, तो सब में देखो carboxylic acid, right, सब में C double bond OH है, carboxylic acid है, तो सबका structure पहले quickly अगर draw कर लोगे, तो आपको ज यहां से देखो, तो सब पे carbon है, इस carbon पे 3 hydrogen, right, यहां पे carbon पे 2 hydrogen है, और 1 chlorine है, यहां पे carbon पे 3 fluorine है, right, और यहां पे carbon पे 2 hydrogen है, और 1 bromine है, अब इन सबका acetic order पूछा गया, suppose कर लेते हैं, यह 1 है, यह 2 है, यह 3 है, और यह 4 है, तो देखो, अब गई हमने बताया था, acetic यह जो hydrogen आपका acetic है, क्योंकि oxygen side is, यह वाले acetic है, यह वाले acetic है, यह वाले acetic है, यह वाले acetic है, तो इस hydrogen को हटा देना, हटाने के बाद यह कैसे जाएगा, खुद platform में चला जाएगा, तो इन सब पे क्या जाएगा, माइनस आने का मतलब क्या हो गया, बात करो, माइनस आ को कोई शेर करने वाला है और अगर कोई शेर करने वाला नहीं है तो नहीं देगा तो कम एसे डिक होगा simple तो logic के लगाना है तो यहाँ पे देखो कि आपका यह जो group लगा हुआ है वो कैसा है alkyl है all alkyl क्या सो करते है plus i तो जबकि इसको कैसा चाहिए था minus i खीचने वाला राइट इसके दुखदर्द को अपनी तरफ शेर करने वाला लेकिन यह क्या देने वाला plus i effect है तो यह ज़्यादा इसे डिक नहीं होगा यह वाला जो है chlorine इसका minus i है क्यों क्यों क्योंकि carbon से ज़्यादा अलक्रो नेगेटिव है तो यह थोड़ा खीच रहा होगा यहां पर तीन-तीन fluorine मिलके खीच रहें तो बहुत ज़्यादा खीच रहें होंगे तीन-तीन लोग इसको अपनी तरफ खीचने कोशिच कर रहें और यहां पर ब्रोमीन खीच रहें तो आप खुझी सोचो सबसे ज़्यादा कौन हो जाएगा थार्ड वन क्यों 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 कि तीन-तीन fluorine मिलके खीच रहें उसके बाद सेकेंड और फॉर्थ में अगर देखें तो chlorine खीच रहा है यह पोच कर रहा था तो इस ट्रैप के आपको कॉश्चन मिलेंगे जो मैंने एक बेसिक आडिया देनी कोशिस के इस ट्रैप के आप कोई प्रॉलम कर लोगे सेम सेकेंड कोश्चन में अगें आपसे acidic order पूछा जा रहा है तो अगें hydrogen आपका कहां से निकलेगा जो oxygen साटच है वही ज़्यादा acidic है तो group का effect देखना यहाँ पे chlorine यहाँ पे methyl यहाँ पे fluorine आपको एक point और बता है कि distance पे depend करता है तो दियान से देखो chlorine बहुत close है तो जब यह hydrogen जाएगा तो यह chlorine close होने के वज़ाद से easily उसके electron को अपनी तरफ खीश सकता है ज्यादा स्यादा इसका support रहेगा यह तो वैसे भी plus i group है right all alkyl यह minus i है वैसे इसका minus i तो होगा लेकिन जिस कारवन पे यह group लगावा उसके बाद यह तीसरे कारवन पे almost इसका effect हम negligible मान सकते हैं बहुत कम effect होगा right तो कुछ बच्चे यहाँ पे confuse आते हैं कि fluorine ज्यादा लक्रो नेगेटिव है तो इसको पहले कर देते हैं नई distance पर depend कर रहा है यह बहुत को लोज है इसका ज्यादा effect होगा in comparison of this in fact इसका effect हम मानेंगे कि नहीं भी हो सकता है क्योंकि कारवन काफी दूर हो चुका है जिस कार most अगर effect नहीं भी है तो अपोज भी नहीं कर रहा है लेकिन यह तो अपोजिंग है तो इसलिए कहां जाएंगे यह लास्ट में टू इस टाप के question आप इजली कर लोगे एक और example लिया है कि सब कारवन पर मैंने प्लस दिखा है तो आपको बता है कारवो काटाम मतलब बिखा वाले ओ माइनस निगेटिव जितना होगा वह प्लस आई राइट बता रहा हूं और यह एलकायल गुरूप जितने भी हैं तो प्लस आई यह सब इसका effect लेनी की जरूत नहीं है राइट उनली गुरूप के effect पर मैं गया तो आप खुदी सोच लो आपके सामने आपका answer है र नहीं उस पर negative आगया अगर neutral होता तब वो minus i show करता तो थीरी वाले होंगे उसके बाद आपका फूर वाले होंगे right उसके बाद उसके बाद कौन सो जाएगा तो द्यान से देखो no2 का बहुत ज्यादा minus आगा क्यों क्योंकि nitrogen भी more electronic और दो oxygen भी more तो सब मिल करके काफी खीच लेकिन यह खेला है और यह 3-3 लोग है तो इसलिए इसका overall effect बहुत जादा हो जाएगा एक यह additive पुरपटी की तरह भी think कर सकतो तो यह जादा माना सा है मतलब यह जादा अपोज करेंगे तो इसलिए कौना जाएगा पहले 1 और last में कौना आगा 2 तो मैंने का नीछ पूस्ता यही और बेसिक एडिक पूस्ता कर देते कारवेनायन का पूस्ता इन सब बें प्लस की जगह माना से ले आता इसका उल्टा कर देते तो कोई एक ध्यान में रखो और एगदम सिंपल कनेक करके डे टुटेश से फील करने कोशिश करोगे जिस दिन तुमने subject को field करना सिखे तो उस दिन फिर subject में आपको मज़ा आएगा resonance को मैं प्यार से अब आगे रज्यो बोलूँगा resonance को क्या बोलाएंगे रज्यो ओके तो रज्यो के बारे में कुछ important point पहले जान ले कि रज्यो में क्या-क्या है तो पहला point यह है कि जो रज्यो है वो है क्या actually तो that is nothing but delocalization of pi electron और lone pair pi electron या lone pair का delocalization मतलब घूमना फिरना वो एक जगा पे नहीं रहेगा एक atom से दूसरे atom पे दूसरे atom से तीसरे atom पे तो इसमें हम वही बात करने वाले हैं कि delocalization of pi electron और lone pair ध्यान रहे इसमें atom की shifting नहीं होते है, resonance में कभी भी atom shift नहीं होते है atom shifting not allowed, ओके चलिए second point पाते हैं कि जो resonance होगा उसके लिए condition यह है कि molecule, जिस molecule में resonance की बात कर रहे है वो planar होना चाहिए, that means उसमें जो atoms हैं उसकी oxidation sp2 या sp होनी चाहिए या फिर एक और यह condition हो सकता है कि जहां तक resonance हो रहा है, वहां तक के जो सारे atom है वो एक plane में होनी चाहिए यह condition हो गए रज्जो की next point is कि जितने भी resonating structure आप बनाएंगे तो उसमें charge maintained रहेगा अगर मालो कि starting में आपका जो molecule या structure था उसके कोई charge नहीं था तो उसके जितने भी R.S. आप बनाएंगे resonating structure तो उसमें किसी पे भी charge नहीं आना चाहिए अगर minus 1 का charge है तो उसमें minus 1 का charge maintained होना चाहिए तो तीसरे point का वही मतलब है कि charge should be maintained in all resonating structure जो हम different structure draw करेंगे जो आगे हम देखने वाले fourth point कि it is distance independent यह जो है distance पे depend नहीं करता है जबकि inductive effect करता था right तो it is distance independent इसलिए यह उससे ज़्यादा क्या होगा effective होगा right यह stronger effect होगा और it is a permanent effect we already know fifth point is कि due to resonance होता है मलब resonance हो ही क्यों हो रहा है तो रज्जो इस वज़ा से हो रहा है इसकी वज़ा से क्या होता है stability increase होता है और potential energy decrease होता है potential energy को हम कैसे relate करेंगे आपे potential energy का मतलब हमारे लिए क्या हो गया stress या दूख या पीरा कस्ट जो आप समझो तो वो जतना कम होगा उतना stability रहेगी तो stability resonance है क्या होता है stability increase होता है that means potential energy कम होती है next point कि जतना ज़्यादा resonating structure आप बनाएंगे उतना ज़्यादा stability होगी that means दुख को जतने ज़्यादा लोग बाटने वाले होंगे obviously बात है वो आदमें उतना easily survive करेगा उतना उसको easy रहेगा जीना next point is seven point कि जो RS that means resonating structure या फिर canonical structure CS तो RS कहीं पे लिखा हो या CS लिखा हो यह सब समझ जाना यह short form यूज कर रहा हो तो यह सब जो है वो hypothetical है यह हम लोग draw करेंगे यह actual में हो रहे या नहीं हो रहे यह किसी को मालूम नहीं है but इस concept को use करकर के हम सारे result तक पहुँच पा रहे हैं इस theory को accept कि हुए तो it is a hypothetical phenomenon तो actual में है क्या सर तो actual जो है वो resonance hybrid है तो resonance hybrid आरेच short form में बताएंगे वो actual है और वो बनता कैसे है तो जितने भी आपके आरेच है उनके contribution से बनता है तो चलिए अब हम बात करते हैं tricks की जिसके लिए मैं जाना जाता हूँ तो देखो रज्जो के लिए जो trick लेके आया हूँ मैं रज्जो आपको बता रखना हूँ resonance को प्यार से मैं बोलूँगा रज्जो तो जैसे देखो एक हाथ में 5 ओंगली है वैसे ही रफी सर के 5 point है resonance के लिए अगर इसको आपने समझ लिया तो फिर आपका resonance समझ में आ जाएगा पहले हम कैसे जानेंगे कि यहाँ पे resonance होगा की नहीं होगा तो उसके लिए यह 5 point हमने list out किया है कि अगर आपका positive charge is in conjugation with pi bond हो that means positive charge के बाद single bond है, sigma bond उसके बाद फिर pi electron हो pi bond हो तो वहाँ पे resonance होगा एक point जो यहाँ पे मैं mention करना चारू positive charge का यह मतलब क्या है यहाँ पे vacant orbital होना must है, vacant orbital होना चाहिए, positive charge नहीं भी है तो भी चल जाएगा, vacant orbital का होना जरूरी है, okay for example, दियान से देखो positive single double, क्या यहाँ पे हो रहा है yes, देखो positive उसके बाद single fit double, तो इसको तलब इसमें resonance हो जाएगा, ऐसे check करना है, similarly यहाँ पे यहाँ पे आ गया, single और फिर यह double, तो यहाँ भी resonance हो जाएगा, okay वो कैसे जहाँ पे resonance नहीं होगा, जैसे ऐसा कहीं पे है NH3 plus CH double bond CH2, अगर ऐसा है तो आपको क्या लगेगा, कि positive single double यह सर नहीं मता है था, resonance हो जाएगा नहीं, सर का यह क्याना है क्योंकि इसने 4 bond बना लिया है, तो यहाँ पे कोई vacant और vital नहीं, इसलिए इसमें resonance नहीं होगा, तो I hope point number 1 clear होगा, जब भी आपका positive, single, double आए, that means, वहाँ पे resonance होगा, positive का मतलब vacant और vital है, यह ध्यान में रखना है चलिए, अब हम आते हैं point number 2 पे जब भी आपका lone pair या फिर negative charge उसके बाद single bond आए, फिर pi bond, that means, lone pair या negative charge is in conjugation with pi bond, तो वहाँ पे resonance होगा for example, जैसे यह lone pair है, suppose करते हैं कारण पे lone pair ने, यह negative charge होगा, negative charge, single और यह double तो देखो, negative, single double, अगर यह sequence को follow कर रहे हो, यह follow होगा मतलब, वहाँ पे resonance हो जाएगा यह रफी सरका trick है, जिससा आप पिजली पैचान सकते हो कि वहाँ पे resonance होगा कि नहीं, similarly यहाँ पे देखो, lone pair, single double, lone pair, single double, तो इस sequence को follow कर रहे हो, यहाँ resonance हो जाएगा ध्यान दें कि जब एक element पे, एक से ज़्यादा lone pair हो, तो एक ही lone pair resonance में जाएगा, similarly अगर एक से ज़्यादा यहाँ पे pi bond होता, तो एक ही pi bond resonance में जाता, तो यह point number 2 हो गया, next point number 3, अगर आपका double bond is in conjunction with double bond हो या triple bond, triple bond का मतलब क्या हो गया, 2 pi bond, तो जब double bond is in conjunction with double bond हो, तो वहाँ पे भी resonance होंगे, for example double, single, double, तो यह उस sequence को follow कर रहा है, that means यहाँ पे resonance हो जाएगा, next point number 4, अगर आपका free radical is in conjunction with pi bond हो, तो वहाँ भी resonance होगा, for example, free radical, single, double, तो यहाँ भी resonance हो जाएगा, तो इसलिए मैंने वो condition को लिखा है, जो रफिशर का trick है, और एक एक example लिया है कि कैसे आपको उसको apply करना है, next अगर आपका lone pair या फिर negative charge is in conjunction with vacant orbital हो, vacant orbital आइदर p भी हो सकते हैं, या d भी हो सकते हैं, तो वहाँ पे भी resonance होगा, for example, nitrogen के पास यहाँ पे lone pair है, फिर यह single, कारण पे plus हैं, मतलब vacant orbital है, तो यहाँ पे resonance हो जाएंगे, तो यह 5 point आपको ध्यान में रखना है, अगर इस sequence को follow हो रहा है कहीं पे, molecule में, तो वहाँ पे resonance होगा, now, जो सबसे important point है, कि यह जो positive charge है आपका, या यह जो lone pair है, या यह जो negative charge है, या फिर यह जो free radical है, या यह जो πाई electron है, यह सब के सब को, आपको practical life में क्या जूं करना है, कि यह burden है, दुख है, तकलीफ है, मुसीवत है, पीरा है, कस्ट है, stress है, यही तो है यह सब, अब तुम ही सोचो, कि अब हम क्या सोचेंगे, क्या सोचेंगे, कि यह जो चीजें हैं, वो जतना ज़्यादा से ज़्यादा लोग शेर करें, उतना ज़्यादा हमें stable रहेंगे, तो वही चीज तो यहाँ पे भी हो रही है, तो आपको यही मानना है, कि यह सब positive charge, loan pair, negative charge, free electron, pi bond, जिस carbon पे या जिस भी element पे है, that means, वो stress में, वो दुख में, अब उसको जतने आगे के element share करेंगे, उतना वो molecule stable होता जाएगा, simple एक practical thinking करते हैं, कि अगर मैं आपको बोलू कि 10 kg का समान आप ले करके ख़रे रहो, तो क्या करोगे, दस मिनाट बाद उसको पटक दोगे, लेकिन वही बोलू कि आप चार फ्रेंड में उसको circulate करते रहो, तो आप easily कर सकते हो, तो वही चीज़ यहाँ पे, resonance is nothing but, कि यह सब burden का क्या हो रहा है, delocalization, घूमना फिरना, कोई एक आजमी permanent, उस stress को fin नहीं कर रहा है, सब पर distribute हो रहा है, इसलिए stability बढ़ेगी, तो चलिए, अब हमने जो point आपको दिये हैं, उसको apply करके देखते हैं, कि उससे हम पता करते हैं, कि resonance होगा या नहीं होगा, that means identification of resonance, पहले तो मैं पता लगना चाहिए, कि इस molecule या compound में resonance होगा की नहीं, तो वो जो 5 point जा था, उसको बस apply करने जा रहा हूँ, दियान से देखो, तो इस case में क्या हो रहा है, double bond, right, फिर single bond, फिर double bond, तो वही sequence हो रहा है, double, single, double, तो यहां resonance हो जाएगा, बस अभी हमें check करना है, कैसे होगा, वो हम बाद में बात करेंगे, similarly, यहां पर दियान से देखो, तो double, single, single आ गया, दियान से देखो, double, single, फिर single, तब double आ रहा है, तो फिर यहां नहीं होगा, क्योंकि double, single, double होना चाहिए था, यहां पर दियान से देखो, तो positive charge मतलब vacant orbital, बनाए, राइट, दो अड़न के साथ, एक करण के साथ, तो अभी भी इसके पास एक lone pair है, जो जेनरली वो दिखागर के नहीं देगा, तो lone pair, single, double, आ गया वो sequence, तो यहां भी हो जाएगा, similarly, oxygen पर भी lone pair होगा, वो दिखा के नहीं देगा, यहां आपको ठिंक करना है, तो यह lone pair हो गया, फिर single, फिर double, तो यह resonance हो जाएगा, ध्यान दे कि बबता रखाओ, जब भी एक element पर एक से ज़्यादा lone pair होगा, तो कोई एक ही lone pair resonance में जाएगा, next, यहां पर ध्यान से देखो, कारण पर positive, वैसे भी resonance हो रहा है, double, single, double, यहां से भी हो रहा है, double, single, double, यह भी resonance है और वो भी है, राइट, अब यहां पर तो वैसे तो होई रहा है, again, double, single, double, double, single, double resonance हो रहा है, बट इसको अगर expand करोगे, यह CHO aldehyde group है, C double bond O H लिखोगे, यहां से देखो, double, single, double, यहां भी resonance हो रहा है, मतलब यह group भी participate कर रहे है, अब यहां पर यहां से देखो, free radical, single, double, यहां भी resonance हो जाएगा, यहां देखो, negative, single, double, यहां भी resonance हो जाएगा, तो बहुत easy है, जो आपको 5 पंड दिये, उसको use करते भी identify करना की resonance होगा की नहीं होगा, यहां देखो, तो यह negative, फिर उसका single नहीं आया, double आगया, मतलब double bond पे ही negative charge हो गया, तो यहां resonance नहीं हो सकता, यह positive charge होता यहां पे, double bond तो भी नहीं होता, free radical कोई भी होता, तो resonance नहीं होता, क्योंकि यह double bond पे ही आगया है, यहां पे positive, single, double, तो यह concern मन लगा देना, क्योंकि यह positive charge आया, nitrogen पे वो किसो दसा आया है, चार bond बनाने की जासे हो, कोई vacant और वाइटन नहीं है, तो यहां भी resonance नहीं होगा, important point है यह, फिर देखो, negative, single, single, फिट डवल आ रहा है, यहां से देखो, negative, single, single, फिट डवल, तो यहां resonance नहीं होगा, क्योंकि उस sequence को follow नहीं कर रहा है, similarly यहां पे देखो, positive, single, single, तो यह वाला positive charge resonance में नहीं है, बट यहां resonance हो रहा है, double, single, double, double, single, double, तो यहां resonance हो रहा है, बट वो positive charge आपका, जो burden था, वो delocalize नहीं हो रहा है, that means, वो resonance में participate नहीं कर रहा है, तो यह molecule क्या रहेगा, unstable हो रहेगा, जिसकी बात हम आगे करेंगे, यह वाला again point यहां से देखो, यहां पर बहुत सारे बच्चे को रहेगा resonance नहीं होगा, क्योंकि है ही नहीं, double, double है, पहले यहां से देखो, कि इसके पास lone pair है, और इनके पास भी lone pair है, अब concept लगाओ, lone pair, no doubt यह pi bond है, तो इसमें एक sigma तो है, lone pair, sigma, और इधर pi bond तो है, तो उस condition को follow कर गया, lone pair, फिर single bond है, फिर इधर pi bond है, तो यहां resonance हो जाएंगे, हेलो अच्चो, कैसे हो, पिछले वीडियो लेक्चर में, हमने आपको यह बता दिया था, कि resonance कहां कहां होगा, इसको पहचानना आप अच्छी तरह किसे सिख गये थे, तो देखिए, रज्जो को आप draw कैसे करेंगे, तो उसके लिए बहुत ही simple point है, point number one, कि जिस carbon पे आपका positive charge होगा, या वो carbon, generally जो resonance होगा, वो organic chemistry में कराते हैं, तो carbon ही होता 99%, जरूरी नहीं है, कोई other element भी हो, तो भी चलेगा, तो जिस element, यहाँ पे मैं बोल रहा हूँ carbon, जिस carbon पे positive charge होगा, फिरी radical होगा, loan pair होगा, या फिर negative charge होगा, जिस carbon पे, या जिस element पे, उसके बाद single bond आना चाहिए, फिर उसके बाद pi bond आना चाहिए, तो मैंने numbering कर दिया, 1, 2, 3, ये numbering हो गया, तो देखो जिस carbon या जिस element पे, उसको मैं number 1 कर दिया, positive charge हो, फिरी radical हो, loan pair हो, या फिर negative charge हो, उसको 1 कर देंगे, उसके बाद अगले वाले element को 2, उसके अगले element को 3, तो यहाँ से यहाँ तक में, क्या change हो रहा है, वो ध्यान से देखो, कभी भी resonance को double arrow से दिखाएंगे, changes क्या होगा, कि यह जो चीजें, जिसको burden बोले थे, right, दुख तगलिफ, वो 1 से उठ करके, third position पर जाएगी, ध्यान से देखो, वो सब चीजें, 1 से उठ करके, third position पर आपके आ चुकी हैं, and, जो अपका pi bond है, जो 2, 3 के बीच था, वो shift होकर के, 1, 2 के बीच आ चुका है, तो यहां से यहां तक के process में, क्या change हुआ ध्यान से देखो, only pi bond की position shift हुई है, या फिर जो अपका burden है, उसका position shift हुआ है, atom shift नहीं हुए है, नहीं sigma bond shift होते हैं, यह बात को बिल्कुल ध्यान में रखना है, इसलिए point number 4, बहुत ही important, कि मैंने इसलिए मैं हिंदी में लिखा हूँ, कभी भी रज्जों में atom, कभी भी रज्जों में atom, या फिर sigma bond, atom और sigma bond shift नहीं होगा, कभी भी रज्जों में आप atom, या sigma bond को shift नहीं करेंगे, आप यहाँ पे उसका live example देख सकतो, हमने shift किसको किया है, pi bond को only, and जो burden है उसको, और करना क्या है, जो burden जहाँ पे है, उसके बाद वाले element को छोड़ करके, उसके बाद वाले element पे, मतलब alternate element पे डाल देना आपको, और pi bond को slightly shift कर देना, अगर वो 2, 3 के 20 था, तो कहाँ पे आगया 1 पे, उसी point को हमने point number 2 में लिखा है, कि जो आपका burden है, जो burden है, वो 1 से कहाँ आजाएगा 3 पे, जहांसे देखो 1 से कहाँ पे आगया 3 पे, carbon number 1 से 3 पे आजाएगा, जो burden है, और जो आपका pi bond है, double bond है, वो क्या होगा, जिन दो कारून के 20 था पहले, 2, 3 के 20 था, 2, 3 के, वो कहाँ पे आजाएगा, 1, 2 के बीच में आजाएगा, interchange होगा, एक तरीकी से दियान से देखो, यह pi bond यहाँ आगया, यह चीज़े यहाँ आगया, interchange type, बहुत easy है, तो यह हो गया, next, अगर इस type का conjugation हो, point number 3, कि double, single, double type का हो, तो आपको क्या करना है, एक wave की तरह shift करते जाना है, इसलिए मैंने arrow से दिखाया, यह दोनो pi bonded electron को मैंने उठा करके, यहाँ पटक दिया, और यह दोनों को उठा करके, मैंने यहाँ इस कारण पर पटक दिया, तो दियान से देखो, क्या हो गया, जहां से यह उठेगा, वहाँ पर क्या हो गया, vacancy create हो गई, तो इसलिए वहाँ पर जागा, plus, उठ करकर गई, यहाँ पर आया है, जहां पर गया, वहाँ पर भड़ा, और वह आदमी, जहां से उठा है, वह अधर जगा, वहाँ पर जगा को भड़ दिया, तो वैसा ही बिलकुल यहाँ पर है, and last point, जो कि again मैंने हिंदी में लिखा है, कि जतने पार्ट में, आप resonance करा रहो, at a time, जो उसमें ही change होगा, बाकी जैसा का तैसा रहेगा, तो यह मेरे point होगे, जिसको मैं अब resonating structure ड्रो करने में use करूंगा, तो चलिए अब हम बात करते हैं, कि resonating structure को ड्रो कैसे करेंगे, तो ध्यान से देखो, मैंने example number one लिया है, जिसमें positive charge आपका conjugation with pi bound है, ध्यान से देखो कैसे, positive, positive, single, double, उसका फिर आगे भी resonance हो रहा है, double, single, double, तो इसको बोलते हैं, conjugation, जो आपको मैंने 5 point दिये थे, अगर वो sequence चल रहा है, तो वो resonance हो रहा है, जैसे देखो, positive, single, double, double, single, double, तो यहां से लेकर के, यहां तक resonance होगा, अब कैसे draw करेंगे, तो very simple, हमने आपको क्या वोला था, जिस पर positive है, 123, अभी इतने ही part को effect करना है, बाकी को वैसे रहने देना है, तो पहले double arrow दिखाया, पहले आप सारे sigma वाले बना लो, तो केतने करवन है, 123, 456, 123, 456, देखो मैंने पहले बना दिया, sigma में कोई छेरचार नहीं करना है, atom में कोई छेरचार नहीं करना है, सिर्फ positive या double जो bond है, वही interchange होंगे, अब क्या हुआ, यह आपका जो करवन नंबर 1 था, इसको भी मैं लिग दे रहा हूँ, 123, इतना है में चेरच कराना है, तो 1 वाला positive चार्ज कहां पर आ जाएगा, आपका 3 पे, और यह जो 23 के बीच का डॉल बन था, वह कहां पर आ जाएगा, 12 के बीच, यह change होगे, बाकी कोई change नहीं करना है, क्योंकि यह वैसा है का वैसा ही रहेगा, त्यांग से देखो, समझ गए, अब आगे क्या होगा, तो आगे फिर से resonance हो सकता है, राइट, कैसे, positive, single, double, तो फिर इसको लेगे जाना है, तो again, आप change किसमें कर रहो, उसको मैं, अलग नमबर से लिख रहा हूँ, A, B, C से, इसमें changes करने जा रहे हैं, तो बाकिछी चीज़ को वैसे ही रखना है, तो पहला डुरा कर दो, 1, 2, 3, 4, 5, 6, और जो पहले जैसा था, वैसे ही रहने दो, यहाँ पे आपका pi wand था ही, तो यहाँ पे pi wand को रहने दो, change क्या हुआ है, इसको मैं number कर दे रहा हूँ, A, B, C, A, B, C में क्या change हुआ है, कि A का positive charge आप C पे चला जाएगा, और B, C के बीच का double wand, A, B के बीच आ जाएगा, तो यह draw होगे, क्योंकि आप इस चीज़ को, क्योंकि आपको बता है था, positive charge क्या है, burden, तो जितने लोग इसको share करेंगे, उतना stability बड़ेगा, तो यहाँ से एक proper feeling आए रही होगे आपको, आप इस बात को समझाओगे क्या हुआ, कि यह जो positive charge है, जो carbon number 2 पे था, अगर मैं इधर से numbering करूं, तो वो 2 पे जो था, इसको numbering करके समझाता हूँ, 1, 2, 3, 4, 5, 6, तो जो 2 पे था, वो 4 पे भी जा सकता और 6 पे भी जा सकता है, तो एक तरह से burden क्या हो गया, धिरे-धिरे distribute हो गया है, इसलिए molecule के stability, या intermediate के stability क्या हो जागी, बढ़ जाएगी, चलिए हम 2 की बात करते हैं, तो 2 में ध्यान से देखो, तो double, single, double, ये भी resonance में है, लेकिन manly हम positive charge, negative charge, loan pair, free radical, इन सब को burden मान रहे हैं, और ये सब को हमें delocalize करना है, तो यहाँ पे ये loan pair आपका क्या होगा, अगर इस type से देखा है, तो ये loan pair उट करके, अगर यहाँ पे आएगा, तो ये double pound उट करके, आपका यहाँ पे आजाएगा, तो वही same point है, 1, 2, 3, जो change करना है, वो 1, 2, 3 में करना आपको, बाकी चीज़ को वैसे द्रॉ कर देना है, तो पहले सारे देखो, मैंने sigma skeleton बना दिया, पहले सारे sigma को draw कर दिया, उसमें कोई छेड़ चार नहीं करना है, atom में कोई छेड़ चार नहीं करना है, अब changes कहां से कहां तक मोर है, तो वो यहां से लेकर क्या आपका, यहां तक मोर है, तो बाकी चीज़ को वैसे दिखा दो, तो इधर कुछ नहीं करने, इधर कुछ नहीं करने, changes क्या हुआ, इसका loan payment यहां पे आगया, तो यहां पे मैंने pie bond बना दिया, और यह जो दो pie bond थे यह वाले, यह उट करके यहां पे आगया, तो यहां पे आगया तो क्या हो गया, निगेटिव और ये इसने दे दिया तो इसका क्या हो गया डोनर आटम पॉजिटिव और अगर नहीं समझ मारा तो ऐसे ही सहाँ सकतो पहले ये मॉलिकूल आपका कैसा था निट्रल इसके कोई चार्ज नहीं था तो अगर ये निट्रल है तो इसका जितना भी तो आपका पहला जो गीवन कंपाउंड है उसके बाद आप दियान से देखो फिर से रेजोनेंस की कंडिशन बन गई कैसे निगेटिव सिंगल डवल तो आप क्या करेंगे इस निगेटिव को यहाँ पटक देंगे और इस डवल बांड को यहाँ पटक देना है तो दियान से देखो चेंजेज फिर कहां से कहां तक में होगा यही तीन कारवन में तो बाकी चीज़ को वैसे ही रहने देना है तो दियान से देखो पहले मैं क्या क्या पहले मैं क्या क्या पूरा sigma S के लिए टन बना दिया दियान से देखो nitrogen H2 हमारा जो affected वाला part है वो कौन सा है ये वाला ये तो इधर कुछ ने क्या तो वैसे ही रहने देता हूँ इधर कुछ ने क्या वैसे ही रहने देता हूँ यहां पर पलस था क्योंकि nitrogen ने चार बना या तो वैसा ही छोड़ दिया यतना part में हो रहा है तोगी होगिया है कि यहां पर पाईางड है ओगया और या वाला पाई पतूर कर का यए यहां पर आचूक है तो यह बन कैस्कार health फिर जो अगला resonating structure वहना है always जो आगे का resonating structure वहनेगा वो अपने just पीछे वाले से अब उधर क्या हुआ है उसको बोल जाना है फिर से क्या होने वाले है अब ध्यान से देखो तो फिर से यह negative single double तो यह यहाँ पर उट करके आएगा यहाँ पटक देना है और इसको यहाँ पटक दो तो again जो affected part है उसको मैं rate से दिखा रहा हूँ जो affected है उसमें ही change करना है बाकी को वैसे ही रहा है तो देखो बाकी मैं कोई छेड़ चार नहीं कर रहा हूँ पहले सारे sigma bond को मैं draw कर लेता हूँ यह सबसे best way है drawing का पहले सारे sigma को draw कर लिया उसके बाद changes कहां से कहां तक मैं उसको मैंने red color से दिखा यहाँ तक में तो बाकी जो चीज जैसे है वैसे ही रहने दू उसमें छेड़ चार नहीं करो आपका जो changes वाला part है वो यहाँ से यहाँ तक में यहाँ से यहाँ तक में क्या हो गया कि यहाँ पे pi bond आ गया और यहाँ पे आपका negative charge आ गया that means दो electron है यह क्या है दो electron है आपके पास फिर से resonance की condition बन रही है कैसे देखो negative single double तो again क्या करना है इसको उठा करके यहाँ पटक देना इसको मैं बना लेता हूँ अब तो पहले मैं क्या करूँगा सारे sigma skeleton से draw कर दूँगा यह sigma वाले हमने बना दिया अब दियान से देखो तो affected part आपका कौन सा है doctor से मैं दिखा रहा हूँ यहाँ से लेकर के यहाँ तक तो इसलिए बाकी चीज में कोई share शान नहीं करना है तो यह यहाँ था वैसे ही कर दिया यह जहाँ था वैसी इतना part में affected हुआ है और कैसे हुआ है तो यहाँ पे एक pi bond आपका आ चुका है राइट यह pi bond shift हो करके तो यहाँ पे आपका loan pair आ चुका है और positive negative क्या होगे cancel होगे तो आप देख सकतो throughout the resonating structure इसके जितने भी R.S. हमने बनाए चुकि पहले आपका यह aniline एक neutral compound था तो overall सारे resonating structure निट्रल होगे तो इसलिए यहाँ positive negative यहाँ भी positive negative यहाँ भी positive negative और यहाँ फिर से neutral तो कभी-कभी हम ऐसे पैचांस सकते हैं कि यह दोनों एक दूसरे के resonating structure है कि नहीं यहाँ से एक और point जो आगे मैं बात भी करने वाला हूँ कि देखो यह loan pair क्यों जो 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 negative चार्ज आया है वो कहां-कहां पर आया और्थो position बोलते हैं इसको ortho and para position पाया जहां से देखो ortho position पाया negative para पे आया ortho पाया इसलिए जो positively charge attack करेगा तो वो कहां पर करेगा ऐसे condition में ortho position पे या para position पे या फिर ortho position पे करेंगे next एक और example लिए हमने यह वाल आप जहां से देखो तो इसमें भी क्या और आपका यह negative charge है यह single यह double resonance में fit double single double resonance में fit double single double resonance में double single double resonance में right तो यह पुरा resonating structure इसका अगर हम draw करें तो कैसे करेंगे very simple तो दियान से देखो आपको क्या करना है इसको यहां पे पटक देना और इसको यहां पे आपको रख देना है तो बस एतना में change जा बाकी को आपको वैसे draw कर लेना है right तो sigma escalator draw कर लो बाकी जो चीज जैसे जहां दीख रही है वैसे ही रहने दो और इसका sigma यहां draw कर लो यहां वाला जो negative चार्ट था वो pi bond में convert हो और यहां वाला double bond negative में convert हो गया तो यह बन गया right इसके आगे आप next अगर हमें बनाना है तो आप आपको क्या करना परेगा इसको यहां पटकना परेगा और यह यहां पर ध्यान से देखो तो मैं red color से दिखा रहूं कि आपका यही तीन carbon का system है यही affected होगा right तो इसको affect करना है तो बाकी चीज़ को वैसे ही रहने दिनी है तो बाकी चीज़ को पहले आप draw कर लो यह यहां पर यह था यहां पर यह था और यहां पर यह था क्या हुआ अब ध्यान से देखो तो यह वाले पर pi bond बन गया और यह वाले पर आपका negative आजाएगा फिर आगया अगर draw करना हो तो देखो यह negative को यहां रख दो और यह double bond को उठा करके यहां पटक दो तो आप क्या करेंगे तो same sigma skeleton पहले आप इसका बना लो अब इधर में कोई chain ने हुआ यहां कोई chain ने हुआ changes कहां पर कि यहां पर आप double bond बन जाएगा और यहां पर आपका negative आजाएगा और यह पहले से वैसा ही था जहां तक आप resonance करा रहो बस उसमें ही affect करना है बाकी को वैसे रहे देना है और फिर यह क्या होगा इस negative को यहां मैं पटक सकता हूँ और इसको यहां तो इसका RS अगर बनाना हो तो मैं कैसे बना सकता हूँ यह सिगमा इसके लिटन पहले बना दो यहां double था रहने दो यहां double था रहने दो उसके बाद क्या बाद यहां से देखो यहां पहले से double था अब इतना पार्ट में change हुआ है तो यहां double आ गया और यहां क्या जाएगा negative charge तो इस double को मैं red color से दिखा रहा हूँ और यह negative charge फिर से क्या होगा फिर से resonance होगा यह यहां पह पटक सकता हूँ और यह यहां पह पटक सकता हूँ और similarly जब यहां पह आगा तो फिर से resonance होगा यह यहाँ पर पटक सकता है और यहाँ पर तो आगे मैं नहीं बुना रहा हूँ जस्ट आपको एक आइडिया गया होगा कि किस तरीके से हमें resonating structure ड्रो करना है जितना ज्यादा resonating structure होगा उतना ज्यादा stability होगा चली अब हम एक और example देखते हैं तो यहाँ पर मैंने लिया है आप देख सकते हो यह बैंजल डियाइड हो गया अब यहाँ पर दो condition है double single double तो कुछ लोग इस pi bond को इधर shift करेंगे और इस pi bond को इधर एक यह है तो एक मैं इस strap का बना रहा है आपका तो देखो ध्यान से देखो बाकी चीज़ों को आपको वैसी रहने देना पहले sigma skeleton बना दिया यहाँ पे c था आपका h जो भी sigma वाले हैं सबको रहने देना और यहाँ पे भी एक sigma bond था उसके बाद changes क्या हुआ है तो यह pi bond अपनी जगा पे है यह pi bond अपनी जगा पे हैं यहाँ वाला जो pi bond है उठकरके वो यहाँ पे आ गिया है राइट और इस oxygen पे क्या जाएगा negative यहाँ पे क्या जाएगा positive एक यह condition है दूसरा क्या हो सकता था कुछ लोग सुसते हैं कि नहीं सर उल्टा करा आप आप यह pi bond देखो यह pi bond को इधर लेकिया हो और इसको यहाँ लेकिया हो तो अगर ऐसा कराते तो क्या होता ध्यान से देखो अगर आप ऐसा कराते तो सिग्मा एसकेलिटन बना दो c h double bond ओ की जगा भी सिग्मा वाले single bond आपने ड्रॉ कर दिया बाकी पार्ट में कोई चेंज नहीं करना है अब यहां से यहां तक में क्या होगा है तो यहां पर pi bond आ गया है यहां पर vacancy करेट होई तो यहां positive और यहां negative अब ध्यान से देखो कि इन दोनों में कौन better है तो better कौन होगा तो ध्यान से देखो negative charge always more electron negative atom पर stable होते हैं यहां पर oxygen पर negative आया है जबकि यहां पर oxygen पर positive आया है तो इसलिए यह less stable है तो यह resonating structure दोर नहीं करेंगे वैसे ही दूसरा point ऐसे भी लगा सकते हैं कि positive charge less electron negative atom पर stable होता है तो यहां पर carbon पर positive है जो की correct है जबकि यहां पर carbon पर negative है जो incorrect है तो इसलिए हमारा जो सही part रहेगा वो यह रहेगा और wrong part यह रहें connection में आपको उस तरफ resonance कराना है जिस तरफ जाने से more electron negative पर negative है और less electron negative पर positive है उसका further हम आगे draw कर सकते है अब आपका यह positive charge conjugation with तो यह positive यहां पर आजागा और यह pi 1 को उठाग यहां पर डग देना है बागी चीज़ को वैसे ही रहेजने देना है तो उसमें कोई changes नहीं चैन्जे यहां पर पहले से था Princes एतने में होरे pi Bond आपका यहां गया positive अपका यहां खेंए ए पजिए पर दर आप यह positive को उठा को आपको और यह double bond को यहां तो जीतने में change होर से यहां इक और रहो करना है राइट बाकी को वैसे ही रहने देना है तो यह देखो बाकी को मैंने वैसे ही रहने दिया ध्यान से देखो इधर में आप changes नहीं करना है तो आप दियान से देखो तो आपको क्या करना पड़ेगा पहले सारे सिगमा वाले को ड्रॉ कर लेना रइट इस पाइबंड में कोई चेंड नहीं हुआ यहां पे कोई चेंड नहीं होगा यहां से देखो तो पॉजिटिव सिंगल और यह लोन पे रिया निगेटिव चार्ज तो यहां भी रेजनेंस हो जाएंगे तो एक और आपको ड्रॉ करना पड़ेगा बाकी में कोई चेन नहीं करना है जैसे सिग्मा वाले जैसे बने वह वैसे यह पाई वॉंट यहां था रा को कि किस तरीके से मैं ड्रॉ कर रहा हूं सिग्मा बांड को मैं सिफ्ट नहीं कर रहा हूं एटम को सिफ्ट नहीं कर रहा हूं सिरीफ जो पाई बांड है या फिर जो निगेटिव पॉजिटिव चार्ज है उसको सिफ्ट कर रहा हूं अब यह सब क्या होगा आपके रेजने hypothetical है ध्यान दे कि यह structure और यह structure same नहीं है क्यों क्योंकि इसमें ring में pi bond की position change है तो कोई आप से पूछ सकता केतने इसके आरेस बनेंगे तो one two three four five six six resonating structure है तो that means उतना ज्यादा stable होगा यह अब यह सब resonating structure है यह सब hypothetical है यह हमने assume करके बनाया लेकिन actual में क्या exist होता है तो आपको बताया था resonance hybrid और वो कैसे बनाएंगे तो वो एक ही बनाएंगे राइट पहले सारे sigma को मैं draw करके बता दे रहा हूं आपको sigma सारा draw करके हमने पहले यह सिगमा एसकेलीटन बना लेना उसके बाद आपको देखना है कि क्या क्या हो रहा है तो अगर आप ध्यान से देखो तो पूरे structure में आपको देखना है कि वह पाइबंड क्या हो रहा तो देखो पाइबंड हर जगा पर पहले यहां पे pi bond था, तो partial double bond ऐसे दिखाएंगे, यहां पे था, क्या यहां पे था, किसी structure में, yes, यहां पे है, तो यहां पे भी pi bond था, तो ऐसे, क्या यहां पे था, तो yes, पहले वाले structure में था, तो आपको यहां पे भी दिखाना की pi bond यहां पर भी था क्या यहां पर कभी आया यहां दिख रहा है तो जहां जहां जा सकता है क्या यहां पर कभी था यहां पहले वाले में था तो यहां पर भी दिखाना है क्या यहां पर था इस जगह पर कहीं पर यहां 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 पर यह इसको क्या बोलेंगे resonance, resonance hybrid, यही आपका resonance hybrid, इस से सब कुछ पता लगता है, कि यह molecule के बारे में, इसलिए यह real है, यह सब क्या hypothetical है, और कैसे बनाया, तो पूरा sigma को आप draw कर दो, उसमें कोई छेड़ छार मत करो, और उसके बाद आप सारे structure को देखो, कि आपका pi bond या charge किस तरी कैसे कहां कहां पे था, जहां जहां पे था, वहां पे partial draw करते वे चला जाना है, हेलो अच्छो, कैसे हो, आज मैं आपको जो tricks या concept देने जा रहा हूं, वो organic chemistry की जान है, that means यह बहुत ही important concept है, या tricks है, क्योंकि 50% organic chemistry इसी concept या tricks पे बेस्ट है, तो इसलिए हम इसको बहुत जहेंगे, और बहुत आसानी से भी, वाया रफीसर tricks, तो we are going to talk about mesomeric effect, यह resonance का एक part है, resonance का concept लगेगा, इसलिए इसमें रज्जो आपको लगाना है, और इस effect का नाम होगा mesomeric effect, that means जतने भी functional group है, वो जब कारवन से attach होंगे, तो कारवन के साथ उसका कैसा behavior होगा, that means वो कार कारवन के electron को अपनी तरफ खीच रहे हैं, या कारवन को अपना electron दे रहे हैं, उस effect के बारे में बात करने जा रहे हैं, तो that's very simple, आपको समझ में आगया होगा कि कारवन पे आपका कोई group लगा हुआ है, right, कारवन पे कोई functional group लगा हुआ है, तो क्या हो सकता है, दो ही case हो सकत है, कि ये group अपने electron को कारवन की तरफ आपका दे रहा होगा, तो ऐसे group को बोलेंगे, चुकि इस group ने क्या क्या है, देने का काम क्या है, तो ऐसे group को बोलेंगे, electron donating group, ध्यान दे, हम group का effect देख रहे हैं, on carbon, तो अगर group electron दे रहा है कारवन को, तो donating group, इसलिए short form इसको बोलें होगे, EDG, electron donating group, similarly इसका दूसरा नाम हो सकता है, electron releasing group, क्योंकि ये release कर रहा है, तो electron releasing group और short form में इसको बोलेंगे, ERG, ओके, इसका एक और नाम हो सकता है, plus M, plus sun यहाँ पर क्या represent कर रहा है, donor है ये, right, rich person है, donor है ये, क्योंकि डोनेट कर रहा है, या plusar मतलब resonance, तो इसका बहु हो सकता है, electron donating group, electron releasing group, plus M group, plus R group, okay, now दूसरा case क्या हो सकता है, तो दूसरा case यह हो सकता है, कि जो carbon पे functional group लगा हुआ है, वो carbon के electron को अपनी तरफ खीच ले, group electron को अपनी तरफ खीच ले, तो इस group का क्या effect हुआ? खीच रहा है, करज ले रहा है, तो इसको क्या बोलेंगे, accepting group, क E, A, G, short form, या फिर यह क्या कर रहा है, electron को withdraw कर रहा है, खीच रहा है, तो short form में क्या बोलेंगे, E, W, G, electron withdrawing group, बाकी और क्या नाम हो सकता है, तो minus M group, minus यहाँ पर क्या represent कर रहा है, क्योंकि इसने करद ले लिए, अपनी तरफ खीच रहा है electron को, तो इसलिए यह minus M, बाकी और को इसका relation नहीं है, या minus R group भी बोल सकते हैं, तो पहले तो यह बात clear होगी, कि carbon पे जो भी functional group लगे होंगे, या तो वो carbon को electron देंगे, तो donating group, और carbon से electron अपनी तरफ खीचेंगे, तो accepting group, ओके, now, सबसे important question की sir, हम कैसे पैचानेंगे, कि वो group plus M होगा, या minus M, तो वो बहुत ही simple ह रफी सर के trick से, trick रफी सर का क्या कह रहा है, कि भाई, जो भी functional group, बेंजीन रिंग से attach है, उसके पहले element को देखना है, ध्यान दे, बेंजीन रिंग से, जो भी functional group attach है, उसका सबसे पहला element को देखना है, अगर उस element पे at least one loan pair है, तो यह ऐसे group plus M हो जाएंगे, क्यों, क्योंकि loan pair, single double से यह resonance होगा, right, आपको मालूम ही है, तो आप दियान से देखो, तो क्या कर रहा है group, बेंजीन में electron को भेज रहा है, electron density, बेंजीन में increase हो रही है, तो ऐसे सारे group क्या हो जाएंगे, plus M या plus R group, for example, एक दो example समझा देता हूँ, जैसे देखो, यह आपका हो गया बेंज इस पे मैंने लगा दिया OH, तो बेंजीन रिंग से जो पहला element functional group का है, वो oxygen है, और इसके पास यह उनों low on pair है, तो यह क्या हो जाएगा, अपने आप plus M group हो जाएगा, क्यों, क्योंकि low on pair है, तो resonance कैसे होगा, आपको मालूम ही है, इस type से resonance हो जाएंगे, right, similarly, अगर कोई double bonded carbon ध्यान दे, double bonded carbon से कोई group attached है, कोई functional group, और again उसके पास, जो पहला element है, जो carbon से attached है, double bonded carbon से, उस group यह उस element के पास अगर loan पे रहे, तो फिर से यह कौन सा हो जाएगा, plus M या plus R group, तो क्यों, क्योंकि यह भी wire resonance साब का क्या करने वाला है, electron देने वाला है, donating, similarly, आप कैसे पहचान है, कि minus M group होगा, तो again, benzene rig से, जो भी functional group attached है, उसमें पहली चीज़ तो क्या होना चाहिए, double bond होना चाहिए, और जो double bonded atom है, उसमें, जो benzene rig से नहीं attached है, that means, outside वाला, उसकी electron negativity, EN मतलब electron negativity, उसकी electron negativity, जो attached element है, benzene rig से, उससे ज्यादा होना चाहिए, तो ऐसे case में, electron का moment क्या benzene rig से बाहर की तरफ जाएंगे, इसलिए, ऐसे group को क्या हो लेंगे, minus M, या minus R, क्योंकि electron को accept या withdraw कर रहे है, इसकी वज़ाद से electron density benzene rig में क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, similarly, double bonded carbon से, अगर कोई आपका group attached है, जिसमें pi bond है, और y जादा, इधर वाला element, जादा electron negative है, तो ये group भी electron को अपनी तरफ खीचेंगे, क्योंकि इसका moment इस type से होगा, तो ये भी क्या हो जाएंगे, minus M group, तो I hope clear हो गया होगा, कि benzene ring पे या double bonded carbon पे जो functional group attached है, अगर उसके पास direct loan पे रहे, तो plus M और pi bond बना हुआ है, and with the condition, कि वो जो pi bonded element है, उसमें y जादा electron negative है, तो minus M होगा, y in the sense, जो double bonded carbon से attached नहीं है, क्योंकि double bonded carbon से attached को नहीं है, यहाँ पे X, यहाँ पे X, चलिए, अब हम उस tricks को apply करके देखते हैं, और पहचानते हैं, कि जो group लगे वह हैं, वो plus M होंगे, या minus M, तो देखिए, identification of plus M या minus M, तो जैसे, यह point number one half का, क्या है, कि यह phenol बोलते हैं, right, तो वो तो हम देख लेंगे, कि name क्या रहेगा, तो यहाँ पे ध्यान से देखो, तो benzene ring पे यह group attach है, और इसके पास क्या है, loan pair है, trick upon याद करो, कि अगर benzene ring पे कोई functional group attach है, और जो benzene ring वाले carbon उससे direct attach होना चाहिए, वो group, और उसके पास अगर loan pair है, तो यह कैसा so करेगा, तो यह plus m so कर जाएगा, right, इसका क्या हो जाएगा, plus m effect, यहीं पर ध्यान से देखो, अगर यह चीज़े ऐसे होती, तो फिर plus m effect नहीं बोलते है, मालों यहाँ पे आपका OH होता, तो यहाँ पे भी loan pair है, लेकिन loan pair single single, चुकि resonance की condition ही नहीं बन रही है, सबसे पहले चीज़ की रजो की condition बनने चाहिए, जो 5 point हम आपको दिये थे, वो apply होगा, तभी plus m या minus m की बात करेंगे, तो इसलिए हम बोल रहे हैं कि benzene rig से direct attach होना चाहिए, वो functional group, तब जाकर क्या plus m या minus m की बात कर पाऊगे, क्योंकि resonance की condition बन जाएगे, तो इस में इस group का कोई plus m या minus m नहीं ह होगा, okay, no plus m या minus m, similarly यहाँ पर, तो ध्यान से देखो, कभी भी वो लोन पर आपको ड्रॉ करकर नहीं देगा, you know nitrogen ने तीन बन बनाए, लोन पर है, ये benzene से direct attach है, ये nitrogen, इसके पास lone pair है, तो कौन सा effect हो जाएगा, plus m, similarly इस वाले को देखो, तो oxygen के पास, you know, lone pair है, benzene rig के से direct attach है, lone pair है, तो कौन सा effect हो जाएगा, plus m, यहाँ पर आप ध्यान से देखो, double bonded carbon है, right, double bonded carbon है, nitrogen के पास lone pair है, right, और resonance की condition हो रही है, lone pair, single double, इसलिए कौन सा effect हो जाएगा, इस group का NH2 का, plus m, I hope clear होगा, next आते है, यहाँ पर ध्यान से देखो, benzene ring से जो group आपका attach है, जो functional group attach है तो उसमें क्या double bond है, देखो, और oxygen is more electron negative than carbon, तो इसलिए क्या होगा, electron का moment, इस direction में होगा, resonance की condition बन रही है, इसलिए कौन सा group हो जाएगा, minus m, electron withdrawing group, similarly, next वाले में, फिर से वही same, जेतने भी, we can say, कि benzene ring से, जेतने भी, carbonil carbon, C double bond हो वाले attach होंगे, always minus m, so करेंगे, क्यों, क्य उससे ज्यादा मतलब नहीं, तो इस group का भी कैसा effect हो जाएगा, minus m effect हो जाएगा, यहाँ पे आप ध्यान से देखो, carbon nitrogen के बीच, pi bond आ गिया है, और nitrogen is more electron negative, तो आप देख सकतो, यह जो group है पहले, आपका वो ring के carbon से directly attach है, और electron negativity n की जादा है, तो यह electron का movement क्या हो जाएगा, ब engine ring से, जो c double bond हो attach होगा, तो वो always minus m होगा, right, white trick का point है, या फिर c triple bond ano, तो वो भी minus m होगे, यहाँ पे, तो again आपको ऐसे नहीं समझ मैंगा, इसको थोड़ा सा, ano2 को draw कर लो, तो आपको समझ मैं आ जाएगा, right, तो आप दियान से देखो, double, single, double, resonance की condition बन रही है, और कैसा हो है, nitrogen से, तो इसलिए कैसा हो जागा यह, minus m, अब यहाँ पे, यह नहीं कि कुछ बच्चे ऐसे रट लेते हैं, कि सर ने बोला था, ring से जो भी functional group attach होगा, उसके पास lone pair होगा, तो वो plus m show करेगा, तो आप ऐसा नहीं कि इसको plus m लिख देंगे, गलत हो जाएगा, reason, क्योंकि य यहाँ पे no effect, right, plus m या minus m बात नहीं कर सकते, यहाँ पे भी आप द्यान से देखो, कि यह मत रट लेना, कि सर ने बोला था, ring से कोई functional group attach होगा, double bond होगा, तो minus m show कर जागा, ऐसा नहीं है, क्यों, क्योंकि double, single, single, resonance की condition ही नहीं है, तो no minus m, minus m, नहीं होगा, next वाले में द्यान से देखो, तो यह double, single, again, इसको अगर open करके लिखोगे, तो आपको फिर idea लग जाएगा, तो double, single, double, resonance की condition बन रही है, और यह जो group है, उसमें pi bond है, और oxygen more electron negative है, तो electron को अपनी तरफ खिचेंगे, तो क्या होगा, minus m, right, similarly, यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखो, तो lone pair, single, single, यहाँ पे resonance नहीं हो रहा है, तो इस group का आप plus m या minus m नहीं कह सकते, right, क्यों, क्योंकि resonance नहीं हो रहा है, यहाँ पे oxygen के पास negative 4, negative single double, right, तो अभी सिवात है, यह क्या हो जागा, plus m, क्यों, क्योंकि electron donating group हो गया, और यहाँ पे resonance की condition हो रही है, यहाँ पे भी इसके पास एक lone pair होगा, right, तो benzening से जो element attach है, उसके पास lone pair है, और resonance हो रहा है, तो plus m, यहाँ पे, you know, c triple bond n होंगे, right, और double, single double, resonance की condition बन रही है, और यह x double bond y type का हो गया, जहाँ y more electron negative है, तो यह अपनी तरफ electron को खीचेंगे, तो क्या हो जागा, minus m, तो I hope, यह concept आपको समझ में आ गया होग होगा, right, जितने भी benzening से कोई group attach है, उसके पास lone pair है, तो वो plus m सो करेंगे, condition is resonance होना चाहिए, वैसे ही, benzening से जितने भी c double bond हो, benzening से जितने भी c double bond हो attach है, तो वो आपका electron को खीचेंगा, तो वो minus m होगा, right, चली, अब हम बात करते हैं, plus m और minus m का analysis की, right, और बहुत important है, यही concept का आपको समझना है, तो एक मैंने plus m वाला लिया, क्यों, क्योंकि बैंजी रिंग से यह group attach है, और इसके पास lone pair है, right, और resonance की condition आपकी बन रही है, तो यह कैसे group है, आपके plus m, तो इसका मैंने resonating structure draw कर लिय पहली से, right, आपको कैसे draw करना है, यह already video lecture ने बता रखा हूं, तो मैं यहाँ पे क्या समझाना चाहरा हूं, कि ध्यान से देखो, बस, दो मिनिट मैं आपका लोंगा, यह चीज़ आपको समझ में आ गई, तो पूरी organic आपको मजा आएगा, कि अगर मैं in general ले रहा हूं, यह कि NH2 के case में होगा, कोई भी plus M group होगा, तो वो कर क्या रहा है, simple सी बत कि वो कर क्या रहा है, जितने भी plus M group होंगे, वो सब के सब क्या कर रहे हैं, ध्यान से देखो, या तो आपका ortho position पे negative charge ले क्या रहा है, या फिर para position पे, now ortho para कैसे पहचानेंगे, तो वो भी very simple है, कि benzene ring पे जो भी group attach होंगे, उस group के adjacent वाले carbon, right, benzene ring पे जो भी group attach है, उसके adjacent वाले carbon को ortho बोलेंगे, उसके बाद वाले carbon को meta बोलते हैं, इसको बोलते हैं, meta, okay, और last वाले को, जो exactly उसके opposite में होते हैं, उसको बोलते हैं, para, तो पहले ये चीज़ के लिए और चाहिए, benzene ring पे जो भी group attach है, उसके respect में बात होती है, उस group के दो adjacent वाले carbon, either side, ortho कहलाते हैं, और either side, उसके बाद वाले carbon, meta, और जो exactly opposite होते हैं, वो para कहलाते हैं, तो आप ध्यान से देख सकते हो, कि मैंने जो analysis word लिखा है, वो ये, कि जितने भी पलस्यम group है, वो benzene ring में electron कहां कहां पे लिखाए गा, that means benzene ring में electron density क्या हो रही है, बर रही है, तो जितने भी पलस्यम group है, वो benzene ring में electron density को increase कराएंगे, इसलिए जब हम इसके application की बात करेंगे, elektrofile जब attack करने आएगा, पलस charge कहां पे अटेक करेंगा, simple सी वात है, जहां पे minus होंगे, इसलिए कहां पे attack करेंगा वो, ortho या पेड़ा पे, similarly, अगर कोई minus M group attach है, कैसे minus M group है यह, benzene ring से functional group attach है, resonance की condition हो रही है, right, x double bond y है, तो यह minus M group हो गया आपका, तो minus M group का मैंने पूरा resonating structure एक ड्रॉ किया है, एक बार आप भी खुश से ड्रॉ कर लें और फिर इस condition को ध्यान रखें, इस point को ध्यान रखें, क्या हो या पैरा पोजिशन पे, फिर से आपका जो positive charge है, वो ortho या पैरा पैरा है, that means, इस case में क्या हो रहा है, benzene ring से electron खीच रहा है, that means, benzene ring में electron density कम हो रही है, पहली तो यह बात होगे, तो जेतने भी minus M group है, वो electron density को decrease करते हैं, benzene की, next point, कि आपका positive charge है रहा है, कहां पे, again, ortho य affected है, okay, इसलिए अब इस पे attack कौन करेगा, तो खुद यह क्या हो गया, plus हो चुका है, तो अब इस बात इस पे कौन attack करेगा, minus मतलब इस पे nickelophile attack करेगे, तो कभी भी nickelophile आएगा, तो इसमें किस position पाएंगे, ortho या पैरा पे, जो हम aromatic substitution की बात करेंगे, तो, okay, तो final point क्या होंगे, वो electron को negative charge को ortho या पैरा position पे लेके आएंगे, meta position unaffected है, वैसे ही, जितने भी minus group होंगे, वो positive charge ortho या पैरा पे लेके आएंगे, meta position unaffected है, इसलिए हम बोलेंगे, कभी भी meta position पे अगर मैं कोई group लगा दिया, जैसे ये group लगा हुआ, उसके बाद एक और group मैंने अगर meta पे लगाया, तो उसका कोई effect नहीं होगा, that means resonance effect उसका नहीं होगा, meta position not participating resonance, I hope क्लियर होगा, जैसे कहने का क्या मतलब है, कि suppose करो, कि मैंने ये लिया, right, यहाँ पे OH, और यहाँ पे मैंने लगा दिया, C triple bonding, तो अगर मैं इसके लिए बात कर रहा हूँ, तो इसके respect में ये कह है, meta position पे, ये कहां पे होगा, meta position पे, तो इस group का कोई effect नहीं होगा, that means, वो इस group के electron को कुछ नहीं कर पाएंगे, क्यों, क्योंकि इसके विए से यहाँ पे आगा electron, उसका electron कहां पे आजागा, यहाँ पे, bypass होगा एक तरीके से, यहाँ पे electron आया नहीं कि वो resonance इसको करा क्यों, क्योंकि देख सकतो हो, यहाँ से जब resonance होगा, तो यहाँ पे negative आएगा, right, आप देख सकतो हो, और फिर, पैरा पे आते, यहाँ पे आया है नहीं, यहाँ पे आया नहीं, तो यह resonance कराए नहीं पाएगा, तो यह group का, mesomeric effect फिर नहीं हो पाएगा, हेलो बच्चो, कैसे हो, आज हम लोग बात करेंगे, पर्मानेंट effect में, last effect, that is hyperconjugation के बारे में, तो देखो, hyperconjugation को, प्यार से लोग, बेकर नाथन effect भी बोलते हैं, hyperconjugation को, बेकर नाथन effect के नाम से बुलाएंगे, no bond resonance भी बोल सकते हैं, या फिर sigma pi effect, तो hyperconjugation के चार नेम होगे, hyperconjugation, बेकर नाथन effect, no bond resonance, sigma pi effect, सब एक ही बात है, ओके, ये तो हो गया किताब का ग्यान, hyperconjugation को, मैं प्यार से क्या बोलाता हूँ, hyperconjugation को, मैं प्यार से बोलूँगा, high crush, देखो, उस सज्जन को देखो, crush क नाम आते ही, जाग गए, बेटा थोड़ा परलो, तो लोगों के crush बन जाओगे, नहीं परलोगे तो, समझ रहो ना, crush तो जाओगे, समझ गया होगे, तो देखो, देखो, ये चीजे जो मैं जोर रहा हूँ, ये proper feeling दिलाने के लिए, ओके, हावा में बातें नहीं होनी चाहि एकदम conceptual बाते हो रही है, कि मैं क्यों इसको hyperconjugation को high crush बोल रहा हूँ, ताकि इस chapter की, इस concept की आपको feeling आ जाए, कैसे द्यान से देखो, crush का यहाँ पर relate करने का मतलब क्या है, कि जिस carbon पर positive charge होगा, जिस carbon पर free radical होगा, या जिस carbon पर double bond होगे, त्यान से देखो, जो carbon double bond बना रखा होगा, या जिस carbon पर positive charge होगे, या जिस carbon पर free radical होगा, ये crush वाला बंदा हो गया, कौन होगे, crush वाले बंदे, और इससे जो attach होगे, वो उनके crush होगे, तो trick का point क्या है, कि जिस carbon पर double bond, या plus charge, या free radical होगा, वो crush वाला बंदा होगा, उससे जो carbon attach होगे, वो उसकी crush होगी, और उसका नाम, उस crush का नाम उसने प्यार से क्या रखा है, alpha carbon, क्या रखा है, alpha carbon, क्या होने चाहिए, single होनी चाहिए कि नहीं, single का यहाँ पर क्या मतलब है, sp3 hydrogen, तो पहला point that is very very important, कि alpha carbon should be sp3 hydrogen, that means वो single होनी चाहिए, ओके, और जो crush की friend है, crush की जो friend है, उसका नाम उसने प्यार से क्या रखा है, alpha hydrogen, आप सोचो, day to day life में क्या होता है, जैसे ध्यान से देखो, यह जो carbon है आपका है, इस पे आइदर plus charge होगा, या फिर single electron होगे, free electron, तो यह जो बंदा होगा है, crush वाला बंदा होगा, यह जो carbon होगा है, जो इससे directly connected है, यह उसकी crush होगई, यह भी carbon उसका crush होगई, यह carbon भी उसके crush होगई, अब practically feel करो, right, अब यह crush होगई, तो यह बंदा से ज़्यादा क्या होना चाहिए, friend होना चाहिए, क्यों, क्योंकि अपनी बार direct इसको बोलेगा, नहीं, friend के थुरू बोलवाएगा, तो जितने ज़्यादा friend होंगे, उतना easily इसका काम बनेगा कि नहीं, क्यों, क्योंकि यह friend नहीं बोलेगा, यह नहीं बोलेगा, यह नहीं बॉन्ड होंगे जिस करण पर कार्वकाटाइन होगा एंड फ्री रेडिकल भस यही तीन जगापे होंगे जिस और पर यह होंगे वो करश वालबंदा हो गया उससे जो करवन अटेच होगा वह उसकी करश होगे उसका नाम उसे प्यार से रख यहाँ और वह सिंगल होनी चाहिए राइट सिम्पल सी बात है और उसके पास जो हाइडोजन है जो उसकी फ्रेंड है करश की फ्रेंड उसका नाम से प्यार से रखा तो यहां से मैं कह सकता हूँ कि जतना जादा अलफा है डिजन होगा डेट मेंस करश के जतना जादा होंगे stability that means इस बंदेगा काम उतना इजी बनेगा stability increase होगी that means number of alpha h अगर कहीं पर number of alpha h अगर increase हो रहा है तो we can say stability क्या हो जाएगा increase हो जाएगा क्लिए पॉइंट similarly यहां पर आप जहां से देखो कि यह double bonded carbon है तो यह crush वाला बंदा हो गया राइट यह वह करवान है जो इससे attach है यह crush हो गई और यह उसके crush के friend हो राइट तो यहां पर अगर मैं count करूँ इस वाले case में तो द्यान से देखो यह भी crush जो कार्वोकर्टाइन फिरेडिकल या इलकिन से direct carbon attach होंगे वो सब crush हो जाएंगे तो यह भी crush है यह भी direct attach है क्योंकि direct bonding से connected है तो यहां पर तीन crush है और तीन crush के तीन तीन friend है तो total केतने alpha h हो गए यहां पर 9 alpha h similarly इस case में देखें तो यह double bonded carbon यह crush वाला बंदा और यह सब direct connected है राइट तो यह सब उनकी crush हो गई चार crush और हर crush के पास तीन-तीन friend तो यहां पर कितने alpha h है यहां पर आपके पास 12 alpha है हो गया इससे जो direct connected है यह क्या हो गया आपका alpha carbon वो crush हो गए उसके पास 3 hydrogen है तो यहां पर alpha h कितने हो जाएंगे 3 ध्यान दे कि इधर यह भी करवन अटेस्क है crush वाले बंदे से यह करवन या फिर यह crush वाले बंदे से यह वी करवन तो यह crush नहीं हो सकती क्यों नहीं हो सकती बोलो क्योंकि यह single नहीं है राइट को क्योंकि sp3 hydrogen हो जाए तो आई हो प्रॉपर फिल आ गया होगा ना वह हम बात करते हैं इसके application की चलिए अब हम बात करते हैं application की तो यहां पर मैंने तीन प्रॉब्लम लिया है यहां से देखो इस कारवन पर करस्ष बंद होंगे तो करश अले बंदे से एक ही कारवन यहां पर अटयाच है don two two करश यहां पर इसके पास और इसके पास तीन थिन वह राइट तो आप द्हां से देखो यहां पर अलफा एडुजन, S-P-3-S-N-E, 3 अलफा हेच है, यहाँ पे 3 और 3, 6 अलफा हेच है, यहाँ पे 3, 3-6 और 3, 9 अलफा हेच है, अभी बता है, जतना ज्यादा अलफा हेच, जतना ज्यादा ज्यादा, जो crush के friend होगे, उतना ज्यादा stability, राइट, तो इसलिए stability का order अगर पूछ कर देता अगर, राइट, प्लस की जगा, फिरेडिकल कर देता, तो उसका भी क्या था, same order होता, तो कार्व कटाइन की stability चेक करना हो, या फिरेडिकल का, या हाईपर कंजूगरशन तो आपको देखना कितना ज्यादा अलफा हेच है, जतना ज्यादा अलफा हेच, उतना ज्य दूसरा जो प्रॉबला हमने लिया है, वो इलकीन की stability पुछा जाएगा, इस question में पुछा जाएगा क्या, कि इलकीन की stability बताओ, कौन इलकीन सबसाद अस्टेबल है, तो similarly, ये तो जो double bonded carbon है, ये तो crush वाले बंद हो गए, और इससे कोई carbon नहीं, that means इसका कोई crush नहीं है, ये मुवाया से दूर है, अब यहाँ पर देखो, ये crush वाले बंद हो गए, इससे ये carbon attach है, और single है, तो ये crush हो गई उसकी right, तीन hydrogen, तो यहाँ पर तीन alpha है, similarly, ये crush वाले बंद हो गए, double bonded carbon, इससे इधर भी इसके connected है, single है, ये भी उसकी crush है, और ये भी उसकी crush है, तीन तीन, छे alpha hydrogen, जतना ज्यादा alpha hydrogen, उतना ज्यादा alkene के stability, इसलिए इस case में भी order क्या होगा, third सबसे ज्यादा stable, फिर second, फिर first, जतना ज्यादा alpha hydrogen, उतना ज्यादा alkene stable होगा, अगर कहीं पर alpha hydrogen same हो जाता है, तो फिर आप कैसे check करेंगे, alkene के stability, cis trans, trans is more stable than cis, जो geometrical isomal का part है, similarly, एक औ और problem ली हमने, बेंजीन के case में भी, और यहाँ पर बच्चे गलती करते हैं, तो थोड़ा ध्यान से देखना, कि यहाँ पर यह double bonded carbon है, इससे यह carbon attach है, यह alpha carbon होगा, क्यों क्योंकि single है, sp3 addition है, तो तीन hydrogen है, तो यहाँ पर तीन alpha है हुए, ध्यान दे, यहाँ पर यह double bonded carbon है, यह crush होई, क्योंकि उसके बाद यह दूसरी connected है, तो यह नहीं है, double bonded carbon से जो direct connected होगे, जो direct connected होगे, वो crush होगे, और यहाँ पर दो ही hydrogen है, तो यहाँ पर दो alpha hydrogen है, similarly, यह वाले हो गए, लेकिन इसके पास एक ही है, यह सबसे मतलब नहीं है, crush जो है, उस पर कितना hydrogen है, तो एक ही है, इनके पास, और यहाँ पर कोई भी नहीं है, 0 alpha H है, इसलिए इस case में अगर बात क्या जाए, कि इसमें क्या पुछा जा सकता है, कि किसमें benzene में ज्यादा से ज्यादा electron होगा, electron density किसमें ज्यादा होगा, तो सबसे ज्यादा 1 में होगा, फिर आपका 2 में होगा, फिर 3 में होगा, फिर 4 में होगा, तो यह जो हमने बात क्या है, एस्टेवलीटी ओर, किसके स्टेवलीटी, कार्वकाटाइन की या फिरेडिकल की, यह जो हमने बात क्या है, यह वाले क्या है, एलकीन के स्टेवलीटी, राइट, एलकीन के स्टेवलीटी के ओर, और यह जो हमने ब चलिए अब जाते जाते एक ज्ञान की बात और that is very important कि आप कैसे hyperconjugative structure को draw करेंगे तो very simple जिस कारवन पे plus से right यह आपका हो गया crush वाला बंदा इसके बगल में जो कारवन है वो उसकी crush हो गई और single bonded है तो यहां पे hyperconjugation होगा तो करना क्या आपको यह मैं किसी एक को करके बता करा हूं double headed arrow से दिखाना और यह वाला जो bond है इसको गायब कर देना तो देखो इसको break कर देंगे तो क्या होगा बाकी चीज जैसे वैसे रहने दो इधर कैसे रहने दिया इसको मैंने ऐसे रहने दिया उसके बाद यह वाला bond पुड़ा break होकर कि यहां पर क्या जाएगा एक bond और CH2 उसके साथ क्या हुआ तो वो जो फेरेंट थी वो अब हवा में लटक गई राइट अलब हेच पे पलस आगर क्या ऐसे तो इसलिए इसको बोलते है no bond resonance क्योंकि यहां पे कोई bond नहीं दिख रहा है फिर भी हेच पलस वहाँ पे है राइट तो no bond resonance baker नाथन इफेक्ट यह scientist के नहीं में जिन्होंने यह बता है था तो आपको hyperconjugative structure draw करना होगा तो ऐसा करना है तो यहां से यहां तक के process में हो क्या रहा है ध्यान से देखो यह जो plus charge है वो एक बार हेच इस हेच को मिल रहा है एक बार इस हेच को एक बार इस हेच को तो वही चीज में बता है था कि यह burden था रहा है तो जतने लोग इसको share करेंगे जतने लोगों में यह distribute होगा उतना ज्यादा stability बरेगा वही point तो यहां पर लग रहा है simple दूसरा point that is very important कि अगर इस type के question आ जाए तो यहां पर गलती होने के chances है लेकिन ध्यान से देखो यहां पर अगर आप ध्यान से देख होगे इस case में अगर देखेंगे तो यह double bonded carbon है तो यह crush हो गई यहां पर तीन alpha होंगे क्यों क्योंकि carbon 4 बनाएगा एक ही बन बनाया था तो 3H और यहां पर 2H तो यहां पर कितने होगे total 5 alpha है यहां पर 5 है और यहां पर कितने है 4 है तो अब लोगों क्या लगेगा कि यह ज्य होतना ज्यादा अलफा है होतना ज्यादा stability है बट यहां पर थोड़ा सा careful है ना और समझे ना है कि हो क्या रहा है देखो ध्यान से देखो तो यहां पर रिंग में double bond आने को जासे एंगल कितना है 60 डिग्री जबकि SP2 hybridization की वज़ए से कितना एंगल होना चाहिए 120 डिग्री एंगल केतना में रहा है 60 डिग्री और यहां पर दो-दो करवन ऐसे है जो effect हो रहे है इस से इस problem को दो-दो करवन फिल कर रहे है कि एंगल 120 होना चाहिए था लेकिन मिला केतना 60 जबकि यहां पर स्रीफ और स्रीफ एक करवन इस चीज़ को फिल कर रहा है यह दो करवन exception step के ध्यान रखना है कि रिंग के case में ही मैंली लगे गई है कि अगर ऐसा चीज़ आ रहा है तो देखना है कि कितने लोग इससे effect हो रहे हैं कितने carbon angle strain feel कर रहा है ओके तीसरा point that is very very important question को घुमा करके कैसे पूछा जाता है कि heat of hydrogenation का order बता हो alkene की stability ना पूछ करके heat of hydrogenation को देगा तो इसको उसी से मैंने करने कर दिया कि कभी भी heat of hydrogenation पूछे तो आप stability of alkene निकाल लो और उसका क्या कर दोगे उस order का उल्टा कर दोगे तापको heat of hydrogenation आगा वैसे ही इस compound की भी reaction अपने किस से करा दिया? H2 से तो यह pi bond breaker करके क्या आ जाएंगे? H2 आ जाएंगे मुतलब alkene में convert हो गया तो दोनों ही case में आप देख सकते हो कि यह दोनों ही case में आपका जो product है वो same है that is butane तो इसलिए product यहाँ पे जो हमने बनाया है यह मालो मेरा product है तो यह same है दोनों ही case में बट दोनों की stability क्या है? अलग-अलग है, right? दोनों की stability कैसे अलग है? तो यहाँ पे आपके पास कितना alpha है हो जाने है दियान से देखो तो यह double bounded वाला करवान, crush वाला बंदा तो यहाँ पे दो ही alpha है है जबकि यहाँ पे दियान से देखो तो 6 alpha है तो यह ज़्यादा stable हो गया है, अगर कोई चीज ज़्यादा stable है तो उसके energy, उसका stress क्या हो जागा? कम, तो दो काई position कहां पे बनाएंगे? कम, क्योंकि इधर energy लिया y axis पे हमने, तो दो आपका क्या रहाएगा? और इजिन से कम distance पे रहाएगा, क्यों? क्योंकि इसके energy कम है, और one वाला, कम stable है, energy ज़्यादा, तो इसलिए उसको उपर बनाया है, और always जो heat of atomation है, वो reactant और product के बीच का energy gap है वो, तो इसलिए आप देख सकतो कि energy gap किसका कम हो रहा है? यह जो two वाला है, right? क्योंकि यह बस इतना ही gap है, जबकि one वाले में, यह gap है, तो इसलिए क्या हो गया? stability का ultra हो गया, तो कभी भी आपको heat of hydrogen पूछे, तो आप क्या कर देंगे? एलकीन के stability निकाल करके उसका ultra order कर देंगे, और proper feeling देंगे लाने के लिए कि यह ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि यहां से जतना कम potential energy या energy उतना ज़्यादा stability और वो उतना नीचे होगा, इसलिए यह gap उतना कम होगा, तो stability ज़्यादा हो गया, तो यह जो heat of hydrogenation है, यह जो gap है, that heat of hydrogenation वो क्या हो गया, कम हो गया, जिसलिए inversely चलेंगे, तो इस पर बेस आपको यही सब question पुछे आ सकते हैं, कार्व कटान के stability, alpha है से जाएंगे, फिरी रेडिकल के stability, alpha है से जाएंगे, एलकीन के stability, alpha है से जाएंगे, और heat of hydrogenation तो भी alpha है से जाएंगे, लेकिन ultra करेंगे उ मतलब उतना ज्यादा heat of hydrogenation होगा, तो चलिए आज हम start करते हैं अपने अमीर गरी वाले trick से, वो क्या है, ध्यान से देखो, कि यह trick के पीछे logic क्या है, कि इस पर बेस बहुत सारे question पूछ जाते हैं, और you can say कि organic chemistry में यह concept आपको reaction में भी use होंगे, acidic basic order निकानना होगा, तो भी stability order निकानना होगा, तो भी, तीन जगाओ पे सबसे ज़ादा यह use होंगे, right, तो उसी को मैंने अपने simple tricks में लिया है, देखो, tricks का point क्या है, उसको पहले समझे ले, क्योंकि रफी सर को concept पाहिजे, right, कैसे समझो, ध्यान से देखो, carbo cation, free radical, basic order, या फिर equilibrium constant, base का, kb, b for base, और के equilibrium constant, right, तो यह सब के सब को मैंने क्या माना है, कि यह bigger है, कैसे connect के ध्यान से देखो, b for basic, b for bigger, poor इसको क्यों बोला, carbo cation, electron deficient है, electron की कमी है, मतलब गरीब है, free radical, अभी भी octate पुरा नहीं वा, साथ ही electron है total, तो यह poor होगे, b for bigger, b for bigger, तो इन सब को हमने क्या माना है, कि यह poor person है, अब तुम खुदी सोचो, तुमारा mind एक कदम आगे चला गया होगा, कैसे, कि अगर यह poor person है, तो भी सी बात है, इसको कौन help करेगा, जो donor होंगे, donor कौन है, plus M group, plus I group, right, आपको पहली बता रखाऊं कि हमारे पास electron donating group, पहले video lecture में में बता रखाऊं, electron donating group कौन हो जाएं show करेंगे या plus I, वो सब क्या electron donating group है, that means वो लोग Amir है, तो Amir गरीब को help करेगा, और vice versa बोल सकते हैं, गरीब Amir से help लेगा, बस इसी पर मैंने पूरी organic chemistry को आपका complete किया है, तो यह पूरे पूर होगे, तो अब इसी बात है, इसको कौन support करेंगे पहले, rich person, rich person में सबसे पहल donor वाले plus, इसलिए plus लगाया, plus मतलब जो donor है, donate कर रहा है, तो सबसे ज़्यादा stabilize, या सबसे ज़्यादा जो इसको help करेगा, वो पलस है, right, क्योंकि resonance है, उसके बाद hyperconjugation, उसके बाद plus I, यहाँ पे N मतलब कोई group ही नहीं लगाया, मोमाया से दूर वाले, कोई group नहीं लगा है, right, now the question is किसार हमें कैसे पता लगेगा, तो very simple, MHI, आपको याद रखना है, MHI is code word for Maharashtra, Maharashtra इंडिया में है, that's it, that means, सबसे ज़्यादा strong effect, mesomeric होगा, then hyperconjugation होगे, then inductive होगा, now similarly, जैसे carvenine का, अगोर आपको stability पूछे, acidic का order पूछे, या फिर equilibrium constant of acid का order पूछे, ये तीनों में से को भी पूछे ले, carvenine, acidic और K, तो देहां से देखो, carvenine, मतलब electron rich है, तो इसलिए मैं उसको क्या वो रहा हूँ, rich, अपने आप उससे connect कर दिया, या फिर acidic, A for acidic, A for amir, K, A for amir, त करज लेने वाले, तो इसलिए, सबसे पहले कौन stabilize करेगा, इसको minus M group सबसे पहले stabilize करेगा, फिर minus I, फिर neutral, मोमाया से दूर वाले, फिर ये approach करेंगे, लेकिन, कम approach करेंगे, plus I, hyperconjugational, सबसे ज़्यादा approach कौन करेगा आपका, plus M, और इस चीज़ को मैंने यहाँ पे clear भी किया आपको, जो already video lecture में है, आप उसको देख सकते हैं, कि हम कैसे पैचानेंगे, कौन plus M है, कौन minus हम है, वो भी मेरे simple trick से, तो minus लगाने का उतलब है, कि वो क्या कर रहा है, कर्ज ले रहा है, electron को withdraw कर रहा है, तो यह electron withdrawing group होते हैं, तो obviously बात है, अगर यह खुद क्या होगे, poor तो stability बढ़ेगा, अगर मान लो कि यह भी reach हैं, और यह reach वाले चलेगे, तो क्या होगा, stability नहीं होगी, right, कोई आदमी और रेड़ी अमीर है, तो अमीर से फिलेने नहीं जागा, right, उसकी बेज जाती हो जाएगी, तो कहने का मेरा देखो, simple से मतलब है, कि यह चीज़े मैं connect क क्योंकि यह चीज़ा आप फिर कभी भूलोगे नहीं, right, तो very simple, poor अमीर के पास, अमीर गरीब के पास, simple, right, एक और point है, कि जो आपका kb है, equilibrium constant of base, वो जतना जादा होगा, pkb उतना कम होगा, तलब यह दोनों inverse में चलेंगे, तो कभी-कभी आपको kb का और पूछ करके, pkb का पूछ देता है, तो ध्यान रहे, आप पहले basic का निकाल लें और उसका उल्टा कर दें, वैसे ही, अगर ka का पूछा तो फिर तो वही order रहेगा, यही वाला, लेकिन अगर pk पूछा, तो आप इस order को निकाल लें, उसके बाद उल्टा कर दें, क्योंकि यह दोनों inversely चलत हैं, तो चलिए, हमने जो आपको ट्रिक्स दिया है, अमीर गरीव वाला, तो वो कहां-कहां अपलाई करने वाले हैं, पूरी organic chemistry में, तो आपका यूज होगा, वो ACD किया basic order निकालने में, जो कि इस वीडियो लेक्चर का important point है, आज मैं सिर्फ इसी को explain करूंगा, next वीडियो लेक्चर में, we will talk about carbo-kattain stability, carbo-anine stability, free radical के stability का order, उसके बारें बात करेंगे, कि क्यासे ये group effect करते हैं, और उसके next वीडियो लेक्चर में, third वीडियो लेक्चर में, आपको reaction, organic की जतनी reaction है, उसको रटना नहीं है, वो मेरे simple trick से होगा, और उसमें भी सबसे ज़्यादा यू और तो पर आएगा, या पैरा पर आएगा, कहां पर आएगा, वो भी हम इसमें देखने वाले हैं, तो आज हम स्टार्ट करेंगे, अपने acidic और basic के order को कैसे हम करेंगे, तो चलिए आज के लेक्चर में हम बात करेंगे, कि acidic order और basic order कैसे निकालेंगे हम, वाया application of mesomeric effect, तो द acid होंगे, तो देखो, हेच पलस डोनेट करने के बाद, निकानने के बाद, जो lift होगा, जो बचेगा, वो actually क्या बनेगा, एनायन बनेगा, इसलिए हम इसको अमीर बोले थे, क्योंकि negative charge आएगा, कौन से hydrogen को आपको अटाना है, तो वो hydrogen जो directly fluorine से attach हो, या oxygen से, या nitrogen से, वो hydrogen acidic hydrogen कर लाते हैं, या फिर SP carbon से भी अगर attach हो, terminal वाले, तो वो acidic hydrogen कर लाते हैं, right, ध्यान से देखो, always जो reaction proceed होती है, वो strong से weak की तरफ होती है, strong से weak acid अगर बन रहा है, तो यह reaction हो जाएगे, spontaneous होगा, लेकिन कहीं पर अगर आप यह देख पार हो, कि weak acid से strong acid बन रहा है, तो ऐसी reaction फिर नहीं होंगी, तो यह एक important point है, इसको थोड़ा ध्यान में रखना, use होता है, वैसे application में लोगा भी, always strong से weak बनेगा, weak से strong नहीं बनेगा, और acid का conjugate को क्या बोलते हैं, conjugate base, acid का conjugate base होता है, तो जैसे मैंने एक example लिया है, यह acetic acid है, तो इससे एक H+, मैं निकाल दोगा, यह ac oxygen से attach है, phone से right, तो इसका यह anion बना, right, तो इसका नाम क्या हो जागा, conjugate base, acid का conjugate base होता है, और आप कैसे पैचानेगे कि कौन acid है, कौन conjugate base है, तो simply acid में एक hydrogen ज्यादा होगा, तो यहां से यहां तक में difference क्या है, एक hydrogen का है, ज्यादा hydrogen वाले में acid लगेगा, कम hydrogen वाले में आपका conjugate word लग जागा, तो acid का conjugate base होता है, और acid H plus donor होता है, वो यहां से भी समझा रहा है, कि H plus इसे ने donate क्या, तो बचा जो anion, यह बचा, इसकी stability, यह जतना ज्यादा stable होगा, आप ही सोचो, यह जतना ज्यादा stable होगा, यह उतना आगे आने की खोशिश करेगा, right, तो that means H plus के जान basic में अगर हम बात करें, तो organic में base का मतलब यहां पर, generally 99% वो होते हैं, जो loan पर donate करें, यहां पर OH मानस से हम नहीं लेते हैं, right, जो loan पर donate करें, और loan पर donate करने के लिए, अभी से बात है, loan पर उसके पास क्या होना चाहिए, available होना चाहिए, resonance में वो नहीं जाना चाहिए, right, गुमना फिरना नहीं चाहिए, दूसरा, generally, वही पॉंड लिखा है, कि nitrogenous base के बारे में हम बात करेंगे, इस organic point में, और strong base से always, weak base की तरफ reaction, proceed हो जाएंगी, easily हो जाएंगी, spontaneous होंगी, but weak base से अगर strong base बन रहा है, तो ऐसी reaction फिर नहीं होंगी, non spontaneous होंगी, similarly, base में अगर 1H+, आप add कर देते हो, तो जो बनेगा उसका नाम हो जागा conjugate acid, क्योंकि इसमें एक hydrogen ज्यादा होगा, आप देख सकतो, तो base का conjugate acid होता है, acid का conjugate base होता है, दोनों को पैचानेंगे कैसे, तुमने पहले बोला, acid word उसी में लगाने, जिसमें ज्यादा hydrogen हो, तो उससे कम वाले में base word लग ज पता है इसमें, तो देखो, एक्जाम में आपको कैसे quickly करना, अगर अगर अब ध्यान से देखो, तो इतनी चीज सम में common है, यहां तक सम में common है, वो आपको देखके पता लग जाएगा, सब फिनोल है, तो इसलिए acid की बात क्या है, क्योंकि यह सब hydrogen, acid hydrogen है, इसके जाने से oxygen में minus आएगा, और जो resonance में जाएंगे, इस्टेबलाइज होंगे, तब हमें group का effect देखने, यहां कुछ group नहीं है, तो कौन है, by default hydrogen है, तो आपको acid पूछा मतलब क्या, अमीर पूछ रहा है, तो हमने क्या trick दिया था, अमीर है, तो सबसे पहले किसको सर्च करना है, गरीब को गरीब मतलब minus M को, right, तो यह वाले group का minus M effect हो जाएगा, N02 क्या trick दिया था, कि pi bond होना चाहिए, N और O की बीच pi bond है, उसका इसके पास lone pair है, right, अगर जो benzening से जो element attach हो, उसके पास lone pair है, तो plus M, right, ACS3 का, यहां पे double bond होगा, तो hyperconjugation, HC, और इसका neutral momaya से दूर को effect नहीं, तो फिर minus I वाले, इसमें कोई नहीं है, फिर neutral वाले, तो neutral वाले यह fourth वाले, फिर plus I वाले, तो वो थे नहीं, तो hyperconjugation, last में plus M वाले, तो इसलिए order क्या रहेगा, आप ही बता दो, order very simple है, right, सबसे ज़्यादा ACD कप का को जाएगा, one, due to minus M, उसके बाद fourth, उसके बाद three, और last म two, तो इस टाफ से चार option given होंगे, आपको सबसे ज़्यादा मालूम है, सबसे कम मालूम है, या दो कम मालूम है, तो आप option तक पहुंच सकतो, eliminate करके, right, next question में, आपको basic order पूछा जा रहा है, कि basic क्या होगा, यह just make आपको idea दे रहा हूँ कि लगाना कैसे point को, right, इस टाफ के आपको बहुत सारे PYQs मिल जाएंगे, तो basic अगर order आपको पूछा जाए, तो आप फिर से ध्यान से देखो, तो इतनी चीज़े सम में common है, right, और basic order में बताया था कि nitrogen के पास जो loan पर होता, उसको देने की बात होती, यहाँ पे सभी nitrogen के loan पर resonance में जा रहे हैं, right, but group के effects minus M, क्योंकि C triple bond है नहीं, 5 bond है, और यहाँ पे कोई group नहीं, तो H है, तो no effect right, B for base, B for beggar, poor, तो poor किसको search करेगा, donor को plus M वाले को, plus M वाले यहाँ है, तो यह सब साधा, फिर hyperconjugation, फिर मुमाय से दुरवाले, last M minus M, तो अगर मैं इसको 1, 2, 3, 4 आज़ुम करूं, तो सबसे 2, उसके बाद 4, और last में हो जाएगा आपका 3, very simple, next question is, कि again, देखो एतना part sum में common है, right, sum में यह phenol है, और group लग हुए है, तो definitely आप सो क्या पूछा जाएगा, ACD का order, 1, 2, 3, 4, इसके ACDT का order, तो very simple, यह जो है, इसका कौन सा effect है, minus M, ध्यान दे, meta position पे, यह point बता है था, meta position पे, कभी भी, mesomeric effect नहीं लगता, तो सिर्फ इसका कौन सा effect होगा, minus I, due to electron negativity difference of oxygen, यह पहला position पे, तो इसका क्या होगा, minus M, और यह hyperconjugation आपका show करेगा, तो देखो, यह अच्छे concept आपका problem लिए, तो ACD का order में, तो सबसे पहले कोना जाएगे, minus M वाले, अब यह भी minus M है, तो जब mesomeric आपका common हो जाए, क्योंकि वो distance independent है, तो हमने क्या दिया था, M, H, I, मारास्ट्रा इंडिया में है, ऐसे यह रह सकते हैं, तो यहाँ पे, minus M अगर सेम हो गया, hyperconjugation तो होने रहे, तो अब हम inductive से decide करेंगे, और inductive क्या होता है, distance dependent, तो यह closure है, तो इसका ज़्या होगा आपका, one, right, उसके बाद, अगर हम बात करें, तो कोना जाएगा, three, उसके बाद अगर हम बात करें, तो कोना जाएगा, two, क्योंकि उसमें minus I at least, और इसमें तो hyperconjugation है, तो यह सबसे पीछे चला जाएगा, that is four, तो यह order आ जाएगे, वैसे इसमें एक point है, कि और्थो position पर, अगर hydrogen bonding हो जाएगी, तो उसके acidity कम होगी, तो वो हम बात करेंगे, यह सब हम gas phase में बात करेंगे, एक को solution में अगर बात करेंगे, तो थोरा सा order change हो सकता है, but आपको एक idea आया है, कि हमें कैसे करना है, group का effect, पहले आपको resonance को priority देना, अगर resonance common हो जा रहा है, जैसा कि third case मोई रहा है, यहाँ यहाँ पे, तो फिर हमको inductive से जाना परेगा, चलिए अब हम कुछ और problem लिए हैं, right, अगर आप ध्यान से देखो, तो पहले वाले question में आपको acidic order पूछा जा रहा है, यह आपका मालोग की 1 है, यह आपका 2 है, यह 3 है, यह 4 है, और यह 5 है, इनका acidic order, तो अब यहाँ पे मैंने जो problem लिए हैं, थोड़ा सा mix-up लिए हैं, ध्यान से देखो, यह alcohol है, यह alcohol है, यह phenol है, phenol है, phenol है phenol, तो phenol जो होता है, वो always more acidic than alcohol, क्यों, क्योंकि phenol में जब H जाएंगे, तो यहाँ पे negative आएगा और यह resonance में जाएगा, जबकि यहाँ पे कोई resonance नहीं होगा, तो phenol always more acidic होते हैं than alcohol, यह point ध्यान में आपको रखना है, phenol जो होगा आपका, वो always more acidic than alcohol होंगे, now अगर इसमें compare करना हो, तो ध्यान से देखो, तो यह आपका phenol हो गया, यहाँ तक तो इस तीनों में क्या है, same है, right, यहाँ पे OME, यह group आ रहे हैं, यहाँ पे NO2, तो इसका minus M है, इसका आपको मालूम है, plus M है, इसमें कोई group नहीं है, momaya से दूर, और यह सब तो alcohol हैं, तो momaya से दूर होंगे, right, तो momaya से दूर कोन है, 3 वाले, फिर 4 वाले, क्योंकि आपका phenol always more acidic होगा, alcohol से, now, उन दोनों में, तो आपको मालूम है, कि इसमें 3-3 क्या लग रहे हैं, plus I, और plus I से acidity क्या होते है, कम होते है, क्योंकि all alkyl groups होज, plus I effect, तो इसलिए, कौन होगा, फिर 1 और फिर होग जागा आपका 2, तो इस तरीके सम कर सकते हैं, next question में, again, आपको acidic order ही पूछा गया है, तो again, आप ध्यान से देखो, तो sum में एतना part क्या है, common है, right, sum में क्या है, फिनोल है, एतना part sum में common है, तो इसलिए group का effect देखना है, तो NO2, ध्यान दे, यहाँ पे, meta position पे, तो only minus I, don't give minus M, meta position पे, में सो मेरी के फिन होते है, CL minus I, यहाँ पे कोई group नहीं है, right, तो hydrogen मान सकता, momaya से दुरवाले, CH3, तो यहाँ पे plus I, तो again, acidic पूछा है, तो सबस्यादा minus I वाल होगा, आप दोनों minus I है, तो क्या करेंगे, तो आपको बता रखा हो, कि जिसका ज़्या मिल करके, काफी ज़्यादा खीचेंगे, तो इसलिए सबस्यादा, acidic हो जाएगा, आपका one, fit two, fit three, four, इसी order में आजाएगा, next question में हमने acidic पूछ करके, pka order पूछा है, तो हमने बताया था, कि अगर pka पूछा है, तो पहले आप acidic निकाल लो, फिर उसका उल्टा कर दो, आप अब ध्यान से देखो, acidic में निकालूँगा, फिर से एतना चीज क्या है सम्में, common है, तो acidic hydrogen यही सब है, right, phenol है, तो यहाँ पे कोई group नहीं लगा, तो मान लेते है, यहाँ पे nitrogen के पास lone pair है, right, तो यह पलस M वाले होगे, यहाँ पे NO2, तो माइनस M वाले होगे, और यहाँ यहाँ पे यह alkyl group, तो hyperconjugation होगे, तो यहाँ पे सबसे पहले मैं क्या कर लूँगा, acidic का order निकालूँगा, तो acidic में आपका सबसे ज़्यादा कौन हो जाएगा, यह third वाला, right, फिर minus M है तो, फिर उसके बाद, momaya से दूर वाले, right, that is one, फिर उसके बाद, hyperconjugation वाले, that is fourth and last में को ना जाएगा, that is plus M वाले, two, तो यह तो मैंने किसका निकाल ला है, acidic का, that is, ka का, मुझे किसका चाहिए, pka का तो क्या करूँगा, ultra कर दूँगा, तो क्या हो जाएगा, two, four, one, three, यह आपका answer हो जाएगा, तो चलिए अब हम बात करते हैं, ग्यान की right, that is very very important, तीन पॉइंट, इसमें, तीनों important है, कि हैलोजन की केस में, that means, CL, BR, iodine, यह फ्लोरीन, हैलोजन के केस में, चाहे आप acidic order compare कर रहो, basic order, यह stability order, तो इन सब में, हैलोजन के केस में, आपका, minus I effect, जो उसका, वो dominant करता हो, औ plus M effect, क्योंकि अगर आप ध्यान से देखें, तो plus M क्यों सो करेगा, जैसे मानलों यह OH है, और यह CL, right, तो इसके पास loan pair है, तो इसका plus M भी effect हो सकता है, और electron negativity difference है, minus I effect भी हो सकता है, तो आपको कौन सा लेना, कौन सा dominant करेगा, always minus I dominant करेगा, और plus M, कब-कब, जब acidic order, basic order, और stability ले रहे, बट जब हम reaction के case में बात करेंगे, लक्ट्रोफाइल को attack करना होगा, तो फिर इसका plus M dominant करेगा, minus I पे, तो इसलिए यह point जहां रखना है, point number two, that is very very important, कि benzoic acid में, शरिफ उसी में, और किसी में नहीं, benzoic acid में, that means benzene पे जब C double bond OH group होगा, benzoic acid में, जो ortho substitution होता ह वो ज़्यादा acid हो जाता है, normal benzoic acid से, तो उसका एक best example हमने यहां पे लिया है, ध्यान से देखो, अगर हम अपना जो concept लगाएं, तो यह benzoic acid है, यह भी, इसमें यह CS3, इसका hyperconjugation होगा, right, तो acidic order में, यह पीछे जाना चाहिए, लेकिन यह ज़्यादा है, तो वही यह exception ए normal benzoic acid से, देखो, minus M या minus I वाले होंगे, तो वो तो वैसे भी concept से हो रहे है, पलस M या पलस I वाले अगर आ जाते हैं, तो भी यह ज़्यादा होगा, आपके normal one से, और इसका exactly ultra है, तीसरा point कि अगर ortho substitution aniline है, aniline के case में ultra होता है, जो आपका normal aniline है, वो ortho substitution से ज़्यादा तो इसको ज़्यादा basic होना था, क्योंकि यह support करेते हैं, लेकिन less basic है, क्योंकि यह exception है, तो यह तीन point आपको ध्यान रखना है, halogen का minus I dominant करता है, पलस M पे, ortho substitution benzoic acid ज़्यादा acidic होगा, normal benzoic acid से, irrespective of group, group कोई भी हो, और ortho substituted aniline, वो कम basic होगा, normal aniline से, चाहे group कोई भी हो हेलो अच्छो, कैसे हो, आज की इस वीडियो lecture में हम लोग बात करेंगे, stability of carbo cation, carbo anion and free radical के बारे में, जो हमने permanent effect, that is inductive effect, resonance or mesomeric effect and hyperconjugation, जो आपको बताया है, उस तीनों को combine करके, किस तरीके से question पूछे जाएंगे, कैसे हम stability का order निकालेंगे, उसके बारे में बात करने जा रहे हैं, तो again, सबसे पहले, रफी सर का tricks, और जो tricks मैं देता हूँ, वो concept के साथ देता हूँ, right, हवा में बातें नहीं होती है, पहले concept, concept के साथ उसको हम कैसे day to day life से connect करेंगे, और कैसे उसका tricks बनाएंगे, जिससे हमें chemistry बिल्कुल easy लगे, तो let's see, stability of carvocatine, carvenine and free radical, इसके बारे में बात करते हैं, तो tricks का point बहुत simple है, और जो concept है या funda है, वो भी बहुत simple है, you know already, कि देखो, अगर कोई rich person है, तो उसके पास को आएंगे, poor person आएंगे, right, rich के पास तो rich तो जाएगा नहीं, right, और similarly अगर कोई poor person है, तो उसके पास को जाएगा, rich person जाएगा, simple, बल्दब, आपको rich पता चल गया, तो poor उसको stabilize करेंगे, और poor पता चल गया, तो rich उसको stabilize करेंगे, simple, amir-garib का खेल है, पूरा आपका mesomeric, inductive and hyperconjugation, मेरे trick से, बस आपको ऐसे ही करना है, now, तो मेरे कहने का क्या मतलब है, वो भी समझ लें, कि जहाँ पर भी आपको carvokatan दिख जाए, free radical दिख जाए, या basic का order पूछ है, या kb का order, यह सब को आपको मनना है, कि यह सब क्या है, poor person है, क्यों, carvokatan, electron की कमी, free radical, electron की कमी है, b for base, b for beggar, तो यह सब क्या है, आपके पास, poor person है, तो obviously बात है, यह किस के पास जाएंगे, ameer person के पास, ameer कौन होते है, जो donor होते है, donor कौन है अपने पास, जो plus m सो करते है, right, plus m कौन सो करेगा, benzener ring से कोई भी group attach है, उस पे loan pair होना चाहिए, first element पे, जो directly benzener ring से attach है, right, plus i inductive effect जो सो करेंगे और hyperconjugation जो सो करेंगे, यह सब क्या है, donor है, यह rich है, तो obviously बात है, यह सब क्या करेंगे, इसको stabilize करेंगे, इसलिए, सबसे पहरे plus m आएगा, फिर hyperconjugation, फिर plus i, याद कैसे रखेंगे, तो बताया था, m hi, इस order में, maharashtra, इंडिया में, पहले mesomeric check करेंगे, अगर mesomeric same हो जाता है, या नहीं लग रहा है, तो फिर hyperconjugation लगाएंगे, वो भी नहीं लग रहा है, तो फिर inductive लगाएंगे, अब यह जो है, n मतलब कोई group नहीं लगा है, मोमाया से दूर वाले, तो यह आ जाएंगे, और minus i या minus m, यह खुद क्या होगे, minus i या minus i, खुद क्या है, दियान से देखो, तो यह खुद poor है, यह acceptor है, तो अभी सिवात है, यह खुद poor और यह poor, poor poor के पास आएगा, तो कोई काम नहीं बनेगा, right, तो इसलिए, यह सब क्या करेंगे, de-estabilize करेंगे, इसलिए हमने इसको पीछे लिखा है, right, और चुकि यह strong effect ह है, तो यह सब से पीछाएंगे, और inductive weak effect है, तो इसलिए यह पहले आगे, right, similarly, कहीं पर आगर आपको carvenine के stability पूछे, acidic का order पूछे, का order पूछे, तो यह सब को मैं क्या मान रहा हूँ, ध्यान से देखो, यहाँ पर electron rich है, right, carvenine, acidic, A for acid, A for amir, तो यह सब को मैं rich person मान रहा ह तो अब इससे बात है, इसके पास कोन आएगा, poor person आएगा, poor person कौन थे हमारे पास, जो electron withdrawing group है, minus M या minus आए वाले, जो poor acceptor है, तो इसलिए हमने इसको पहले आगे किया, उनमें भी जो strong होंगे, वो पहले आएंगे, right, तो इसलिए इनको आगे किया, fit neutral मतलब, n मतलब फिर से कोई group नहीं है, मुमाय से दुर्वाले, फिर आब जो ये सब group जो है, ये सब तो क्या करेंगे, एक तरह से destabilize करेंगे, right, oppose करेंगे, लेकिन oppose करने में, इसका weak oppose होगा, क्योंकि effect weak है, फिर उससे जदा oppose hyperconjugation करेगा, और सबसे जदा oppose कौन करेंगे, पलस्यम वाले, right, तो य तो देखिए, application में मैंने total 5 question अभी लिया है, right, और इसको कैसे करना है, तो very simple है, पहला question आपको पूछा जा रहा है, कि इन 4 में most stable carbocatine कौन है, ध्यान से देखो, यहाँ पे इस करन पे plus है, यहाँ पे, यहाँ पे plus है, यहाँ पे है, और यहाँ पे, इन 4 हो carbocatine में कौन जादा stable होगा, तो कैसे check करेंगे, ध्यान से देखो, plus single double, resonance होगा, यहाँ से लेकर करके, यहाँ तक resonance होगा, बस NH2 का जो loan pair है, वो resonance में नहीं आपाएगा, क्योंकि loan pair single single हो चुका है, तो इसलिए हमने वो trick दिया था आपको, तो यहाँ पे NS2 का सिर्फ minus effect होगा, क्योंकि व यहाँ पे सिंगल सिंगल हो गया, तो यहाँ पे भी NS2 का minus effect है, और resonance effect यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे दियां से देखो, तो यहाँ से लेकर करके, यहाँ तक जाएगा, क्यों, positive single double से यहाँ पे आगा, positive, फिर positive single double से यहाँ पे आगा, फिर positive single loan pair से यहाँ तो, that means NH2 का यहाँ सिंगल हो गया, तो इसका भी आपका कौन सा effect रहेगा, minus effect रहेगा, तो इसलिए सबसे आदा इस्टेबल कौन हो गया, this one option C, तो इस टाप के question आपको application में पूछे जाएंगे, question number 2 में again पूछा जा रहा है कि, इनकी stability का order बताओ, यह यह कार्वो काटाइन के stability का, तो जब कार्वो काटाइन के stability का order पूछा जाए, तो आपको check करना है, आपको shift राके नहीं देखना, यह already इस condition बना के दिया है, तो यहाँ पे दियान से देखो, यहाँ पे lone pair होगा oxygen का, lone pair single positive, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, resonance हो जाएगा, यहाँ पे lone pair तो है, लेकि lone pair single single, no resonance, और यहाँ पे कुछ नहीं है, तो अगर मैं इसको structure A मानूं, इसको B मानता हूं, इसको C, तो एक बात तो clear है कि सबसे ज़ effect होगा oxygen का, minus I effect, यहाँ पे कौन सा हो रहा है, plus M effect, right, यहाँ पे minus I effect हो रहेगा, तो minus I को जैसे क्या होगा, de-estabilize होगा, यहाँ पे at least, कोई ऐसा effect नहीं minus I, और क्या हो रहा है, तो यह दोनों साइट से 2-2 alpha hydrogen, 4 alpha H होनी का जैसा है, hyperconjugation हो जाएंगे, right, HC, तो इसलिए stability में फिर C आगे आएगा, और B पीछे चला जाएगा, क्योंकि उसमें minus I है, तो वही order हो गया, plus M, फिर hyperconjugation, फिर minus I, तो इसलिए मैंने वो trick दिया आपको, कि आप सब group का effect आपको पैचानना, वो भी trick दे रखा हो, आप करिया और direct आप answer पाईए, next में ध्यान से देखो, इन से कारवो कटान के stability का और पूछा जा रहा है, अगें इसको मैं मानता हूँ A, इसको मानता हूँ B, इसको C and D, कारवो कटान के stability का और, तो यहाँ पे देखो यह जो positive charge है, positive single double, resonance होगा, तो यहाँ पे यह resonance में जा रहे है, यहाँ पे double bond पे ही positive है, positive double हो गया, तो यहाँ को है resonance नहीं है यहाँ पे क्या हो जाएगा हाइपर कंजूगेशन हो जाएंगे यहाँ पे तीरपल बॉंड पे positive है राइट यहाँ पे भी resonance नहीं होगा तो सबसे ज़्यादा स्टेवल कोन होगा आपको clear हो चुका है सबसे ज़्यादा स्टेवल होगा A, Q, due to resonance, उसके बाद होगा C, Q, due to hyperconjugation, यहाँ पर क्या और लिख दे रहाँ, R for resonance, H, C for hyperconjugation, अब यहाँ पर double bond है positive, यहाँ पर 3 पर, you know, more electro negative पर negative stable होते हैं, you know, यह SP carbon है, तो SP पर positive unstable होगा, और यह SP2 है, तो थोड़ा stable होगा, right, तो इसलिए order में आपका कोना जाएगा, B, और last में कोना जाएगा आपका, D, तो यह just में एक आपको idea दे रहाँ कि आपको question को कैसे solve करना है, right, similarly, यहाँ पर question number 4 में, curve N9 के stability आपसे पूछ लिया, right, तो curve N9 के stability तो ध्यान से देखो, एतना चीश सम में क्या है common, आपको देखती ही पता लग जागा, एतना चीश सम में common है, सम में resonance हो रहा, सिरिफ हमें क्या देखना परेगा, गुरूप का effect, N02 का कौनसा effect, minus M, कैसे, इसको open करके लिखोगे, तो क्या जागा, N double pond O आ जागा, right, तो जब भी benzene ring पे कोई group attach हो, और pi bond बना हो, और Y के electron negativity एक से जादा, तो minus M, यहाँ पर इसके पास loan pair है, तो कौन सा effect, plus M, यहाँ पर कुछ नहीं है, hydrogen तो neutral वाला, तो आपको क्या order बता है था, किसकी stability, carbonine, carbonine मतलब reach, तो सबसे पहले कौन सा, pour, pour कोन है, minus M, तो इसलिए stability order में, अगर इसको मैं 1 मानता हूं, इसको 2 मानता हूं, इसको 3 मानता हूं, तो सबसे अधा कौन हो जाएगा, आपका 1, क्योंकि minus M है, फिर 3, मोमाया से दुर्वाल है, और last में क्या जाएगे, 2, next question, fifth question, again, इस टाप से पुछा सकता है, important है, कि यहाँ पर यह चार compound आपको given है, किसमे carbon और chlorine के बीच का bond जो होगा, length, carbon, chlorine, bond length, shortest होगा, shortest CCL bond, तो you know, bond order जतना ज़्यादा होता है, bond length उतना कम होता है, तो अब यहाँ पर क्या हो रहा है, वो ध्यान से देखो, यह सब question एक्जाम में सुझमें नहीं आते है, loan pair single double, resonance हो रहा है, यहाँ पर भी resonance होगा, ध्यान से देखो, loan pair single double, और resonance होने के बाद, फिर यह NO2 का minus M, यह resonance और further आगे shift हो जागा, कैसे, तो इसको open करके देख लो जादा bond बना रहेगा, bond order increase होगा, तो bond length क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, third option में भी resonance होगा, लेकिन CS3 का कौन सा effect, hyperconjugation, तो यह back करेगा, देनी कोशिच करेगा, तो जादा loan pair को आने नहीं देगा, similarly, यह तो plus M effect वाल होगे, यह और back करेंगे, आने नहीं देंगे, तो यहा है, तो वो two है, अगर आपसे यह पूछा जाता कि order ही बताओ मेरे को, तो order आप कैसे बताते, bond length और shortest, तो shortest सबसे किसमा आ गया, two में, right, उससे ज़्यादा bond length, ध्यान रहे, उससे ज़्यादा bond length किसमा होता आपका, तो definitely one में, और उससे ज़्यादा फिर three में, और सबसे ज़ four में, क्यों, क्योंकि four में, तो chlorine के loan pair को आने नहीं देगा, यह पला सम ग्रूप है, यही इधर की तरफ resonance कराएंगे, right, और इसमें यह hyperconjugation से back मारेगा, इसमें कम से कम कोई ग्रूप नहीं है, तो neutral वाले मुमायद से दूर वाले, तो bond length का order पूछा जाता आप से, तो यह हो जाता, तो इस टाप के भी application वाले question पूछे जा सकते हैं, कुछ और problem हम लेते हैं, तो ध्यान से देखे, question number six, इसमें पूछा जा रहा है कि bond length, carbon और OH bond, ध्यान से देखो, carbon और OH bond, यहां पे यह है, यहां पे यह है, और यहां पे यह, bond length का increasing order बताना है, carbon और OH का, तो यहां यहां पे ध्यान से देखो, तो यहां पे कोई resonance नहीं होगा, right, बट यहां पे क्या होंगे, resonance हो जागा, loan pair single load से, तो यहां पे bond order जादा होगा, तो bond length कम होगा, यहां पे भी resonance तो होगा, यह oxygen का loan pair भी resonance करेगा, जिसका जैसे इसको यह आने नहीं देगा, benji ring, right, तो सबसे ज साधा होगा, तो सबसे कम bond order one में होगा, right, तो सबसे जादा bond length अपका, one का हो जाएगा, उसके बाद, two, three में अगर करना हो, तो दोनों में resonance है, बट यह, इसको de-stabilize एक तरीके से करेगा, that means, यह loan पर देंगे, तो फिर यह नहीं आ सकता, तो यहां पे bond order कम होगा, तो फिर three होगा, और last में आपका two होगा, bond length, carbon होगा, इसका bond length सबसादा, one में होगा, फिर three में होगा, फिर last में two में होगा, तो इस टाब के भी question आपको पूछा सकते हैं, question number seven में पूछा जारा आपसे, कि इन सब की stability का order बताना, ध्यान रहे हैं कि सिरिफ ऐसा नहीं कि carbonine, oxygen पे minus है, सब में, right, इसकी stability order, तो आप ध्यान से देखो, तो यहाँ पे negative single single, तो यहाँ पे को resonance नहीं होगा, इसका सिरिफ minus I effect है, negative single double resonance भी हो रहा है, right, और negative single single इधर कुछ नहीं आपागा, तो इसका minus I effect होगा, और plus resonance है, यहाँ पे क्या होगा, negative single double resonance, और फिर negative single double से फिर से resonance, तो यहां पर पुड़ा इसका कौन सा एफेक्ट है माइनस है तो अब इसे बात है निगेटिव मतलब अमीर लोग राइट अमीर लोग मतलब उसको कौन स्टेवलाइज करेगा माइनस है वाला तो सबस्यादा थिरी एस्टेवल होंगे फिर टू डैट इस बी एंड फिर वन र हो यहां तो वही दे सकता है जिसका कार्वकाटाइन इस्टेवल हो जाए राइट क्योंकि एजी क्या करेगा आपके कृरेट को खिज लेंगे यहां से क्लोरीन है यहां से क्लोरीन और और यहां से कोई एक कुलोरीन तो खीच करके AGCL बनेगा और प्रिसिपेड़न जाए तो कौन दे सकता है जिली तो जिसका कार्वकाटाइन इस्टे हो लोगा तो आप यहां पर ध्यान से देखो तो पहले वाले में क्या होगा एक्चुली इसको समझना है CS2 डॉल बॉंड CSCL है तो यह CL जल्दी नहीं जागा क्योंकि लोन पेर सिंगल डवर से क्या होगा रेजोनेंस तो यहां पर सिग्मा बॉंड को नहीं ब्रेकरना आपको दो-दो बॉंड को ब्रेकरना है इसलिए यह जल्दी आपका पिरिसिपेड़न नहीं देगा दूसरा वाला जो है वो बहुत इजली दे सकता है क्योंकि कार्वन पे कॉलोरीन इधर लगे हो है और तीन सी एच थिरी है कभी भी स्टैप के प्रॉलम है तो पहले आप ओपेन करके लिखो तो यह सील जाते ही सील को जैसे आप निकालोगे तो क्या बन जाएगा कार्वो का टैन वो भी थिरी डिग्री ना यहां पे क्लोरीन गया भी तो इसका माइनस आइफेक्ट होगा इसके जासे यह कार्वो का टैन क्या होगा खुद कार्वो का टैन विखा रही है और उपर से सील और खिचने वाले तो कहां से देगा वो तो अनस्टेवल होगा इसलिए यह भी आपका प्रिसिपेट जल्दी तो यहां पे द्यान से देखो तो यह 1-degree Ferraridical है राइट शिरिफ इसके पास कितने एक ही Alpha H है यहां पे जो Ferraridical है इसके पास 3, 2, 5 और 2, 7, Alpha है राइट और यहां पे जो Ferraridical है इसके पास 3, 2, 5 और यह Resonance है में ली तो इसलिए stability का order कैसा हो जाएगा ऐसा ही हो जाएगा question number 10 में carbonine के stability का पूछा जा रहा है तो दियान से देखो यहाँ carbon पे minus है 3 chlorine का 3 minus है यहाँ पे carbon पे minus है negative single single कोई resonance नहीं है तो इसका स्रीफ और स्रीफ क्या रहेगा minus i effect यहाँ पे carbon पे minus है और 2 आपके methyl group है क्या होगा 2 plus i effect और यहाँ पे 3 methyl है तो 3 plus i all alcohol group सोज plus i effect तो अभी आपको समझ में आ गया कि carbonine मतलब reach person था तो वो कैसे लोगों को सर्च करेगा negative minus i या minus him वाले को minus i वाला यह है तो सब स्जाद है stable कोई होगा 1 उसके बाद यह भी है लेकिन उतना ज्यादा minus i नहीं है तो उसके बाद हो जाएंगे 2 यहाँ पे 2 ही plus i है दो ही लोग आपोच कर रहे हैं यहाँ पे 3 लोग आपोच कर रहे हैं तो इसलिए 3 and 4 stability का यह ओड़ वाले तो यह just मैंने different concept वाले problem ले करके हमने कोशिस किये कि आपको कैसे हमारे tricks को apply करना है और आप जितने भी PYQs हैं या जो भी book up solve कर रहे हैं आप हमारे concept से easily कर सकते हैं जाते जाते एक छोटे से घ्यान की बात case type की question पूछे जाते हैं कि किस case में सारे bond lane ठिक को ले हैं तो अगेन वहां पे भी resonance का concept लगाना आपको जैसे CO3 2- तो इसको draw कर लो आप तो यह हो गया CO3 2- H2CO3 का inanic part हो गया तो अब यहां पे ध्यान से देखो तो negative single double resonance होगा negative single double resonance होगा तो कोई अगर ऐसे बनाया है तो इसका एक और resonating structure कैसे बना सकता है वो इस step से इधर O- इधर O- और एक और बनाया जा सकता है इस step से आप देहां से देखो इन दोनों O- के हमने इन दोनों पर और मैं इन दोनों पर कर सकता हो तो यह O- तो इनकर यह जो resonating structure होगा resonance hybrid कैसा बनेगा आपको मालू में राइट कैसा बनातेंगे O- O- और सब जगह यहां पर भी pipe bond दिख रहा है तो यहां पर भी दिखाना है यहां पर भी दिख रहा है इस structure में तो इधर भी दिखाना है यहां पर भी दिख रहा और total minus 2 charge है तो minus 2 by 3 सब पर 4 चले जाएंगे तो इससे क्या हो गया कि आपको इस structure को देखो को तो यहां लगएगा कि यह double bond है bond और जाद है तो यह bond length और यह carbon oxygen bond length different होना चाहिए लेकिन नहीं due to resonance all CO bond length हा recall तो इस टाप के question पुछे आ सकते है in which case all CO bond length हा recall तो इसमें सारे carbon oxygen bond length equal होंगे वैसी MnO4- इसको आप draw करोगे तो आपको समझ में जाएगा MnO4- तो इसमें भी एक proper resonance होगा सभी में तो इसमें सारे Mn और oxygen bond length के इक्वल है तो यह भी उस option हो जाएगे ClO4- similar to chlorine 4 oxygen है तो यहां पे भी sum में resonance होंगे due to resonance all chlorine oxygen bond length are equal तो इसमें भी सारे bond length equal होंगे और benzene तो you know इसमें भी resonance हो रहा है सारे carbon carbon bond length के होंगे इक्वल होंगे तो इस टाप के भी question कुछ है तो आपको direct आपके mind में क्या आना चाहिए resonance आना चाहिए Hello बच्चो कैसे हो आज मैं आपको जो concept या tricks देने जा रहा हूँ वो बहुत ही important है क्योंकि इस trick से या इस concept से means या need के exam में minimum एक question रहता है इसलिए हम इस tricks या concept को बहुत अच्छे से समझेंगे और आसानी से भी तो चलिए हम start करते हैं कि कोई given compound होगा या structure होगा तो आप कैसे पैचाने होगे कि वो aromatic है या anti-aromatic है या non-aromatic है right we are going to talk about aromatic city now the question is कि सर हम कैसे पैचानेंगे कोई given structure aromatic होगा या anti-aromatic होगा या non-aromatic होगा तो उसके लिए बहुत simple सा concept है कि पहले चीज़ कि आप इसकी बाद तभी करेंगे जब आपका structure कैसा होना चाहिए cycling पहला condition जो है कि अगर आपको कोई cyclic structure दिखा cyclic structure in the sense कि एक close ring आपको दिखेगी right एक से ज़ादा हो तो भी चलेगा बट minimum एक close ring आपको दिखनी चाहिए तभी आप इसकी बाद करेंगे तो इसलिए cyclic structure must है पहला point अब अगर cyclic structure आपको दिख गया तो वो aromatic है anti-aromatic और non-aromatic है कैसे पैचाएंगे तो very simple आपको क्या करना है ring के सारे element resonance में participate हो रहे हैं कि नहीं वो check करना है और वो कैसे check करेंगे तो via resonance की condition के according अगर ring के सारे element resonance में participate कर रहे हैं और फिर उसके बाद check करना है second point के उस रिंग में कितने electron delocalize हो रहे हैं अगर 2 electron delocalize हो रहे हैं that means 2 electron गूम रहे हैं या 6 या 10 या 14 अगर आप ध्यान से देखो तो यह वह है S में maximum 2 electron P में maximum 6 D में 10 F में 14 यह उसी type का that means 4-4 add करते जाओ अगर इतने electron delocalize हो रहे हैं तो फिर वो given compound आपका क्या होगा फिर वो given cyclic structure आपका क्या होगा aromatic होगा और एक यह rule बोला जाता है 4N plus 2 pi electron delocalize इस rule को बोलते हकर rule मैं लिए हम इसको यूज नहीं करेंगे कैसे count करेंगे मैं आपको application में बताने जा रहा हूँ तो बस यह धियान रखना है कि इस formula को या इस rule को hacker rule बोलते हैं जहाँ N की value 0,1,2,3 हो सकती है now the question is कि anti-aromatic कैसे पैचानेंगे तो again very simple सारा condition aromatic का ही रहेगा that means ring के सारे element resonance में participate करने चाहिए only thing जो difference है वो क्या है कि 4,8,12 electron delocalize होने चाहिए मतलब 4 का table हो गया 4,4,8,12,16, etc that means 4 and pi electron delocalize होने चाहिए wherein can be 1,2,3,4 and so on ओके तो यह हो गया anti-aromatic है अब अगर कोई structure आपका aromatic भी नहीं है anti-aromatic भी नहीं है तो अभी से बात है क्या होगा वो non-aromatic इसलिए मैंने एक point लिखा है कि जो बच गया जो बच गया in the sense अगर वो aromatic भी नहीं है anti-aromatic नहीं है तो फिर क्या होगा non-aromatic एक और उसको quickly कैसे पैचानेंगे कि ring में कोई ऐसा atom आपको दिख जाए जिसकी habitation क्या हो sp3 हो ring में अगर कोई एक ऐसा atom दिख गया जिसकी habitation sp3 है तो फिर क्या होगा non-aromatic होगा तो पहले तो यह funda clear हो गया कि आपको aromatic या non-aromatic पैचानना हो या anti-aromatic तो सबसे पहले ring के सारे element resonance है participate अगर कर रहे है उसके बाद अगर 2, 6, 10, 14 electron delocalize हो रहा है तो aromatic 4, 8, 12 electron delocalize हो रहा है तो anti-aromatic और अगर ring में कोई एक ऐसा atom है जिसके resonance sp3 है या फिर इन दोनों rule को follow नहीं कर रहा है तो क्या हो जाएगा non-aromatic तो अगर मैं इसमें stability की बात करूँ तो सबसे ज़्यादा stable कौन होगा aromatic compound उसके बाद non-aromatic compound और last में anti-aromatic that means anti-aromatic compound highly unstable इस बात को धियाँ रखेंगे and aromatic compound are highly stable इसलिए aromatic compound को आप मान सकतो कि वो एक ideal person है इसलिए non-aromatic भी aromatic बनना चाहेगा anti-aromatic भी aromatic बनना चाहेगा तो aromatic क्या होगा है एक ideal person हो गया तो non-aromatic वाले या anti-aromatic वाले उसकी तरह बनने की कोशिश करेंगे इसलिए मेरा एक slogan रहेगा कि aromatic city के लिए कुछ भी कर सकता है aromatic बनने के लिए कुछ भी कर सकता है तो चलिए अब हम बात करते हैं application की तो आप electron कैसे count करोगे उसके लिए simple sum ने एक logic लिया है कि अगर कहीं पे positive charge है तो आपको उसका को electron नहीं लेना है zero electron count करना है और कहीं पे negative charge है या lone pair है या फिर pi bond है तो आपको 2 electron count करना परेगा ध्यान दें कि अगर एक से ज़ादा भी lone pair हो तो भी 2 electron count करना है pi bond के case में 2 electron count करना है और negative charge के case में 2 electron count करना है कैसे वो यहाँ पर आप देखो अगर suppose करो कि मुझे पता करना हो कि यह aromatic है या नहीं है तो पहले तो cyclic structure है तो वो condition पास हो गया अब electron count करना है तो दियान से देखो positive single double resonance हो रहा है positive single double that means ring का जो सारा element है वो resonance में participate कर रहा है और electron केतने delocalize हो रहे हैं इसका तो कुछ नहीं लेंगे 0 और pi का आप लेंगे 2 यह वाले 2 electron तो 2 electron delocalize हो रहे हैं ring का सारा element participate कर रहा है इसलिए यह क्या हो जाएगा आपका aromatic चलिए next नीचे वाले माते हैं second पे अगर आप दियान से देखो negative single double resonance हो रहा है negative single double पहले resonance की condition चेक करनी कि वो हो रहा है कि नहीं resonance हो रहा है ring का सारा element participate कर रहा है now the question is केतने electron delocalize हो नेगेटिव का 2 electron लेना है 2 यह और pi bond का 2 sigma का कुछ भी नहीं लेना है negative, loan pair, pi इन सब का electron का रहा है तो 2-2 4 electron हो गए 4 electron हो गए तो क्या हो जाएगा anti-aromatic next, third वाले में ध्यान से देखो positive, single, double resonance हो रहा है positive, single, double, resonance हो रहा है that means ring का हर एक element participate कर रहा है resonance में और electron count करें तो श्रीफ यही 2 electron होंगे positive का तो लेना है नहीं है क्योंकि vacant है वो तो यहाँ पे 2 electron delocalize हो रहा है तो यह क्या हो जाएगा aromatic next वाले में ध्यान से देखो negative, single, double resonance हो रहा है negative, single, double resonance हो रहा है now, केतने electron delocalize हो रहा है तो ध्यान से देखो 2, यह 4 और यह 6 6 electron delocalize हो रहा है तो 6 electron हो रहे है तो फिर से क्या हो जाएगा यह aromatic 2, उसके बाद 6, 10, etc. aromatic में था, right यहाँ पे ध्यान से देखो double, single, double resonance, double, single, double resonance that means रिंग का सारे element participate कर रहा है electron केतने delocalize हो रहा है 2, is 5 bond के और 2, is 5 bond के total 4 electron हो रहा है तो क्या हो जाएगा यह anti-aromatic next वाल में देखो positive, single, double resonance हो रहा है लेकिन यह वाला जो element है यह resonance है participate नहीं कर रहा है क्यों कि यहाँ पे न तो positive charge है न कुछ है जैसे देखो double, single, single तब positive है तो शरीफ resonance यहाँ से लेकर के यहाँ तक में मतलब यह 3 element ही आपका participate कर रहा है यह नहीं कर रहा है तो अगर एक भी participate नहीं कर रहा है नेक्स्ट 7 पे आते है तो यहाँ पे ध्याँ से देखो positive, single, double resonance double, single, double resonance double, single, positive रिंग का सारे element resonance में participate कर रहा है electron कितने delocalize हो रहा है तो 2 यह और 2 यह 4 electron हो रहा है तो इसलिए क्या हो जाएगा यह anti aromatic next again रिंग के सारे element resonance में participate करेंगे negative, single, double double, single, double double, single, negative और electron केतने हो गए 2 इसके 2 इसके 4 और 2 इसके 6 6 electron delocalize हो रहे इसलिए क्या हो जाएगा यह aromatic next यह benzene ring हो गई तो दियान से देखो double, single, double, double single, double, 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 single, double that means पूरे ring के सारे element resonance में participate करें electron केतने हो दियान से देखो 2 और यह 2, 4 और यह 2, 6 सारे pi वाले 6 electron है तो क्या हो जाएगा यह aromatic अब यहाँ पे एक point मैं add करना चाहरा हूँ कि अगर आपको कभी भी एक benzene ring दिग गया एक benzene ring के structure में तो वो always aromatic होगा that means इस benzene ring पे आगर मैं कुछ भी लगा दूँ suppose करो इसलिए मैंने 10th example लिया है कि यह benzene ring इस पे कोई भी group लगा दिया कोई भी group in the sense कोई भी group आप लगा दो जितना भी आप functional group जानतो कोई भी लगा दो for example मैंने लगा दिया COH तो यह क्या हो जागा aromatic या फिर कुछ भी लगा दो आप suppose करो benzene ring पे मैंने इतना बड़ा structure कर दिया कुछ भी कर दो या फिर benzene ring पे मैंने ऐसा कर दिया एक और structure बना दिया वहले यह aromatic नहीं हो तो overall compound क्या कर लाएगा aromatic अगर benzene ring पे कुछ भी substitution आप कर रहो तो वो compound overall aromatic ही रहेगा तो यह point को आप लिख भी लेंगे कि benzene ring पे कुछ भी मैं substitute कर दो तो वो compound overall aromatic रहेगा जैसे दियान से देखो benzene ring पे मैंने कोई भी functional group लगाया तो भी aromatic कोई open chain वाला लगा दिया तो भी aromatic कोई close chain लगा दिया भेले यह aromatic नहीं है बट एक बंजी ring अगर aromatic है तो overall structure क्या रहेगा aromatic next यहाँ पे दियान से देखो तो double single double double single double यह resonance हो रहा है by the way nitrogen के पास भी loan pair है but nitrogen का loan pair double bond के पास ही है तो वो participate नहीं करेगा nitrogen का loan pair resonance में नहीं जा रहा है यह भी पूछा जा सकता है तो यह यहीं पे रहेगा तो resonance में कौन जा रहे है यह 6 pi electron 6 electron हो गया यह aromatic हो जाएगा तो यहाँ पे एक point है कि nitrogen का loan pair resonance में नहीं जाएगा क्यों क्योंकि वो double bond पे यह तो वो condition नहीं बन पा रहे है similarly यहाँ पे दियान से देखो तो आपके पास यहाँ पे भी loan pair है यहाँ पे तो दोनों loan pair में से आपको बता रहा है कभी भी एक ही loan pair participate करेगा तो loan pair single double loan pair single double resonance की condition हो रही है right केतने electron delocalize हो रहे है तो वो दियान से देखो 2 यह 4 और यह में से कोई एक ही लेना है तो 2 6 electron delocalize हो रहे है तिसलिए क्या हो जागा aromatic और यह सब कैसे aromatic compound है heterocyclic यह वाले कैसे है homocyclic सारे अगर एक ही tap के element से बन वह है तो homocyclic अगर एक भी element different है तो heterocyclic ना अगर इसको चेक करें तो दियान से देखो nitrogen के पास होता है loan pair right loan pair single double resonance loan pair single double resonance double single double resonance ring का सारा element resonance में participate कर रहा है और electron count करेंगे तो यह 2 और यह 2,4 और यह loan pair वाले 2,6 electron तो यह भी क्या हो जागा आपका aromatic now again very very important question number 14 कि यह aromatic है या नहीं है तो कैसे चेक करेंगे तो ध्यान से देखो कि यहाँ पे carbon oxygen के बीच bond बना हुआ है तो यह pi bond क्या हो जाएगा break कर दिया जाएगा और oxygen पे negative charge आएगा और इस पे positive charge आएगे क्योंकि more electron negative पे negative charge stable होता है less electron negative पे positive now हमने ऐसा क्यों किया क्योंकि हमने एक point बोला था आपको aromaticity के लिए कुछ भी करेगा तो अगर ऐसा करता है तो क्या होता है ध्यान से देखो positive single double resonance double single double double single double double single positive ring का सारा element resonance में participate कर रहा है electron count करने तो कितना हो गए 2 2, 4 और 2, 6 positive का तो लेना नहीं तो 6 electron delocalize हो रहा है तो इसलिए क्या हो जाएगा aromatic तो आपको दो तरीके से question पूछ सकता है इस तरीके से बना करके भी या फिर इस तरीके से positive negative दिखा करके भी या फिर यह oxygen को अटा दे इतना ही करके positive दे दे तो भी तो आपको करने आना चाहिए and last 15 तो यहाँ पर ध्यान से देखो double single single resonance नहीं हो रहा है यह element या यह element जो की carbon है यह resonance में participant नहीं कर रहे है sp3 audition है इसलिए क्या हो जाएगा non-aromatic तो I hope यह सारे example आपको समझ में आये होंगे कि किस तरीके से मैं पहचान रहा हूँ कि यह given compound aromatic है या फिर non-aromatic है या anti-aromatic है जाते जाते ग्यान की बात और that is very very important कि अगर इस type के आपको question पूछ ले यह सब resonance के application based question है कि इन दोनों compound में से कौन aqueous agno3 से react करेगा तो आपको क्या करना है कुछ नहीं करना ag is a strong affinity of halogen वो halogen को बाहर खीच लेगा तो यहां पर आप बना करके देख लो अगर halogen चला गया तो यहां पर आजागा positive और यहां से halogen गया तो आपका यहां पर आजागा positive तो अगर आप ध्यान से देखो तो यह aromatic हो रहा है और यह anti-aromatic हो रहा है तो you know anti-aromatic structure highly unstable है इसलिए यह reaction आपके नहीं होगी और यह reaction हो जाएगी तो इस type का आप से पूछा जा सकता है कि which will give precipitate with agno3 solution तो आपको यह check करना पड़ेगा कि वो BR जाने से जो positive charge के रहे ठोड़ा है वो resonance में जा रहा के नहीं और aromatic condition बन रही है कि नहीं similarly question number 2 इस type से पूछा सकते हैं कि which will react with NA और which will react with NA to give H2 तो अगर दियान से देखो यह metal है तो यहां से hydrogen जब H plus के form में निकलेगा जिसको sodium electron देगा तो H2 gas बनेगी तो यहां पर आएगा negative charge और इस case में यहां पर negative तो अगर पहले वाले में मैं देखो तो आपका कैसे हो जाएगा इस type से और इसके वज़ा से यह क्या हो रहा है aromatic जो already application ने बात किये हैं लेकिन यहां पर अगर आप ध्यान से देखो तो यहां पर इसके वज़ा से क्या हो रहा है anti-aromatic तो इस लिए यह reaction possible होगी यह नहीं होगी तो इस type से आपको देखा direct भी पूछ सकता है या फिर थोरा सा वो क्या करेगा आपके mind को गुमाएगा कि क्या यह सब चीजे possible हैं next question number 3 question को ऐसी पुछा जा सकता है कि किसमे rotation possible है तो ध्यान से देखो तो sigma bond के about को भी rotation possible है pi bond अगर आजाएंगे तो rotate नहीं कर सकते हैं क्योंकि pi bond break हो जाएंगे तो आपको यहाँ पे देखना है क्योंकि problem तो यहीं सहोने वाली है तो अगर मैं इसको break करूँ तो break किस side करूँ इस side करूँगा तो इधर negative और इधर positive आएगा जो की better है कैसे तो ध्यान से देखो यह single कर दिया यह pi bond को मैंने break कर दिया हुए right और यह double था यह पहले से जो था इधर मैंने negative create किया इधर positive इससे क्या हो गया यह भी aromatic right और यह भी aromatic दोनो aromatic होगे तो aromaticity के लिए कुछ भी करेगा तो इसलिए यह pi bond रहेगा ही नहीं वो break हो जाएगा तब यह sigma bond हो गया तो इसके about single rotation possible है rotate हो सकता है इसलिए यह rotate होंगे बट यह नहीं हो सकता है क्योंकि किसी भी side add करो तो एक side तो aromatic बनेगा लेकिन एक side anti-aromatic बन जाएगा इसलिए इसमें sigma that means इसमें rotation possible नहीं है तो इस type के भी question पूछे जा सकते है चौथा यह very very important है जो exception है जैसे बच्चों को लगता है कि सर यहाँ पे 8 electron आपका delocalize है तो 8 electron है तो इसको बोल देते है anti-aromatic जबकि यह गलत है क्यों? क्योंकि यह structure जैसा आपको बना के देगा तो यह non-planar हो गया इसलिए यह कैसा है यह non-aromatic compound है anti-aromatic नहीं non-aromatic तो ध्यान रखना है यह वला point और इस case में भी important है high level पे बाते करें तो कि resonance में कौन सा pi 1 participate करेगा तो सारे periphery वाले देखो double, single, double तो मैं ऐसे करके दिखा दे रहा हूँ periphery पे resonance होता है outer part में inner part में कोई resonance मतलब यह pi bond आपका resonance में participate नहीं करेगा और केतने electron हो रहे हैं 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 14 electron delocalize हो रहे हैं इसलिए compound क्या हो जाएगा aromatic तो मैरे कहने का simple सा मतलब क्या है यह 5 question जो हमने लिया कि कभी कभी आपको घुमा करके भी resonance को apply करवा सकता है कैसे करवा सकता है which will give precipitate with agno3 solution तो आपको resonance और aromatic की condition चेक करनी है which can give hydrogen gas same way point आपको देखना है कि वो negative charge जो create हो है उसके यह से aromatic हो रहा है कि नहीं अगर aromatic हो रहा है तो reaction fast होंगी वैसे ही वीच केन रोटेट तो वही point है कि aromatic हो रहा है कि नहीं bond भी रेखोने के बाद और यह एक exception है जो कि non-aromatic compound है due to non-planar structure और कहीं कहीं पर resonance में ऐसा भी होगा कि स्रिफ periphery पर resonance होंगे हम inside वाले pie bond को नहीं लेंगे और इसको यह aromatic होगा Hello friends कैसे हो आज हम लोग बात करेंगे कार्वो कटायन rearrangement के बारे में और कार्वो कटायन को मैं प्यार से बोलूँगा धोखे बाज क्यों क्योंकि यह जिस कारवन पर first time create होंगे maximum time से ऐसा होगा कि वह उस कारवन पर ना रहे shift हो करके किसी और करवन पर चले जाए तो चुकि यह rearrange हो सकते हैं यह उसी करवन पर नहीं टिक सकते इसलिए इसका नाम मैंने रखा है धोके बाज और जो आपको इस वीडियो लेक्चर में पता भी लग जाएगा कि मैं क्यों इसको धोके बाज बोला हूँ इस धोके बाज के बारे में पहले बताओ सर क्योंकि इससे बच के रहना है तो देखो इसके बारे में पहला पॉइंट यह है कि यह एक intermediate है यह reaction के बीच में बनता है और यह एक ऐसा intermediate है जो सिर्फ shift होता है बाकी कोई भी intermediate shift या rearrange नहीं होते only carvocatine ही shift year rearrange होते है second point कि इसमें 3 sigma और 0 lone pair होता है आप देख सकतो यह carbon अगर है इस कारण पे plus charge है तो carvocatine हो गया तो इसके पास 3 sigma होंगे 0 lone pair इसके जासे हाविडाशन इसका क्या रहेगा SP2 इसलिए इसका shape कैसा रहेगा trigonal planar और यह जो pure vital है यह board के plan के up होंगे और एक board के plan के down होगा है इसलिए इस पर attack जो हो सकता है nickelophile का वो दोनों side से हो सकता है इसलिए इसमें आपको racemic product भी मिलेंगे now the question third point is कि vacant pure vital है इसके पास इसलिए यह Lewis acid का का काम कर सकते है lone pair accept कर सकते है और यह electron deficient molecule में साहता है that means यह bigger है भिखारी है इसको electron की जरूरत है चौथा point यह है कि यह dia magnetic है क्यों क्योंकि इसके valence cell में कितने electron होगे total देख सकतो आप total 6 electron होगे even number में तो यह dia magnetic होगे क्योंकि valence electron में 6 electron है and चुकि यह positive charge content करते हैं इसलिए always इस पर attack कौन करेगा nucleophile या वो जिसके पास loan pair है positive इसके पास bhol से भी नहीं आएगा क्यों क्योंकि repel हो जाएंगे तो यह हो गए इसका intro now अब हम बात करते हैं कि carvocatine कहां-कहां पे formed होगे carvocatine के rearrangement में जाने से पहले मैं आपको बता दूँ कि carvocatine कहां-कहां आपको form करना है तो पहला case है जहां भी SN1 reaction हो nucleophilic substitution वाया first order reaction SN1 reaction हो या elimination वाया first order kinetics हो तो SN1 या E1 reaction में आपको carvocatine बनाना है जो कि alcohol halide में generally होता है alcohol में होता है, ether में होता है तो जहां भी SN1 या E1 reaction हो रही है तो वहां पे carvocatine बनेगा, दूसरा जहां भी alcohol in presence of acidic medium हो right, strong acidic medium हो तो ये OH और H plus water के form में बाहर निकल जाते है और carvocatine आपका बन जाएगा, right तीसरा, जब भी ilkin double bond पे addition हो HX का like HCL का या HBR का, अगर HX का addition double bond पे हो रहा है तो वहां भी carvocatine आपका formed होगा, या फिर H plus H2O का addition, hydration of alkyn कर रहो हो, तो भी वहां पे carvocatine आपको form होंगे carvocatine और कहां पे form होगा जब one degree amine की reaction, eliphatic amine की reaction अगर आप Na, Na2R, HCL से कराद होगे तो R, N2 positive CL negative, diogenium बनेंगे जो quickly break होकर का आपको carvocatine देंगे और carvocatine कहां पे बनेगा, जब alkylite की reaction, ELCL3 से कर दोगे, anhydrous वाले से, तो ये ELCL3, X को खीज लेगा और क्या बनाए देगा, R plus तो कहने का simple सा मतलब है कि पहले आपके mind में ये भी clear होना चाहिए कि carvocatine बनाना का है, तो very simple, 5 जगा पे आपको carvocatine बनाना है, SN1 या E1 reaction में बनाना है, alcohol in presence of acetic medium अगर दिख जाए तो बनाना है, alkyne in presence of HX या alkyne in presence of H plus H2O, तो वहाँ पे भी carvocatine बनाना है, 1 degree aliphatic amine in presence of NNO2 और HCl, तो और dijonium salt जो होते हैं, उस case में भी बनाना है, और alkyl halide in presence of alcl3, या फिर d block का कोई compound हो, तो वहाँ पे आपको carvocatine बनाना है, तो I hope clear होगा, कि आपको carvocatine कहां कहां पे बनाना है, now, अब हम बात करेंगे इसके rearrangement के बारे में, तो चलिए अब हम बात करते हैं rearrangement के बारे में, तो ध्यान से देखो, rearrangement बस इतनी ही जगा पे possible है, पहला case, via h- shift, hydride shift बोलते हैं, तो hydride shift होकर के rearrangement हो सकता है, या फिर alkyl shift होकर के हो सकता है, या फिर ring expand हो सकती है, तो उससे rearrangement हो सकता है, या फिर ring contract हो सकती है, तो उससे आपका rearrangement हो सकता है, तो टोटल चार प्रोसेस है और चारों को अच्छे समझे लो कि ताकि confusion ना रहे hydride shift मैंने पहले लिखा क्योंकि always पहले इसको कराना है और जैसे यहाँ पे देखो यह जो carbon plus है और यहाँ पे hydrogen है तो यहाँ पे hydrogen है तो hydride shift पहले होगा तो ऐसे केसम आपको hydride shift कराना है यहाँ पे carbon plus है बट इधर में कोई hydrogen नहीं है क्योंकि carbon ने अपना चारों बना लिया तो जब hydrogen नहीं होगा तब यहाँ पे आपको कराना alkyl shift तो पहले तो confusion बिल्कुल खतम कर लेना hydride shift को prefer करना अगर hydrogen नहीं होगा तब आपको alkyl shift कराना है यह तब ही possible है जब h नहीं है यह मैं लिग देता हूँ जब hydrogen नहीं है तब alkyl shift अगर hydrogen है तो फिर hydride shift होगा ring expand कब होगी तो दो ही case में जब 4 member ring 4 member ring के just बगल वाले carbon पे 4 member ring से जो carbon attach होगे उस पे plus होना चाहिए तो 4 member ring होगी तो या फिर वैसे ही 5 member ring होगी तो 4 member ring या 5 member ring से जो carbon attach है उसके पास अगर plus है तो ही ring expand होगी और 4 member 5 में चली जाएगी और 5 member 6 में कहने का यहाँ पे मतलब है कि अगर मान लो कि आपके साथ ऐसा कोई case है तो यह 4 member ring है right but plus यहाँ पे नहीं है इधर है तो अभी ring expand नहीं होगा यह कहने मतलब है 4 member या 5 member ring से जो carbon attach है बाहर वाला उस पे ही पलस होना चाहिए तभी जाकर के यह rearrangement या यह ring expansion possible है और contraction fix है जब 4 member ring पे ही positive charge हो कहीं पे भी अगर 4 member ring पे positive चारा रहा है तभी contraction कराना है expansion भी fix है 4 member ring के just outside वाले कारण पे या 5 member ring के just outside वाले कारण पे पलस है तभ expansion कराएंगे अगर hydrogen नहीं है तो alkyl shift कराएंगे और अगर hydrogen है तो hydride shift करेंगे ring expansion दो ही case में possibly है एक जब 4 member ring के just outside वाले कारण पे पलस हो तो ring expand ही कराना है या 5 member ring के just outside वाले कारण पे पलस हो तो ring expand ही कराना है ring contraction का एक ही case है जब 4 member ring पे पलस हो इसके अलाबा आपको कुछ नहीं जानना है तो देखिए ring expansion में आपको hydride shift कराना है तो very simple है इसलिए मैंने heading लिखा rearrangement via hydride shift तो आप दिहान से देखो तो जिस करण पे पलस है इस करण पलस है इसके बगल वाला आपका alpha carbon हो गया hyperconjugation के trick में बता रखा और यहाँ पे 2 hydrogen है तो इसके पास अभी 2 ही alpha h है अगर यह rearrange कर जाता है rearrange में क्या होगा इस hydrogen को यहाँ पहुचा देना है और इस पलस को यहाँ पहुचा देना है very simple बाकी चीज़े वैसे ही रहने देना है तो यहाँ पे plus यहाँ आ गया और यहाँ का hydrogen यहाँ चला गया जो हम दिखाते नहीं है bond line notation में तो अब यहाँ पे आने से फाइदा क्या होँच यहाँ से देखो तो यहाँ 3 alpha h और यहाँ 2 alpha h total कितने 5 alpha h हो गए तो पहले कितने थे 2 थे अब कितने होगे 5 तो stability क्या होगी बढ़ गई तो यह जो कार्व काटान का rearrangement होता है तो अब यहाँ attack करेगा यहाँ से reaction होगी यहाँ से नहीं होगा इसलिए मैंने इसको बोला है 2 के बाज क्यूंकि कार्व का टान formed यहाँ हुआ तो आपको लगेगा कि कोई element यहाँ attach होना चाहे लेकिन attach कहा हो रहा है तो इसमें धोके बाज ही हो सकती है इसलिए मैंने इसका नाम धोके बाज रखा है second thing जैसे यहाँ पर देखो तो यहाँ पर 3 और 1 4 alpha H है right hyperconjugation मैंने बहुत अच्छे समझा रखा है अब देख सकतो 4 alpha H है अब यह इधर अगर गया इधर गया तो 2 alpha H होंगे और अगर इस side आगया यहाँ पर तो यहाँ पर आ सकता भी क्योंकि अभी एक hydrogen बागी है तो again H minus shift hydride shift यहाँ भी H minus shift hydride shift होगा तो कुछ नहीं करना hydride shift में आपको कोई structure में changer नहीं देखेगा बस यह plus यहाँ से यहाँ आगया है यहाँ इसे क्या फाइदा हुआ 3, 3, 6 और 2 कितने? total 8 alpha H हो गए इस वाद से यह ज़्यादा stail हो जागा तो यह rear range हो करके यहाँ पर आजागा इसलिए अगर कारो का टन यहाँ बना तो आप यह expect करो कि यहाँ पर अगर इसको देखें तो अभी यह जिस condition में है उस condition में इसके पास और रेड़ी 8 alpha hydrogen है अब यह किसी भी साइट जाएगा तो इसे कम alpha hydrogen होगा तो यहाँ पर कोई rearrangement नहीं होगा ऐसा नहीं कि कारो का टन बना तो rearrange करा नहीं है अगर वो already stable है तो नहीं stable नहीं है तो अब जाकर के वो rearrange होंगे similarly अगर fourth case देखें हम तो यहाँ पर इसके पास दो ही alpha H है अगर यह rearrange कर लिया तो यहाँ पर आ जाएगा plus यहाँ पर आने से कितना होगा तीन और एक चार alpha H होगे फिर से यह rearrange कर सकता है क्योंकि यहाँ पर अभी भी आपके पास hydrogen है तो ऐसा नहीं है कि एक बार ही rearrange होगा यहाँ पर आ जाएगा यहाँ पर आने से क्या होगया 2, 2, 4 और 2, 6 alpha H होगे तो देखो 2 से पहले कितना होगया 4 और 4 से कितना होगया तो जब तक alpha hydrogen बढ़ता रहेगा यह rearrange होते रहेंगे तो सबसे stable यह है तो यह यहाँ पर आ करके रुकेगा तो मैं यह examples आपको यह समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि rearrangement एक से ज़्यादा time possible है rearrangement तभी कराना जब आगे वाला step stable हो alpha H आपको count करना always अब इसको अगर मैं desi language में समझाऊ तो very simple है कि जैसे यहाँ पर ध्यान से देखो जिस करना पर plus बना उधर से एक ही तरफ जाने का रास्ता है तो इसलिए always हमें more path खोजना है दो नाका पर जाना है तो यहाँ से अगर यह plus यहाँ पर आ गया था यह plus और इधर यह जास समझाने के लिए लेकिन अगर वो यहाँ पर आ गया तो इसके क्या होगा इसके पास तीन नाका हो गया दियान से देखो तीन नाका तो जितने ज़्यादे नाका उतना ज़्यादा stability similarly यह already तीन नाके पर था इसलिए यह कहीं नहीं गया यहाँ पर दियान से देखो इधर एक ही नाका था तो गूम करके यहाँ पर जबाया तो again एक और दो ही नाका था फिर और आगे गया यहाँ पर जबाया तो इसके पास तीन रास्ते तो ज़्यास यह समझने के लिए कि प्लस चार्ज को आपको धिरे-धिरे क्या करना है तीन नाका पे लेके आ जाना है थिरी डिगरी कारो काटान में कनवर्ट करके अगर आने की पोसिलिटी है तो लेके आना है तो यह दिस इस अल अबाउट कि हाइड्राइड सिफ्ट हम कैसे करते हैं इस हाइड्राइड सिफ्ट से अगर आप ध्यान से देखो तो इस ट्रक्चर में कोई चेंज नहीं आगा क्योंकि हाइड्रोजन छोटू सा है पता ही नहीं लगता कि वो सिफ्ट कैसे हो गया बस पलस को आपको सिफ्ट करते जाना है अब ध्यान से देखो मैंने तीन एक्जामपर लिये इस कारण पर पलस है अभी इस कंडिशन में इसके पास तीन ही अलफा हेज है और यह यहाँ पर सिफ्ट होने के लिए जात हो सकता है लेकिन इस कारण ने चारण बना रखा और कोई हाइडोजन नहीं है यह सब अलकाल गुरूप है तो ऐसे केस में अभी तो तीनों मिथाईल ही है तीनों सेम ही है तो इसमें से किसी एक को आपको सिफ्ट करना है तो ध्यान से देखो जैसे हाइडोजन के केस में करते थे वैसा ही है इसको यहाँ पर लियाना है और पलस को यहाँ पर समझो बाकी चीज़ को वैसे ही रखना है तो बाकी चीज़ जैसे है वैसे ही रहने दो यहाँ पर का जो डंडी था वो यहाँ चला गया और यहाँ पर का पलस अब का यहाँ पर आ गया सिंपल अब यहाँ पर ध्यान से देखो तो 3, 3, 6 और 1, 7 यहाँ पर 7 α-H होगा इसलिए ज़्यादा इस्टे बुरू जागा बासमाई क्या क्या हमने यह वाले डंडी को यहाँ से निकालो और जहाँ पर पलस है वहाँ पर चिपका दो और इस पलस को जहाँ से यह डंडी निकाला वहाँ पर लगा दो सेम इस केस में भी देखो इस कारण पर पलस है राइट तो अभी इसके पास 3 α-H है और इधर कोई हाइडोजन नहीं है क्योंकि सब अलकाईल गुरूप है तो अलकाईल सिफ्ट होगा राइट यह वाले बिग वाले डंडी को तो यह वाले डंडी को यहां से खीच लो तो खीच लेंगे तो बाखी चीज द्यान से देखो वो डंडी खीच दिया खीच दिया तो यहां पर पलस और वो डंडी को कहां लगा देना यहां पर तो यहां से क्या फाइदा हुआ ध्यां से देखो यहां से फाइदा यह हुआ कि 7 alpha h ना तो कोशनी कि सर बरे वाले को क्यों क्या छोटे वाले को कर देते छोटे वाले को करते तो क्या प्रॉलम होता यहां से देखो अगर suppose करो आपने इस वाले डंडी को खीचा तो बाकिए चीजों को वैसे ही रहने दो जहां से देखो यह डंडी हटा दिया है तो यह इधर था और यह था और यहां पे प्लस और यह इससे problem क्या होँआ दियां से देखो problem यह होँआ कि 3, 2, 5, 1, 6 6 यह अलफा हेज होगे जब कि यहां साथ है तो इसलिए जब डंडी हटाना हो तो कौन सा अटाना है बड़ावला ताकि अलफा हेज इनकिरीज हो जाए similarly यहां पे दियां से देखो यह प्लस है राइट अब यहां पे कोई अलफा हट देने है क्योंकि चारबन बना लिया है तो यहां से कौन सा अब डंडी हटा हो गया आप बड़ावला तो अब यहां से देखो बाकि चीज को वैसे रहने तो यहां से बड़ावला डंडी हट गया हो तलब खीच लिया तो पलस किरी हट हो गया और वो डंडी कहां पर लगा थे ना यहां पर इससे क्या फादा हुआ तो देखो पहले सिरिफ क्या था दो नाका, आप कितने नाका हो गए तीन नाका, या फिर अलफा डेजन तो तीन, दो पांच, एक छे अलफा ह हो गए, जबकि पहले कितने थे, सिरिफ दो अलफा हेज तो आई होप आपको एकदम किलियर होगा, कैसे हाइड्राइट शिफ्ट करते हैं, और कैसे एलकाइल हाइड्राइट में आपने देखा, इस्ट्रक्चर में कोई चेंजेज नहीं दिख रहा था, लेकिन एलकाइल में अलफेज, स्ट्रक्चर में आपको चेंजेज दिखेगा, और करना क्या है, वहाँ से वो डंडी है, वो बॉंड को हटा लेना है पलस की जगाँ चिपका देना, और पलस वाले को आपको जहां से डंडी हटाए हो वहाँ पर पलस क्रियेट कर देना है अब हम बात करते है रिंग एक्सपेंशन के बारे में जो की सबसे इंपोर्टेंट है और बहुत सारे बच्चे से इसमें कन्फिज रहते हैं, तो उसके लिए उन्हें बहुत सिंपल ट्रिक लाया, अब ध्यान से देखो तो यहाँ पर ध्यान से देखो तो 4 मिंबर रिंग है, और उसके बाहर वाले करणपे पलस है तो रिंग एक्सपेंशन की कंडिशन बन गए, राइट तो आपको क्या करना है, पहला पांट हमने लिखा है जिस कारणपे पलस हो, उसको वन नमबर देना है, और फिर रिंग के अंदर वाले कारवन को numbering करना है जैसे ध्यान से देखो अपलाई करके बताता हूँ इस कारवन पलास है तो इसको 1 उसको रिंग के अंदर आ जाना है तो 2 अभी किधर भी ग्रूप नहीं लगा है तो जिधर 1 करें तो 3, 4 और 5 राइट तो यह पहले point का उतलब है कि जिस कारवन पर that means रिंग के जस्ट आउटसाइड वाले कारवन को one देना है numbering में यह IPC naming का numbering नहीं है यह मैं आपको trick का point बता रहा हूँ तो आपको उसको one देना है उसके बाद रिंग वाले पर आ जाना है और रिंग में numbering कर देना 1, 2, 3, 4, 5 अब यह करने के बाद आप भूल जाओ कि क्या हुआ पांच total कितना होगा one, two, three, four, five मतलब आपको क्या करना है पांच member की एक रिंग बना दिनी है क्या कि हमने पांच total आया तो पांच और उसके बाद क्या point है देखो कारवन number two पे positive देना और बाकी group जिस कारवन पे था लगा देना है तो ध्यान से देखो तो रिंग के किसी भी कारवन पे कोई group नहीं लगा है और कारवन number two तो कारवन number two का क्या मतलब है ध्यान से देखो जब आपने numbering कर लिया total पांच आये तो पांच member की रिंग बना दिया आपको जहां से मन करें मैं देखो यहां से कर रहा one, two, three, four, five जहां से मन करें वहां से आप numbering कर दो यह पांच कहने का अतलब कि यह पांच member की रिंग बनेगी ध्यान से देखो यह पांच कारवन की आपको ring बन जाएगी और कहीं से भी numbering कर दो और कारवन number two पे क्या देना पलस, तो यह पलस यहां पे देना तो यह इसका rearrangement हो गया चलिए अब second देखिए second में भी again ध्यान से देखो four member की ring है और उसके just outside वाले पे positive है तो ring expansion हो जाएगा right तो हमने क्या बोला जिस column plus उसको one, two इस case में जिधर substitution होगा उधर ही three देना है तो three, four और five यह पांच indicate क्या कर रहा है कि आपको आँख बंद कर करके पांच member की ring बना लेनी है और फिर इसमें जहां से आपको मन करें वहां से numbering कर दो मैं यहां से कर रहा one, two, three, four, five यह कर दिया carbon number two पे क्या देना आपको plus carbon number two पे क्या दे देना है plus उसके बाद यहां पे देखो क्या है three पे एक methyl group है right three पे एक, तो three का है यहां तो यहां पे एक methyl group दे देना है यह इसका rearrangement हो गया बात सुने है very simple उसका उस ring पे कहीं से भी numbering कर दो two पे plus दो उसका देख लो कि किस करण पे क्या लगा हुआ है तो शिरिफ three करण पे यह लगा हुआ था तो three पे लगा दिया क्योंकि यह सब करण तो आपका कहा आ गया ring में आ गया बस यही करण बच गया था अभी further इसका rearrangement possible है right कैसे आप ध्यान से देखो यह यहाँ पे two degree है दो ही नाक है यहाँ पे आगा तो क्योंकि यहाँ पे hydrogen है तो further एक और rearrangement होगा और यहाँ पे आपका plus आ जाएगा similarly तीसरे वाले को देखो तो ध्यान से देखो पहले पांच member ring है condition हो निचे 5 member ring है उसके just outside वाले पे positive है तो ring expansion हो सकता है तो इसको 1 देंगे 2 अभी किदर भी जा सकतो 3, 4, 5, 6 तो 6 आने का अतलब क्या करना आपको 6 member की ring बना देनी है और जहां मन करें वहाँ से number करो 1, 2, 3, 4, 5, 6 और क्या करना है 2 पे positive ही है अब इस पे कोई group लगवा था तो नहीं क्यों क्योंकि ये सारे curve आपके किस में count हो गए है ring में count हो गए तो कोई group ने लगा तो आसी छोड़ देना है तो ये rearrange product हो गी आपका 4 number देखो तो यहाँ पे ध्यान से देखो तो ये 5 member के ring और इसके बाहर कोई positive नहीं है तो अभी ring expand तो नहीं कराना है लेकिन ये जो है वो 1 degree curve कटन है ये यहाँ पे shift होके आ सकता है तो पहले आपके shifting होगी right तो पहले shift कराओ तो यहाँ पे आपका जागा plus via hydride shift क्योंकि हाड़ोजन था अब जब hydride shift होकर काया तो अब एक perfect condition बनगे ring expansion की क्योंकि ये 5 member ring और उसके बाहर वाले करण पे plus है तो आपको फिर से मैं point बता रखाओ जिस करण पे plus है उसको 1 देना है और ring वाले करण पे आ जाना है तो ये 2 इधर ही 3 करना है क्योंकि substitution है 4, 5 और 6 तो ये 6 क्या represent कर रहा है कि आपको आख बंद करकर के 6 member की एक ring बना देनी है और इस पे जहां से मन करें वहां से numbering कर दो 1, 2, 3, 4, 5, 6 द्यान से देखो ये हो गया 6 कर दिया उसको आद कारवन number 2 पे प्लस डाल दो डाल दिया अब ध्यान से देखो तो देखो यहां से ध्यान से देखो ये और ये सारे करवन तो आपके किस में चले गए है ring में चले गए तो क्या हुआ करवन number 1 पे ये बचा हुआ है और करवन number 3 पे ये बचा हुआ है तो 1 पे लगा और 3 पे लगा simple समझ के बात अब आपको मालुम है कि यह दो नाके पर यह कर्वकटान फसा हुआ है तो तीन नाके पर जा सकता है तो किसी भी साइट इसको आप शिफ्ट कर दो और यहां पर अगर इधर करोगे तो यह आपको रियरेंज प्रोड़क्ट मिलेंगे तो बहुत इजी है यह इस प अबी वन डिग्री है तो यहां पर आ सकता है तो यहां पर ले आएंगे उसके बाद बच्चे क्या करते हैं रिंग एक्स्पेंसन सोचने लगते हैं यहां पर रिंग एक्सपेंसन नहीं करना है क्यों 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 है आपके रिंग और रेड़ी six member की है only four member ring के जासा outside वाले case में hydride shift हुआ है यहीं वो case है जहां पर बच्चे यहां पर plus था तो वो plus को कहा लियाते है अंदर में और 5 member ring ही रहने देते हैं नहीं 5 6 में जाएगा यहां पर आपको ring expand कराना है जबकि यहां पर ring already expanded है 6 member stable है तो यहां पर आपको hydride shift कराना है तो I hope clear होगा बहुत अच्छे से very simple है जिस carbon पर plus है उसको one देते हुए numbering कर लो वो सारे numbering वाले carbon से ring बना लो two number पर positive दो उसका देख लो कि कौन-कौन से करन पर क्या लगा हुआ है लगा दो फिर further rearrangement की possible है तो आप rearrange करा दो now last ring contraction ring contraction very rare है और बहुत ही कम इसके example है और fix है अगर four member ring पर plus charge होगा तो ring contraction होगा आपको करना क्या है जिस कारण पर plus हो उसके बगल वाले carbon के इधर वाले bond को द्यान से देखो उसको भी मैं numbering करता हो one two three तो जिस कारण पर plus है वो वाले carbon के bond को नहीं two three के बीच के bond को break कर देना इसको आटा दो और यहां से इसको attach कर दो तो द्यान से देखो क्या हो गया द्यान से देखो यह मैंने attach कर दिया और यह आपका यह बचाव डंडा था और यहां पर plus two पर again plus लियाना है तो इसको अगर मैं अच्छे से लिखूँ तो कैसा हो जाएगा द्यान से देखो ऐसा हो जाएगा और यह dancing resonance है कुछ बच्चे इसको क्या करते हैं यहां पर ले आते हैं बोल देते हैं sir तीन नाका बन गया नहीं यह dancing resonance होने की वज़ा से यह यहीं पर stable और highly stable है even though यह आपका इस कार्व का टांस से भी ज़्यादा stable है CH2 पलस से भी तो इसको इसलिए यह point को ध्यान में रखना है 4 member ring के 4 positive होगा तो वो 3 member ring में जाएंगी करना क्या वही जिस कार्व के plus है even though यह कार्व का टांस से भी ज़्यादा stable है now जाते जाते ज्यान की बात और that is very very important तो यहाँ पर ध्यान से देखो इसका rearrangement मेरे को कराना है तो आप ध्यान से देखो 4 member ring है उसके बाहर बाले करना पलस है तो सबसे पहले ring expansion की condition बन गए तो ring expand कराना आपको क्या बता है था जिस कार्ण पर पलस हो उसको 1, 2 इधर substitution है तो इसको 3, 4 और 5 ring वाले सारे carbon को numbering कर देना है पांच आने का उतलब क्या हो गया कि आपको 5 member की ring बना लेनी है और जहां से मन करें वहां से numbering कर दो 1, 2, 3, 4, 5 उसका आपने क्या बोला था 2 पर पलस देना है अब ध्यान से देखो ये सारे carbon तो आपके ring में आ गए आप 3 वाले पर ये group लगा हुआ है तो 3 वाला carbon यहां है इस पर ये group लगा दो अब क्या further shifting possible है तो yes ये भी 2 degree है आपका right दो रास्ते यहां पर आ सकता है तो ये further shift होगा तो पहला क्या हुआ है ध्यान से देखो तो ring expand हुई है आपकी दूसरे case में क्या हो जाएगा hydride shift तो ध्यान से देखो h shift होगा तो क्या होगा आपका यहां पर plus आ जाएगा hydride shift से क्या further shifting possible है तो यहां पर ध्यान से देखो तो यहां पर इसके पास 2, 2 और 1 पांच अलफा hydrogen थे अगर यहां से यहां जाएगा यह भी 3 नाका है लेकिन आगे वाले नाके पर जाएगा तो क्या होगा ध्यान से देखो आगे वाले नाके पर जाने की वज़ाद से अगेन यहां पर क्या हुआ है head shift अगर hydride shift होता है तो ध्यान से देखो क्या होगया 3, 3 और यहां पर 1 7 अलफा hydrogen होगे तो 5 से 7 तो वो stable हो जाएगा फिर अगर आप ध्यान से देखो तो फिर से ring expansion की condition बन गए कैसे 5 member ring है और उसके just outside area पर positive है तो हमने क्या बोला था आपको इसको 1 करो इसको 2, 3, 4, 5, 6 तो क्या करना है 6 member ring बना देना आपको आख बंद करके जहां से 1 करे numbering कर दो numbering कर दिया हमने 2 पर क्या कर दो positive अब ध्यान से देखो 1, 2, 3, 4, 5, 6 यह सब तो आपके किस में चले गए ring बनाने में तो आपका बचा कौन यह वाला और यह वाला दोनों किस पर लगा है 1 पर ही लगा हुआ है तो 1 पर आप लगा देन अब फिर ध्यान से देखो अब यहां पर कोई hydrogen नहीं है तो आप यहां पर क्या होगा alkyl shift यहां पर क्या होगा alkyl shift alkyl shift होगा तो आपको बताया था यह वाला डंडी हटाओ यहां चिपका दो पलस को यहां कर दो तो ध्यान से देखो क्या करना है यहां वाला एक डंडी हटा दिया तो पलस और उस पलस की जगा वो डंडी चला गया तो यह यहां पर अब यहां पर shift होने का जासे अब क्या होगा तीन एक चार और दो छे अलपा हैट हो जाने और थ्री डिग्री है तो आप ध्यान से देखो मैंने यह example बहुत ही best लिया है और इसमें मैं कहना चाहूँगा जब तक तोड़ेगा नहीं फिर आपका एलकाइल शिफ्ट तो यह ऐसा मैंने एक्जामपल लिया है जिसमें यह चीजे होंगी तो इसलिए यह नहीं कि कारू का टान रिज्ट मतलब एक मरत्वा करा दिया जब तक तोड़ेगा नहीं तब तक छोड़ेगा नहीं तो इसमें आपको हर कंडिशन को चेक करते रहे हैं और लास्स टेवल कंडिशन पर यह बनाना है यह कहने का क्या मतलब है कि आपको माल लिजिए यह इस टाप का खुज आपको दिया जाते है यहाँ पे माल लो आपका लगा होता CL और यह कंडिशन होती अगर माल लो यह रियक्शन जो है हो रही है वाया कार्वो कटाइन निकलो फैल को एट करना होता है तो सबसे पहले बच्चे क्या करते पहला प्रोड़क्ट यहाँ पे निकलो फैल को लगा देते और यह हो जाता आपका गलत एक्चुली में क्या होगा प्रोड़क्ट आपका मालू में ध्यान से देखो यह जो अनेस्पेक्टेड आप किस सोच से बाहर है यहाँ पे आकर का आपका निकलो फैल लगता तो इसका एक्चुल प्रोड़क्ट यह होगा तो कार्वो काटान रियर्रेंजमेंट का कहने का यह मतलब है कि एक बार कार्वो काटान बन गया तो पहले आप उसको रियर्रेंज कराएंगे रियर्रेंज करने के बाद निकलो फैल को अटेज करेंगे इसलिए अगर यहाँ से निकलो फैल की रेक्शन और यह वाया SN1 कार्वकटन अगर बन रहा है तो यह प्रोड़क्ट नहीं मिलेगा आपको यह प्रोड़क्ट और यह प्रोड़क्ट मिलेगा तो आप कैसे ठिंक करेंगे तो उसके लिए आपको यह इतना हमने समझाया है क्योंकि यह दारेक्ट हवा में उर करके नहीं आएगा आज की इस वीडियो लेक्चर में हम लोग बात करेंगे एनलाइसिस अफ कमपाउंड के बारे में तो दो तरीके से एनलेसिस करेंगे एक होता है क्वांटिटिटिव तो यह क्वांटिटिव वर्ट से बना है इसलिए इसमें कैलकुलेशन आएगा तो यह फिजिकल केमस्टि से रिलेटेट बात हो गई सेकेंड जो है वो क्वालिटेटिव डैटमिस क्वालिटी के बारे में बात करेंगे यह थेरिटिकल कोस्टिन इसमें बेस्ड आएगे और कितने एलिमेंट का एनिलीशिस करना है वो भी फिक्स है कारवन का करना हमें हाइडोजन का, नाइटोजन का, हेलोजन का, सिल्फर का और फासपरोस का यह तीन इन औरगेनिक कंपांड होगा एक तरीके से और यह औरगेनिक वाले तो टोटल six element का हमें analysis करना है quantitative में और qualitative में तो सबसे पहले हम बात करते है quantitative के बारे में now quantitative analysis right तो it's very simple concept क्या है we know total six element है हमारे पास right तो आपको क्या करना है जो भी unknown sample होगा राइट जैसे मालों यह unknown sample है तो इसमें क्या-क्या हो सकते हैं carbon हो सकता है hydrogen हो सकता है nitrogen phosphorus sulfur or halogen minimum दो element होंगे मैं यह छे हो सकते हैं right तो यह unknown sample है तो इसके mass को मैं बोल रहा हूँ MS को इसका mass आपको question में clearly given होगा तो mass of sample जो आपको given होगा जब question में पढ़कर कैसे पता लगेगा तो जब बोला कि mass of the samples है या mass is this बताया नहीं कि वो किसका है right mention नहीं किया तो वो mass क्या है sample का mass है तो वो question में given होगा दूसरा MR मतलब mass of reference that means जब इन सबको burn करेंगे या किसी particular reason से react कराएंगे तो जो compound बनेगा वो reference होगा हमारा और उसका mass भी आपको given होगा वो particularly mention होगा कि mass of this reference क्या है very simple है ध्यान से समझो serial number से लिखा अगर carbon होगा तो उसके लिए reference co2 तो co2 का mass दे देगा आपको hydrogen होगा तो उसके लिए water को reference लेंगे right अगर halogen होगा तो agx silver के halide reference हो जाएंगे sulfur हुआ तो barium sulfate phosphorus हुआ तो दो reference यूज करते हैं question में क्या given है उसके according जाना है वो mention रहेगा mg2 p2o7 या फिर ammonium phosphate 12 है molybdenum trioxide right तो ये दोनों यूज करते हैं phosphorus के लिए nitrogen के लिए n2 है इसके बारे में हम detail discussion अभी करेंगे तो ये 5 अभी हमारे लिए important है तो ये 5 element उसके reference fix है molecular weight आपको रटने की जरूत नहीं यहाँ पर हमने लिग दिया राइट क्यों क्यों क्योंकि exam में सबके atomic weight given होंगे तो आप निकास सकते हैं तो इसलिए mass of reference का उतलब यह है कि reference के mass आपको given होंगे right तो हमें क्या करना है mass of element निकारना है तो mass of element कैसे निकाल सकते हैं reference के mass में उसके molecular weight से divide करेंगे तो क्या गया moles right simple mole concept लगाना है जो भी reference होगा उसके weight में given weight में molecular weight से divide कर देंगे उसी के तो क्या हो जागा moles into atomic weight जिस element का आप निकार रहो mass उसका atomic weight into number of atom of that element in that reference compound तो इस तरीके से mass of element आजाएगा तो यह जो quantitative analysis है वो actually है क्या percentage weight by weight है यह 5 element का percentage weight by weight आपको निकारना है और percentage weight by weight कैसे define करते है weight of element by total weight into 100 percentage है तो तो for example जैसे percentage carbon आपको बोला जाए निकारने को तो mass of reference that is CO2 का given होगा उसका mass put कर दो divided by 44 तो यह moles आगया CO2 का बट यह moles जो है वो CO2 का राइट उसमें we know की one mole of CO2 में कितना carbon है 12 gram तो इतना mole में कितना होगा 22 12 वही बोला कि mass of reference by molecular weight of reference that is 44 atomic weight 12 number of atom इसमें carbon का एक ही है इसलिए आपको श्रिफ 12 क्या अगर मालो oxygen का निकारना होता है तो कितना करते है 16 होता atomic weight into 2 करना पड़ता है यहाँ पर number of atom का y मतलब है कि reference में उसके कितने है atom right तो यह mass of actually क्या होगा see divided by mass of sample that is total mass into 100 वैसे hydrogen का निकालना है तो कैसे निकालेंगे very simple reference का mass that means water का given होगा आपको divided by 18 तो most again into 2 क्यों किया क्योंकि दो item उसके right atomic weight 1 है into 2 divided by sample का mass into 100 वैसे ही sulfur हो या halogen हो या phosphorus हो जो भी हो तो क्या हो जाएगा उसका जो reference है जो यहां लिग दिया है उसके given weight में divide कर देना है उसके corresponding reference के molecular weight से into y atomic weight into number of atom sulfur में atomic weight आपका कितना है 32 right और atom कितने हैं एक ही है divided by sample का mass into 100 तो यह है और इसको देख करके बच्चे डर जाते हैं यह simple mole concept के question है बेटा इससे एक question fix है अच्छे से समझ लो अभी मैं कुछ problem लेकर के भी समझाओंगा तो nitrogen के लिए जैसे आपको बताया किस के लिए हम लोग different way में करेंगे बाकी 5 element के लिए आपको बताया था simple है यह भी percentage weight by weight ही है लेकिन निकानने का तरीका थोड़ा सा दूसरा है तो nitrogen के case में दो method यूज करते हैं एक को बोलते हैं दूमस method एक को बोलते हैं जेलधाल method तो दूमस method में percentage N2 कैसे निकालेंगे volume of N2 लेना आपको अगर question में इसने तो अच्छी बात है बट कहां पर यह ध्यान दे STP क्यों क्यों क्योंकि उसलिए हमने 224.00 से डिवाइड किया है तो अगर STP पर volume मालूम है उसको 224.00 से डिवाइड किया तो एक्चुली क्या होगा देंसे देखो मोल्स into N2 है तो 28 उसका molecular weight multiplier कर दिया तो यह mass of into हो गया divided by total mass of sample into 100 तो by the way यह भी percentage weight by weight ही है जस्ट यहां पर volume से जा रहे है नाव जो VN2 है वो STP पर है तो अगर direct question में दे दिया तो अच्छी बात है नहीं दिया तो आप कैसे नहीं कहा सकते हैं simple equate करके कि P1 V1 Y T1 यह किसी भी condition पर है और यह STP पर तो STP पर pressure कितना हो जागा MMHg में 180 या 760 MMHg volume of N2 at STP जो निकानना है और temperature STP कितना लेता है 273 तो volume of N2 कितना हो जाएगा यह सब इदर multiply हो जाएंगे तो P1 V1 into 273 divided by 760 into T1 जहाँ पर P1 किसी अधर condition में STP को छोड़ करके V1 भी किसी अधर condition में यह STP वाला temperature है fix हो गया यह STP वाला pressure है और यह T1 again किसी अधर condition में तो इससे आपको volume of N2 आजाएगा STP पर अगर question में नहीं गिवेने तो ध्यान दे यह जो P1 लेना है वो atmospheric pressure minus aquos tension अगर कहीं पर aquos tension भी mention है question में तो इसको minus कर देना है तो यहां से आपको निकानना है तो यह एक तरीका है यह बेटा नया नहीं है again I am telling यह percentage weight by weight है just volume से जा रहें second method जलधाल method तो इसमें percentage N हम निकास सकते हैं यह भी percentage weight by weight है 2.8 एक fix number हो गया यह M जो है वो क्या है molarity of H2SO4 जो आपको question में मेंसन रहेगा sulfuric acid की molarity आपको put करना है V जो है वो volume of H2SO4 put करना है यह जो V1 है वो volume of N वेच है question में given है तो put करके उसका half कर देंगे नहीं given है तो इसको neglect कर देना आपको तो सिरिफ V रह जाएगा समझगे बाद और MS ता आपको मालूम है कि वो sample का आपको जो weight given होगा तो यह भी percentage W by W है ध्यान रहे जेलधाल method से तीन तरह के हम compound को नहीं estimate कर पाते हैं एक nitro group आ ले जिसमें भी nitrogen के साथ double bond हो देखो यह double bond है यह एजो वाले में यहाँ भी double bond है यह nitrogen ring में फस गया हो क्यों क्योंकि इन सबसे nitrogen nitrogen detached होगा नहीं nitrogen बाहर आएगा नहीं इसलिए आपको फिर यह जेलधाल टेस्ट भी नहीं देंगे तो यह ध्यान रखना यह पूछा जाता है और यह कैसे निकाल लेंगे क्वेश्चन नमबर वन में दूमस method है 0.3 gram of an organic compound के 50 ml into at 300 Kelvin 715 mmHg pressure है तो percentage nitrogen बताना है acquisition आपको गिवेन है तो देखो question को पढ़के मैं कैसे पता लगा रहा हूँ यहां पे 0.3 gram organic compound और कौन सा है वो नहीं बता है that means यह sample का mass है तो mass of the sample आपको आ चुका that is 0.3 gram उसके बाद ध्यान से समझें यहां पे जो volume है n2 का 50 ml वो 300 Kelvin that means STP पर नहीं है क्योंकि standard temperature 273 Kelvin था तो हमें निकानना परेगा तो कैसे निकालेंगे P1 at any condition V1 by T1 is equal to P at STP volume at STP divided by temperature you know STP पर 273 तो volume at STP क्या रहा है ध्यान से देखो volume at STP क्या जागा P1 P1 कैसे निकालेंगे 715 था उसमें से एक को स्टेंशन मानस करते हैं 15 तो कितना हो जागा 700 right V1 कितना हो गया ध्यान से देखो 50 ml और यह 273 divided by अब यह T1 जो आपको given था that is 300 Kelvin और जो pressure होगा STP पे वो 760 होगा तो इसको आप cancel out करेंगे तो यह प्रॉक्स में आ जाएगा आपको 42 कैसे तो यह दो 0 से यह दो 0 cancel कर सकतो यह 0 से यह 0 cancel कर सकतो राइट यह 5 से 15 टैंस में जाएगा यह 7 से 72 टैंस में जाएगा 3 to the 6 तो यह प्रॉक्स में 42 के असपास आ जाएगे राइट नाव दो question इस कि यह जो volume है वो STP पर आया है तो अब हमें percentage n निकानना है तो volume at STP that is 42 divided by 224 00 ml में था most into 28 by mass of the simple that is 0.3 into में 100 तो अब ध्यान से देखो यह 2 0 से इसका 2 0 cancel हो जाएगा इसका 0.3 से उपर में चला जाएगा 10 यह 3 से 4 इसमें चले जाएगे राइट तो अब इसको cut bit करोगे तो एप्रॉक्स यह 17.5% का सपास आ जाएगा पूरा proper calculation आपको नहीं करना है क्योंकि यह काफी far है तो यह सब option नहीं हो सकते है तो इसलिए option क्या रहाएगा इसका a question number 2 म कुछ नहीं mention है तो वो क्या होगे आपको sample का mass that is 0.5 gram right 10 ml volume किसका है दियान से देखो h2s of 4 का ml में ही चाहिए था हमें तो अच्छी बात है वो मिल गया molarity भी आपको मिल चुक है that is 1 तो formula अपना क्या था percentage n के लिए 2.8 into volume ml में ध्यान दे molarity by molar mass of sample यह direct percentage मा जाता put कर दो 2.8 volume ml में 10 molarity standard में तो 1 और sample का mass 0.5 gram वो gram में चाहिए तो दियान से देखो तो यह आपका कितना हो जागा यह तो cancel हो जाएंगे राइट 0.5 का उपर 2 तो यह 56% option है तो इस type से करना बहुत easy इस पर बेस एक problem रहते हैं बिटर question number 3 में 0.246 gram organic compound का है जो कि आपको 0.198 gram CO2 दे रहा है और 0.1014 gram H2O तो percentage carbon और hydrogen तो इसी की बात कर रहा था आपको sample का mass given है reference का mass given है तो अगर percentage C निकान ना होगा तो reference का mass केतना था दियान से देखो 0.198 divided by आपको इसका CO2 का तो 44 into में carbon CO2 में 1 ही है तो 12 divided by sample का mass आपको given था केतना 0.246 into 100 ऐसे करके निकाल लेंगे अब दियान से देखो तो इसको ज़्यादा यह नहीं करना है दियान से देखो मैं कैसे कर रहा हूं calculation 0.198 by 44 into में 12 है राइट नीचे में divided में आपका 0.246 है और into में इदर 100 है यह point से यह point cancel हो जाएंगे 198 को एप्रॉक्स आप कितना लेंगे 200 के असपास 246 को आप कितना लेंगे 250 के असपास उससे फर्क नहीं परेगा राइट तो 250 से यह cancel हो जाएंगे 12 से यह 12 to the 2 से यह 25 the right तो यहां पर आप ध्यान से देखो और यह 44 को अगर आप 45 लेता हो तो यह 9 times में तो यह एप्रॉक्स में 21% के असपास आजाएगा तो इस टाप से करना है सिमिलरली percentage hydrogen निकारना हो तो कैसे निकलेगा आपका इसका given है 0.101 divided by 18 into 2 divided by total sample का mass 0.246 into 100 तो यह प्रॉक्स में आपका आजाएगा 4.5% के असपास तो इस तरीके से इजली कर सकते हैं जैसे कैरियस मेथड में 0.15 ग्राम सेंपल तो डेट मिस सेंपल का mass दे दिया आपको डारेक्ट एतना ग्राम एजी ब्यार तो ब्यार का 80 इन्टू में ब्यार उसमें कितना है एक ही है तो कितना होता है उसका 80 divided by sample का कितना है 0.15 इन्टू में 100 again calculation easy है कैसे देखो 0.12 इन्टू 80 इन्टू 100 डिवाइड़ बाइ 188 इन्टू 0.15 पॉइंट से point cancer 34 दा 35 दा तो 188 को आप approx 200 के आसपास ले सकतो तो आप यहाँ पर अगर निकालोगे तो कितना आ जाएगा दियान से देखो तो 34 35 के आसपास तो यह आ जाएगा percentage में तो इस तरीके से आपको करना है नाव qualitative analysis तो बहुत simple है और बहुत important है यहां से भी question रहते हैं तो दियान से देखो अगर carbon या hydrogen को अगर आपको identify करना तो पहले क्या करना है carbon या hydrogen वाले sample जो unknown sample है उसकी reaction copper का oxide copper plus two में होना चाहिए यह सब point ध्यान में रखना copper के oxide इससे रियक कराते हैं तो क्या होता है carbon CO2 में convert हो जाएगा hydrogen H2 में copper zero में आ जाएगा अब अगर carbon dioxide gas निकली है तो उसकी reaction lime water से करा देंगे तो precipitate आ जाएगा राइट तो इसका मतलब CO2 था that means carbon था तो carbon का detection ऐसे होता है वैसे ही अगर water होगा copper sulfate में add कर देते हैं and hydrous वाले में जो white color का होता है water add होते ही blue color में आ जाएगा इसका मतलब water था water था मतलब hydrogen था तो carbon और hydrogen को इस तरीके से हम लोग पैचानते हैं वैसे ही nitrogen sulfur, halogen phosphorus इन सब के लिए एक common test है that is lasine test और very important है यह पहले आप क्या करेंगे इन सब में sodium add कर देंगे क्या करेंगे पहले इन सब में sodium add कर देंगे तो sodium fusion extract उसको बोलते हैं तो carbon nitrogen होगा तो na cn sulfur होगा तो na 2s halogen होगा तो na x यह बन जाएगा तो इसको बोलते है sodium fusion extract बास नौज में आ गई जो unknown sample होगा उसमें sodium डाल करके उसको reaction करा देना है तो जो present होगा उसके according यह compound बन जाएग करेंगे फिर फर्दर इसका confirmatory test करेंगे अब कैसे अगर nitrogen का करना हो तो हम क्या करेंगे पहले साइनाइड आयन बना होगा सी और एन से एनसे तो इसकी reaction iron पलस टू वाले compound से करेंगे तो यह complex बन जाएगा फिर iron पलस थी वाला compound उसमें add करना है तो इसका थी यह वैलें से इस पोटल थी रहेगा तो यह person blue color आती है इसमतलब nitrogen present है वैसे ही sulfur का करना हो तो दो test है लैट के compound पलस टू वाले से कराओ अगर black color का precipitate आ रहा है तो confirmation हो गया या फिर FECN5NO वाले compound से कराओ complex compound से तो sulfur इसके अंदर गुज जाएगा नौस मतलब sulfur भी आ जाएगे और violet color अगर मिर रहा है तो sulfur का detection हो चुका है वैसे ही nitrogen और sulfur दोनों अगर present हो तो उसके लिए simple thiocyanide बनेगा यहाँ पर right? ACN वाला sodium fusion extract में उसके reaction iron plus 3 वाले किसी भी compound से कराओ दो बलट rate color आ रहा है तो मतलब nitrogen sulfur दोनों present है वैसे ही halogen के लिए आप silver के किसी compound plus 1 वाले से reaction कराओ तो आपको AGX का precipitate मिल जागा जिससे confirm हो जागा कि halogen है और phosphorus के लिए पहले उसको sodium peroxide में that means phosphorus को oxidize कर देते हैं उसके highest plus 5 त जालते हैं इसको ध्यान रखना है Ammonium tetramolibidate है जिससे NH4 whole 3 PO4 क्योंकि PO4 पर मानस 3 होगा तो उसको balance करने के लिए NH4 पर एक फुलस है तो तीन इतो Ammonium phosphomolibidate बोलता है और यह 12 MOO3 यह MO molybidenum है तो यह compound important है इसको ध्यान वे रखना है halogen का कैसे करते है nitrogen sulfur दोनों हो तो and so on यह बहुत important है जस्ट इतना ध्यान वे रखना बेटा अबको जाते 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 ग्यान की बात that is very important कि आपका जो unknown simple होगा उसमें carbon होगे hydrogen होगे nitrogen होगे तो इसलिए XYZ उसके हमने number ले लिए उसकी reaction copper plus 2 वाले oxide से कराना है तो carbon होगा तो क्या मिलेगा CO2 hydrogen होगा तो क्या मिलेग होगा है H2O nitrogen होगा तो N2 अब इसको balance कैसे करेंगे तो यहाँ जितना carbon में X है तो X CO2 कर देना है hydrogen में Y है और ready 2 है तो इसलिए Y by 2 किया nitrogen में Z है और ready यहाँ पे 2 है तो इसलिए Z by 2 किया अब अगर आप ध्यान से देखो तो oxygen कितना होगी है 2X और इधर से Y by 2 तो इसलिए oxygen को balance किया तो 2X plus Y by 2 तो copper भी इतना हो गया तो इसलिए इधर 2X plus Y by 2 गया तो इसको ऐसा नहीं कि रटना है बस समझते वे इसका भी यूज हो सकता है कि इस केतने मोल से केतने मोल मिलेंगे मोल कंसेप्स के question पूछे जा सकते है यह क्या-क्या मिलता है दूसरा जो भी आपको बता negative वाले quantity जो amount निकालते थे percentage वाले तो यह वो method है और lecine test से हम nitrogen, sulfur या halogen का पहचान करते है तो I hope मेरा यह परियास अपको पसंद आया होगा बेटा सारे यह वाले concept important और easy है और यहां से question fix है रहेगा इसलिए इसको अच्छे से करके जाना क्यूंकि एक या दो question अपका fix है every year means के exam में, thank you या कोई भी competitive exam हो तो इसलिए हम इस trick को बहुत असानी से समझेंगे क्योंकि जब है रफी सर आपके साथ तो डरने की नहीं है कोई बात तो देखिए आज हम बात करते है operation of alkin जी आप सही सुन रहे हो आज हम alkin का कर देंगे operation डॉक्टर बनने से पहले operation वो भी किस के साथ alkin का operation करेंगे तो alkin का जो operation होगा वो दो तरीके से होगा एक बार complete operation करेंगे द्यान दो यह सब बस समझाने के लिए एक बार complete operation करेंगे alkin का और एक बार partial operation करेंगे complete operation का क्या मतलब है कि एलकीन में जो double bond दिख रहा है जिन दो carbon के बीच उनको क्या करना है break कर देना है देखो पहला point sigma and pi दोनों जब break होंगे तो मेरा वहाँ पे sense होगा complete operation that means complete oxidation you can say तो operation कर देना sigma और pi दोनों अगर break कर दिये आपको क्या करना है समझेने के लिए आपको कैंची चलाना और कैसे perpendicular दियान से देखो कैसे चलाना है perpendicular perpendicular समझे जैसे यह pi bond board के plane में तो ऐसे cut करना आपको perpendicular ऐसे चलाना है ऐसे नहीं parallel नहीं perpendicular चलाना है तो यहाँ पे दोनों pi bond को cut कर दिया मतलब दो fragment बन जाएगा और इधर भी oxygen भर देना इधर भी oxygen भर देना है क्योंकि जब आपने operation क्या है तो patient को जिंदा रखना पर देगा तो oxygen भर देंगे और इसके लिए reason क्या दवा क्या दोगे अरे दवा तो दोगे न कुछ तो इसके लिए दवा है ozone in presence of water जो काम ये करेगा वही काम ये भी करेगा राइट के में ओफ ओर in presence of H plus राइट या फिर K2CR2O7 H plus दे सकते हैं that means acidic medium में dichromate या acidic medium में permagnate या फिर ozone या फिर ozone ही ले सकते हैं लेकिन थोड़ा सा ZN या ME2S भी उसमें add है तो फिर क्या होगा वो भी देखेंगे तो इन सब केस में ये जो मैंने रियेजेंट या ये medicine दिखाया है इन सब केस में आपको complete operation करना है और ये huge कहा होता है ये सब रियेजेंट to identify position of double bond in alkin ओके now partial operation से क्या मतलब है सर आपका तो partial का मेरा मतलब है कि स्रिफ और स्रिफ मैं किसको break करूँगा πाइ बॉंड को स्रिफ और स्रिफ πाइ बॉंड को break करूँगा तो जब एक πाइ बॉंड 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 होंगे तो दो new sigma bond form होंगे इसलिए इस reaction को क्या बोलेंगे addition reaction क्योंकि एक πाइवांट ब्रेक हो करके दो सिंगमा बनता है तो addition reaction बोलेगे Sir again इसके लिए क्या medicine आप suggest करोगे तो इसके लिए बहुत सारे medicine है क्योंकि partial क्या है ना तो बहुत सारे medicine है एक H plus in presence of water यह हो सकता है या HX where X can be CL BRI यह सब add कर सकते हैं या फिर BH3 in presence of H2O2 and OH- या HG, OAC2, NABH4 या KM4 cold and dilute medium में ध्यान दें दोने में confuse नहीं होना है यहाँ पर KM4 acidic medium में या dilute and cold condition में halogen in presence of water या HOX या फिर halogen in presence of non-polar solvent तो इसके लिए बहुत सारे medicine हमने ले रखे हैं तो इसका मैं एक पूरा वीडियो लेक्चर बनाऊंगा जिस पर आपको कैसे करना हो बताऊंगा आज के वीडियो लेक्चर में हम इस medicine पर बार करेंगे कि अगर मैंने इलकीन का complete operation कर दिया तो कैसे करना है तो चलिए अब हम बात करते हैं कि जिसके लिए रफी सर जाने जाते हैं तो देखो कहीं पर भी आपको इलकीन दिख गया क्या इलकीन और इन तीनों में से कोई भी रियेजेंट दिख जाए द्यान से देखो ozone in presence of water दिख जाए या फिर K-1-O4 in presence of acidic medium दिख जाए या K-2-CR-2-O7 in presence of acidic medium दिख जाए इन तीनों में से कोई भी रियेजेंट दिख जाए या फिर ozone in presence of zinc या dimethyl sulfide and water ये मिल जाए बात को साथिरो कहीं पर भी इलकीन ये तीनों रियेजेंट में से कोई मिल जाए या ये रियेजेंट ये मिल जाए या फिर ये मिल जाए तो आपको क्या कर देना है operation जो करवन करवन के बीच डवल बांड है उसको perpendicular कट कर देना है क्यों मैं बोर रहा है ऐसा कट कर देना है क्योंकि ozone के बारे मापको मालूम है ozone का structure कैसा है द्यान से देखो बेंट या भी से प्यांगर कैंची की तरह है तो इसलिए कैंची चला देना और कट कर देना है तो समझ के बाद आपको कट कर देना चाहिए ये रियेजेंट हो या ये रियेजेंट हो कैट कर देना और fragment बना देना और कट करने के बाद जिन्दा भी रखना है ना तो oxygen भर देना है दोनों को oxygen दे देना यहां तक तो दोनों में करना ही है now अब changes होगा अगर यह आपने लिया तो फिर यह cut करने के बाद फिर आपको देखना है कि double bonded carbon पे hydrogen तो नहीं है यहां दे double bonded carbon पे अगर hydrogen है तो उसको फिर OH कर देना है अगर नहीं है तो as it is छोड़ देना है इसलिए मैंने ऐसा example लिया है इधर double bonded carbon पे carbon carbon है तो as it is रहने देना है उसको कुछ नहीं करना है इधर double bonded carbon पे carbon था as it is रहने दिया hydrogen था तो OH करना है कब जब इन तीनों में से कोई होगा तो अगर sir यह होगा तो क्या करना है यह होगा तो फिर tension नहीं खतम बस cut करके छोड़ देना है तो that means देखो यह carbon carbon ऐसी रहने दिया इधर वाला carbon hydrogen ऐसी रहने दिया यहीं पे इसलिए इसको बोलते हैं reductive ogenolysis क्या बोलेंगे reductive क्योंकि वहीं पे छोड़ दिया और इसको क्या बोलते हैं oxidative इसको क्या बोलेंगे oxidative ogenolysis बास समझ मागए तो sir ऐसा क्यों हुआ ना तो question ऐसा क्यों हुआ तो वह भी simple है you know ozone आपका बहुत highly unstable है O2 और nascent oxygen सारे चीज के पीछे यही responsible है ओके यही nascent oxygen तो अगर nascent oxygen को आपने trap नहीं किया nascent oxygen को आपने नहीं पकड़ा तो reaction फर्दर हो जाती है इसलिए complete आपका oxidative ogenolysis हो जाता है यहाँ पे zinc क्या करेगा वो जो आपका oxygen था nascent वाला उसको लेकर के खुच zinc oxide में तो इससे क्या हो जाएगा reaction रोख जाएगी या dimethyl sulfide उस oxygen को लेकर करके dimethyl sulfonil oxide बना लेगा बास समझे तो इसलिए यह add करने से आपका जो nascent oxygen है वो यह भी खा जा रहा है तो इसलिए reaction हमारी यहीं पे रोख देना है नहीं होगा तो नहीं खा पाएगा तो फिर यहां तक जाएगी तो बास समझ गे ट्रीक समझ गे बहुत इज़ी है कैंची की तरह cut कर देना है चाहे यह हो या यह हो cut कर देना है cut करके oxygen भर देना है जिन्दा रखना है क्योंकि उसके बाद अगर आपका यह है तो double bond carbon पे अगर hydrogen है तो OH करना है नहीं तो ऐसी छोड़ देना है और इस case में तो simple है बस cut करके oxygen भर दो तो चलिए आप हम इस पे base application की बात करते है और एक point और ध्यान में रखना आपको कि अगर आपको operation करने आ रहा है तो जोड़ने भी आना चाहिए इसलिए मैंने लिखा है cut किया है तो जोड़ने भी आना चाहिए कभी-कभी question उल्टा भी पूछता है कि ozonolysis product यह है तो actual reactant कौन होगा datmiss alkin कौन सा होगा तो उसके लिए भी इसलिए मैंने ऐसे दिखाया है आपको क्या करना है जो-जो C-doll bond हो उसको सामने करकर के इसको क्या कर दोगे बाहर कर दोगे और C-doll bond C बना दोगे तो आपका back reactant आ जागा तो इसमें दोनों type के question आते है एक ozonolysis product क्या मिलेगा और अगर ये ozonolysis product है तो reactant क्या होगा तो उसके इसमें आपको क्या करना है जोडने आना चाहिए जहाँ-जहाँ C-doll bond हो दिख रहा है तो उसको क्या कर देना है सामने ला करकर के दोनों oxygen को फिर से निकाल लेना C-doll bond C बना देना है अगर OH अगर आ गया है तो इसमतलब वो complete oxidation वाल है तो OH को पहले क्या करोगे हेच में convert कर दोगे द्यान से देखो OH को हेच में और C-doll bond O को और दूसरे molecule के C-doll bond O को जोर करके दोन oxygen को बाहर निकाल देना है समझ के बाद देखिए question number 1 जो 2023 में 12 April shift 1 में पुछा गया है कि 2 hexine और O3 and water है तो product क्या होगा तो एक तो रफी सर का trick देखो कैसे exam में आपको सोचना होता है 2 hexine है that means normal L-key नहीं है कहें पे भी substitution नहीं है और चुकि ozone in presence of water है right तो complete oxidation करना वो भी कौन सा oxidative वाल है तो that means double bonded कारण पर hydrogen होगा ही और वो hydrogen होगा तो OH में जाएगा मतलब O2C acid वाला बनना चाहिए याँ दियान से देखो L है और L-dehyde है तो ये तो नहीं होगा यहाँ O2C है बरावर है लेकिन यहाँ L-dehyde है तो ये भी नहीं होगा यहाँ O2C है यहाँ एक है तो that means ही होगा क्योंकि दोनों fragment हमारा ACT बनने वाला कैसे अगर नहीं सोच पाए तो ध्यान से देखो 2 hexine का मतलब क्या हो गया आपका 6 carbon का चैन 1, 2, 3, 4, 5, 6 और 2 पे double bond उसको असर ने क्या बोला है कि ध्यान से देखो इस carbon पे 3 bond बना है तो 1 hydrogen है और इस carbon पे भी एक hydrogen है चुकि O3 water लिया तो हमने क्या बोला perpendicular cut करो यहाँ oxygen बरो यहाँ oxygen बरो तो जब यह भरते तो ध्यान से देखो यह आजाता C double bond और यह H को क्या कर देते है OH तो यही आपका क्या हो गया Acetic acid और इधर वाला part ध्यान से देखो 1, 2, 3, 4th कारवन पे 1, 2, 3, 4th कारवन पे C double bond हो और यह H OH में तो यह क्या हो गया Butanoic acid तो इसलिए option कौन सा हो जाएगा D Now question number 2 में आपको कोई unknown hydrocarbon है और उसका ogenolysis कर रहे है O3 का 1 mole लिया है तो 1 mole ethanol मिरा और 1 mole propanone यह question में given था यह 8 April को shift 1 में molar mass X का बताना है तो ध्यान से देखो रफी सर कैसे सोच रहे है All what लगा है All what लगा है इसका क्या मतलब हो गया Aldehyde मिरा That means reductive ogenolysis हो रहा है और यह तो propanone है एक और हमें कैसे पता लग रहा है कि 1 mole ozone जब आपने लिया तो 1 mole इसका मिर रहा है 1 mole अगर मैं ozone लिया 1 mole O3 तो मेरे को केतना oxygen मिला 3 oxygen मिला एक oxygen तो यहां आया एक oxygen यहां आया तो एक और oxygen क्या हुआ तो वही वो zinc या ME2S खाया होगा इसका मतलब reductive ogenolysis है और यह वो वाला case है जहांपे अगर आपको cut किया है तो जोडने भी आना चाहिए तो आप ethanol बना लो quickly कैसे बनाएंगे तो C double bond O और ethanol है तो एक दो करवन होगी और एक hydrogen यह बना लिया दूसरा propanone propanone मतलब C double bond O को सामने रखो और 2 CH3 और आपको क्या बोला था जब अगर cut करने आया है तो जोडने भी आना चाहिए तो दोनों oxygen को आटा दो तो आपको क्या मिल जाएगा CH3H C double bond C इधर CH3 इधर CH3 तो IU pack name पूछ लेता है कितने sigma pi यह वो पूछ लेता है अभी आपसे पूछा है इसका molar mass तो कितने करवन दियान से देखो 1, 2, 3, 4, 5 5 करवन तो 60 तो वो हो गया प्लस 9 और 1 10 हाइडोजन तो इसका molar mass केतना जागा 70 So your answer will be 70 Now next question number 3 में C6H8 करके कोई हाइडो करवन था जिसका 1 mol 2 mol H2 से रियक करता है catalytic hydrogenation में और इसके 1 mol का जब हम ogenolysis करते हैं तो 2 mols आपको मिलता है methane di carvaldehyde तो ये कौन सा होगा तो देखो इसको एक तो रफी सर के according अब ठिंग करो कैसे सर ठिंग कर गें दियान से देखो मुझे क्या बोला 2 mols methane di carvaldehyde मैं इस word को पकरणूँगा methane मतलब 1 carbon और इस पे 2 aldehyde group C double bond OH ये होना चाहिए ये हो गया आपका methane di carvaldehyde और एक और information दिया कि इसका 1 mol 2 mol ह2 required हो रहा है इसका उतलब इसमें 2 pi bond है यहां से ये information में रहा है कि 2 pi bond है इसलिए मेरा ये option नहीं होगा क्योंकि इसमें 3 pi bond है 135 पे अब इन में से होगा दियान से देखो 2 mols methane di carvaldehyde बोनने का क्या मतलब है कि molecule में symmetry है तभी इसके 2 mols मिले और molecule में symmetry है तो 1 पे methyl लगा हुआ है तो एक side तो ये नहीं हो सकता अब double bond की position पे भी symmetry होना चाहिए तो 1,4 में आमने सामने कोना चाहिए तभी symmetry होगा तो option कौन सा हो जाएगा D ऐसे सोचना आपको अगर थोड़ा सा नहीं सोच मारा तो समझो कैसे cyclohexa 1,4 diene क्या हो गया cyclohexa 1,4 diene का दलब 1,2,3,4,5,6 तो वही कह रहा था हम है कि देखो molecule में symmetry है molecule में जब symmetry होगा तभी 2 mols same मिलेंगे अब आपको बता है कि आपको कैसे cut करना है तो perpendicular कैंची चला देना है चला दिया और चला देना यहां पे oxygen, यहां पे oxygen, यहां पे oxygen तो ध्यान से देखो यह CH2, C doll bond OH क्योंकि यहां पे H होगा यहां पे भी H होगे यहां पे भी H होगे बट, professor के trick से बहुत easy है और एक आप ऐसे भी सो सकते थे चुकि आपको यह दे दिया है methane, die, carvaldehyde का 2 mols मिल रहा है तो आपको बता रखा हूँ जोडने भी आना चाहिए तो आप क्या करो CH2, C double bond OH यह दिखा लो, इसका हेज और यह C double bond OH इसका हेज, इसके 2 mols है तो ऐसा ही नीचे ही बना लो और C double bond OH को सामने रखना है क्योंकि आपको वो हटाने भी आना चाहिए तो यह oxygen हटा दो यह oxygen हटा दो आपका यह मिल जाएगा Now next question number 4 में यह 4 option given थे और पूछा जा रहा था कि किसको जब हम ogenolysis करेंगे तो different product मिलेगा ogenolysis पे तो देखो इस टाब के question को कैसे करते हैं कुछ जो बच्चे अपना दिमाग लगाते हैं कि इसमें 2-2 मिधाल है इसमें नहीं है तो यही different देगा ऐसा नहीं होता राइट द्यान से समझो different product चाहिए तो आपको देखना है कि double bond पे substitution कैसे है यहाँ पे ध्यान से देखो double bond पे एक है इधर double bond पे एक है तो यहाँ पे भी वैसा ही है इसमें same product मिलने वाल है यहाँ पे भी देखो double bond पे एक है इधर double bond पे एक है तो यहाँ पे भी यहाँ पे ध्यान से देखो यहाँ पे जो दो सब्सिचुशन है यहाँ पे double bond है ही नहीं और यहाँ पे double bond है क्योंकि आपको मालूम है आपको perpendicular cut करना है तो जब यह cut होगा तो C double bond होपे दोनों side CS3 CS3 आएगा जबकि यहाँ पे यह cut होगा तो एक ही side CS3 आएगा एक side नहीं आएगा तो इसलिए यही आपको different product देने वाले क्योंकि यहाँ पे again cut होगा तो एक एक CS3 मिलेंगे तो answer आपका क्या हो जाएगा C next question number 5 में यह कोई compound उसने लिया था और इसका दो reagent से reaction कराया एक से तो A मिला और यह compound मिल रहा है Y से कराया तो B मिला और यह similar compound मिल रहा है इस टाफ से question given था तो आपको X and Y identify करना था तो आप ध्याँ से देखो यह दोनों product same है और definitely यहाँ पे दीख रहा ओजोन वेगा रहा है केमेनफोर ओजोन लिसिस वाला concept है आपको मालूम है इसको break करना है इसको break करना है तो यह जो कारवान है इसके दोनों side कारवान है इसलिए यह ketone वाला fix हो गया चाहे oxidative वाला agent use करो या reductive वाला changes कहां पे आने वाले है यह वाले पे right एक A मिला एक B मिला और यह कह रहा है कि अगर A को further oxidize किया तो B मिलेगा इसका मतलब यह कौन हो गया reductive वाला right क्यूंकि इसको oxidize करें तो यह मिल रहा है इसका मतलब यह oxidative वाला है तो X should be reductive, reductive मतलब zinc वाला लेना परेगा right और Y should be oxidative तो KNO4 तो इसलिए option क्या हो जाएगा D very simple now next question number 6 में कहा रहा है कि C4H8 एक एलकीन है जो दो isomeric form में exist हो रहें A and B तो इन दोरों में से आपको पैचानना है कि A क्या हो सकता है जब इसकी reaction KNO4 in presence of acidic medium करा जा रहा है तो एक तो gas मिर रहा है उसको और एक ketone मिर रहा है right तो देखो रफी सर कैसे सोच रहे है gas मिनने का मतलब क्या है यह कब हो सकता है चुकि KNO4H plus लिए मतलब oxidative है यह तब ही हो सकता है जब C double bond C हो और इसके दोनों side height हो जानों क्यों? क्योंकि इसको जब मैं break करूंगा that means corner पर double bond होना चाहिए इसको जब break करूंगा तो इधर oxygen इधर oxygen right तो यह C double bond O आएगा समझगे बात और इधर में भी C double bond O आएगा और चुकि double bonded करण पर H है तो OH में चला जाएगा क्योंकि oxidative है के विनो 4H plus फिर आपको मालूम है एक करण पर 2H अनस्टेवल होते हैं तो water को बाहर कर देना है तो यहां से क्या जाएगा CO2 इसलिए कभी भी यह word यूज हो effervescence of gas मतलब CO2 है और यह कब दे सकता है? जब आपका double bond corner वाले carbon पर हो तो एक बात तो clear है कि corner पर होना चाहिए तभी यह होगा corner पर कहां पर है? 1 in पर है right? 2 पर तो नहीं हो सकता 2 पर नहीं हो सकता और 1 propene या 2 methyl propene तो यहां पर इन दोनों में से होगा दूसरा एक और बोरा ketone मिनना चाहिए ketone का मिलेगा? जब इसके दोनों साइड क्या होना चाहिए? carbon होना चाहिए और carbon होना चाहिए यहाई से देखो तो 2 methyl क्या हो जाएगा? propene इसलिए option हो जाएगा D तो आपको ऐसे exam में सोचना है तो अब दियान से देखो C, C, double bond C अगर ऐसा होता और इस पे ही क्योंकि मुझे ketone चाहिए C, double bond O क्योंकि इसको break करना है तो इस पे ही अगर C होगा तभी मैं जब break करूँगा तो यह मुझे ketone मिलेगा C, double bond O दोनों साइड C और इधर 2 hydrogen अगर होता that means terminal alkin होता तभी मुझे CO2 मिलेगा तो कहीं पे भी अगर CO2 मिल रहा है तो एक बात किलियर है कि आपका double bond corner वाले करना पोना चाहिए क्योंकि यह 2 hydrogen आपको मालूम है oxidize हो करके फिर से CO2 में convert हो जागा इधर वाला क्योंकि water बाहर चले जाएंगे next question number 7 इस टाप से पूछा गया है कि again C4H8 है उसको kevenofor in presence of acetic medium कर रहे है तो C3H6O मिल रहा है उसी compound का अगर ogenolysis कर रहे है तो भी हमें similar compound भी ही मिल रहा है तो एक क्या हो सकता है तो ध्यान से देखो अगर दोनों से same मिल रहा है तो यह तो आपको मालूम है कि यह oxidative है तो उसको H कर देते है तो इसमें दो oxygen आना चाहिए एक ही oxygen है मतलब C double bond C के इस वाले कारण पे दो methyl तो चाहिए ही दोनों कारण तभी यह ketone बन पाएगा तभी एक oxygen है क्योंकि यह कौन सा है oxidative है अगर double bond पे आपको बता रहा हो double bond पे H होता है तो OH आ जाता है इसलिए दो oxygen यहां होते है यहां एक ही oxygen है पक्का ketone हमें करना पड़ेगा क्योंकि यह oxidative है इतना आपको सोचना पड़ेगा और रफी सर है तो सोच भी लेंगे तो आप द्यान से देखो तो इसका मतलब but two in नहीं हो सकता क्यों नहीं हो सकता द्यान से देखो क्योंकि यह simple वाले है इस पे double one पे H है तो OH आगा तो यह नहीं होगा cyclobutane N तो हो ही नहीं सकता क्योंकि L-kin चाहिए अब इन दोलों में से कोई होगा cyclopropene या 2-methyl-propene तो अब इससी बात है 2-methyl-propene प्रोपene बोले तो 1-2-3 और 1-2 पे ही methyl होना चाहिए क्यों होना चाहिए अभी आपको समझ में आ जागा oxygen ब्रेक्या तो यही आपका मिल जागा C3H600 और दूसरे साइड में यह 2 hydrogen वाले तो यहां से वही CO2 gas मिल जाता क्योंकि इसका C-doll bond हो हेच को OH करते इस हेच को OH करते और वाटर बाहर जाता तो CO2 यह क्योंने वाद आप समझ सकतो 1 methyl cyclopropene तो यह तो possibly नहीं है जिसलिए option कौन हो जागा हमारा A अगर इसको चाहो तो बना सकतो 1 methyl cyclopropene बोले तो यह हो गया राइट और इस पे एक methyl तो आप देख सकतो 1,2,3,4 करवन तो C-4 हो गया यहाँ पे 300 यहाँ पे 1,4 और यहाँ पे 2,6 और यहाँ पे 2,8 तो यह हो गया तो यहाँ तो पाइवांड ही नहीं इसलिए यह भी possible नहीं थापका Now next question is कि KNO4 in presence of acidic medium और heat है तो अगर आपको मालूम है oxidative कराना परेगा यह ध्यान रखना है तो क्या होगा आपको बता रखाऊ कि पहले आपको यह pi bond break कर देना है तो ध्यान से देखो यह pi bond जब break होगा तो ध्यान से देखो यह double bond O और यह बागी चीज़ें वैसे रहने देना है और यह double bond हो ध्यान से समझो मैंने क्या किया यह pi bond को भी रेक्या तो इसको आटा तो थोड़ा सा राइट अपना आप समझमा जाएगा यहाँ पे c है double bond हो c है double bond हो इधर c था double bond हो और इधर 1,2,3,4 कारवन थे तो 1,2,3,4 आपको मालूम है इस double bond पे hydrogen था राइट तो यह बन जागा आपका product simple और अगर reductive होता तो हेच रहता अल्डी हाइट बन करके रह जाता नेक्स कोशन नमबर 9 में इसकी अगेन ओजोन और एज़ेडेन है तो रिड़क्टिव करना पड़ेगा राइट तो आपको क्या करना है यह pi bond ब्रेक करना और यह भी ब्रेक करना है तो ध्यान से देखो य यह आपका double bond O रह जाएगा राइट और दोनों तरफ इसके carbon थे यहाँ पे यह carbon आ जाएंगे यह pi bond जब अपने ब्रेक क्या है तो यह c double bond O इसका h रह जाएगा क्योंकि रिड़क्टिव है और यह c double bond O और इसका h रह जाएगा मैंना ऐसा इसलिए बना है क्योंकि कभी-कभ पिर reverse उच्छा जा सकता है तो इसलिए इन सबको add करके oxygen हटा देना आपको तो यह दोनों यहाँ से add हो जाते तो यहाँ पे pi bond आता यह दोनों यहाँ से add हो जाते तो यहाँ पे pi bond आ जाता similarly question number 10 but two in cameo 4 H plus oxidative हो जाएगा राइट तो but two in बोले तो आपका यह हो गया और इसको break कर दाना है चुकि इस पे H भी है you know तो H किस में चला जागा OH में तो आपको दो molecule क्या मिल जाएगा acetic acid इसके दो molecule मिल जाएगे तो आप देख सकतो हो बहुत इज़ी है और again अगर मालों की back question पुछा जाता कि दो molecule यह मिला है तो क्या होगा तो हमने बता है आपको OH जहाँ पी होगा उसको पहले H में कर देन है तो यह हेज कर देना उसके बाद c-doll bond को सामने करके बाहर निकाल देना है तो आपको back product भी मिल जाएगा और next कि कोई compound A है उसका reductive ogenolysis कर रहे हैं तो ethane 1,2 di carvaldehyde और gilioxal या oxaldehyde मिल रहा है और B compound काम कर रहे हैं ogenolysis reductive तो 5 oxohexanal तो A and B पहचानना था तो ध्यान स देखो कैसे करना ऐसे question को ethane 1,2 di carvaldehyde you know aldehyde जो है तो ethane 1,2 लिखने के अंतलब क्या है कि दो carbon रहा होगा और इस पे C double bond OH होगा तो यह होगा आपका ethane di carvaldehyde 1,2 यह 1,2 क्योंकि aldehyde मैं चेन या parent चेन में नहीं आपर और gilioxal कि इसको बोलते हैं दो adjacent पे aldehyde हो तो इसको बोलते हैं gilioxal या oxaldehyde तो आपको मालूम है दो fragment तो आपको क्या करना है इसका ultra product यह नहीं करना है तो क्या करेंगे attach करेंगे right तो attach कैसे करेंगे द्यान से देखो CH2 CH2 इसका द्यान से देखो C double bond O सामने में रखा और H इसका भी C double bond O सामने में रखा और H और इसका द्यान से देखो यहाँ पे मैं cilia double bond O यहाँ पे cilia double bond O और HH सामने में रखा और क्या करना मुझे oxygen को निकाल देना है तो द्यान से देखो 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 member की यह ring बन गए और यहाँ पे द्यान से देखो यहाँ पे अगर double bond है तो double bond यहाँ पे होना चाहिए तो द्यान से देखो अगर numbering करोगे तो आप कहीं से भी कर सकतो 1, 2, 3, 4, 5, 6 अगर इसको मैं ogenalysis करूँगा तो यह double bond पे रेखोगा यहाँ यह oxygen यह double bond पे रेखोगा यहाँ यह oxygen तो द्यान से देखो यह c double bond OH c double bond OH और इदर cH2, cH2, c double bond OH तो यहीं मिल जाएगा तो इसलिए A हमारा जो है वो यह हो चुका है that means आपका A जो है वो यह है cyclohex 1, 3, diene है और रही बात इसकी 5 oxohexinal को कैसे पहचानेंगे तो आप द्यान से देखो 5 पे oxo और hexinal hexinal L है तो 6 करवन तो 6 करवन की चैन बना तो 1, 2, 3, 4, 5, 6 और इसी पे c double bond OH हो जोना चाहिए 1, 2, 3, 4, 5, 6 hexinal हो गया और 5 पे oxo तो यह अब इसका आपको कैसे बनाना है तो very simple इन दोनों को जोड़ना परेगा तो इन दोनों को जोड़ेंगे आप तो द्यान से देखो 1, 2, 3, 4 और यह दोनों जोड़ जोड़ेंगे तो 5 5 करवन की एक ring बना दिनी है और जहां पे double bond होगा वहीं पे एक आपका methyl group होना चाहिए तो आपका यह हो जाएगा B और अगर नहीं समझ माया हो तो इसको कैसे लिखूँगा मैं द्यान से देखो C double bond को सामने करना मुझे बीच में कितना करवन है द्यान से देखो 1, 2, 3 करवन है तो 1, 2 और यह 3 करवन यह third करवन पे यह C double bond O है और इधर मिथाल निकला हुआ है और इधर वाले करवन पे आपका यह C double bond O और H था और इसको आप बाहर निकल दो तो आप द्यान से देखो यहीं बन गया की नहीं कैसे तो आप द्यान से देखो क्या हो जाएगा यह 5 member ring बना देना आपको राइट 3 और यह यह double bond आगया double bond पे मिथा है तो यह और यह सेम है राइट कन्फिज नहीं होना सेम ही बात है नाउ जाते जाते ग्यान की बात और डैट इस वेरी इंपोर्टेंट कि अगर ध्यान से देखो अगर कहीं पे भी कोश्चन में ओजनोलीसिस वाले में या oxidation of elkin में कि one product आपको CO2 मिर रहा है या effervescence की बात कर रहा है तो in that case पक्का आपको terminal elkin हो गाई terminal elkin मतलब corner वाले carbon पे दोनों हाट दो जोना चाहिए एकदम last वाले carbon पे double bond होगा तो यह point को ध्यान बरकना है क्यों क्योंकि आपको मालुम है जब मैं इसका oxidative करूंगा तो यहाँ O, यहाँ O भड़ेगा और फिर यह H, OH में चला जाएगा यह H, OH में चला जाएगा एक करन पे 2H unstable तो water के फ़र में बाहर तो यहाँ से क्या मिल जाएगा यह वाला carbon इधर से एक oxygen इधर से एक oxygen तो CO2 मिल जागा तो कहीं पे भी CO2 की बात को रही है ओजनोलिसिस के केस में यह oxidative reaction of alkin के केस में तो पका terminal पे double bond होगा दूसरा, that is very important कि अगर आपको question में मिल रहा है कि aldehyde मिल रहा है तो aldehyde से हमें पता लग जाएगा कि पका reductive ogenolिसिस कर रहे है क्यों क्योंकि जब भी आप oxidative ogenolिसिस करेंगे तो either दोनों product आपको जो fragment है दोनों ketone हो सकता है दोनों acid हो सकता है या फिर इन दोनों का mixture हो सकता है ketone and acid you already know क्योंकि oxidative में जो double bonded वाले h है वो किस में चले जाएंगे oh में इसलिए acid बन जाएगा और अगर h नहीं होगा तो ketone हो जाएगा क्योंकि carbon होगा बट अगर reductive हो रहा है तो एक product तो ketone हो सकता है दूसरा aldehyde होगा या दोनों ही ketone हो सकते हैं या दोनों ही aldehyde हो सकता है या फिर इनका mixture होगा तो इसलिए कहीं पर अगर acid आ रहा है मतलब oxidative है और aldehyde आ रहा है तो reductive है क्योंकि ketone तो दोनों में common है इसलिए बहुत important point again I'm telling oxidative में acid आएगा उससे पैचान जाएंगे reductive में aldehyde जरूर आएगा तो उससे हम पैचान जाएंगे right ketone तो दोनों में common है now कभी-कभी जो back product आपको think करवाएगा और अगर oxidative वाला product दे दिया तो आपको क्या करना पहले OH को पहले हेच कर देना है OH को पहले हेच कर देना है फिर उसके बाद आपको मालुम है C double bond O को सामने करकर के oxygen बाहर कर देना है CC double bond bond बना देना है alkene operation कि हम alkene का अब क्या करेंगे partial operation करेंगे समझरो partial का मेरा sense यहाँ पर क्या है कि partial मतलब स्रीफ और स्रीफ मेरे को πाई bond को break करना है alkene में जो double bond होते है तो उसमें एक sigma होता है एक πाई होता है तो स्रीफ πाई को break करना है जो कि एक weaker bond है इसलिए वही पहले break होगा और उस पाई की जगा दो sigma formed होंगे जो कि एक stronger bond form हो रहा है तो आप ही सोचो अगर weak bond break हो रहा है और strong bond form हो रहा है तो ऐसे case में energy क्या होगी release होगी इसलिए यह वाला जो process है वो exothermik होगा now oxidation या operation क्यों बोर रहा हो sir तो यहाँ पे क्या होगा actually में कि addition of more electronegative atom that means carbon पे उससे ज़्यादा electronegative atom आएंगे इसलिए हम oxidation बोर रहे हैं right now electrophilic addition इसको बोलेंगे क्योंकि जब भी regression में जो सबसे पहले attack करता है उसके base पे नाम आता है reaction का तो electrophile पहले attack करेगा इसलिए electrophilic addition है now the question is कि sir addition क्यों बोलो ध्यान से देखो आपके पास जो इलकीन होगा उसमें यह sigma होगया तो यह वाला pi इसको break कर देना आपको तो यह pi break होते ही यह वाले carbon की एक valency free हो गई और यह वाले carbon की तो आपको पूरे reagent में पहचानना है कि plus कौन है और minus कौन है right plus और minus कौन है क्योंकि यह जब bond break होगा तो मालो इस कारण पे आपने इधर किया तो इस पे अगर minus आया तो इस पे क्या जाएगा plus आजाएगा simple समझे तो right double bond break किया तो एक carbon पे minus एक कारण पे plus same charge वाले एक दुसरे के पास नहीं आ सकते repair होंगे right तो यहाँ पे आपको reagent जो भी given होगा उसमें plus और minus पैचान लेना है और उस plus minus को double bond हटा करके एक-एक कारण पे लगा देना है right जैसा कि मैंने यहाँ पे एक scheme में दिखाया है तो यहाँ पे क्या हो रहा है सारा चीज add हो रहा है कोई भी चीज बाहर नहीं जा रहा है चिपा कर रहा है इसलिए बोलेंगे addition add हो गया और चुकिए electrophile पहले इस reaction को initiate करता है electrophile पहले attack करता है इसलिए बोलेंगे electrophilic addition now यह जो process होगा addition का plus minus का वो definitely फिर दो तरीके सो सकता है और यह mind आपका पहले सोच दिया होगा क्यों क्योंकि double bond पे जब addition होगा तो दो तरीके सो सकता है एक होगा non-classical carbocatan mechanism तो यह तो chemistry का language होगा रफी सर का language क्या है कि भाई non-classical का मतलब है कि आपका double bond जहां पे है वहीं पे आप add करो मतलब कोई shifting नहीं तो इसलिए मैंने देखो हिंदी में लिखा है जस्ट आपको समझाने के लिए कि जहां पे pi bond है अगर वहीं पे add हो रहा है जैसे यह दो carbon के बीच pi bond है इसी दो carbon पे अगर add कर दिया आपने plus minus को तो non classical carvogatine होंगे और इसके जो reagent है वो fix है total 5 reagent हमने दिखा है बस एतना ही ध्यान में रखो इससे बाहर कुछ नहीं है क्या-क्या reagent है BH3 13 group वाला boron BH3 in presence of H2O2 and OH- इसको बोलते हैं hydroboration oxidation जो भी हम discuss भी करेंगे HGOAC twice in presence of sodium borohydride oxy mercuration demercuration बोलते हैं KMNO4 ध्यान रहे KMNO4 cold and dilute condition में तो इस case में भी यही होगा halogen in presence of water या HOX given हो और halogen in presence of non polar solvent या स्रिफ halogen given हो ये 5 ऐसे case हैं जो fix हैं और यही ध्यान में रखना है ये 5 case में आपको जहां पे pie bond होगा वहीं पे plus minus को add कर देना है क्या plus होगा क्या minus होगा वो आज के video lecture में हम बात करेंगे दूसरा वो case जहां पे classical carvokatan की बात होगी that means जहां पे pie bond है वहां पे भी add हो सकता है अगर वही सबसे ज़्यादा stable position है तो otherwise पहले shift होगा carvokatan shift होगे फिर उसके बाद add होगा तो इसमें दोनो possibility है वहीं पे भी add हो सकता है या फिर घूमने के बाद समझे that means shift होने के बाद add होगे तो फिर वैसे mechanism को बोलेंगे classical और उसके भी हमारे पास दो ही है एक HX का addition X यहाँ पे क्या है halogen CLBR right और H plus H2O का addition तो I hope पहले यह मेरा funda के लिए लोगा कि मैं कहना क्या चाह रहा हूँ अब हम बात करते हैं tricks की तो tricks का point very simple है जब भी एलकीन का partial oxidation या operation करेंगे तो trick का point क्या है कि ध्यान से देखो जिन दो कारवन इसलिए मैंने हिंदी में लिखा आपको बिल्कूल किलियरली समझना है बहुत simple point है जिन दो कारवन के बीच double bond है जिन दो कारवन के बीच double bond है उसका एक pi bond break कर देना है क्योंकि उसमें एक sigma होगा तो sigma को break नहीं करना है pi को break करना है क्यों क्योंकि pi weak होता है तो कमजूर वाला पहले break होगा उसको break कर देना है उसको break करने के विज़र से उन दो कारवन को रियेजेंट का जो एक plus और minus वाला part होगा वो देना that means sigma के साथ उसको लगा देना है that means एक pi break होगा और 2 sigma बन जाएगा now the question is कि रियेजेंट कौन कौन होंगे जो ऐसा काम करेंगे partial oxidation वाला जहां पे pi bond है वहीं दो कारवन पे लगाना है यहां पे shifting allowed नहीं है यह ध्यान रहे now पहला जो इसका रियेजेंट है वो BH3 लिखके दे सकता है इन तीनों में से कोई भी दे दे एक ही बात है इससे क्या मिलेगा आपको hydrogen बास समझ में आगे इससे क्या मिलेगा hydrogen अगर hydrogen की जगा deuterium लिया होता तो क्या मिले जालता deuterium D हो जाता BD3 लिया होता तो D मिलता मेरे को तो एक D add करना है double bond पे दूसरा जो है उसी में connected रहेगा H2O2 in presence of basic medium OH मानस तो इससे क्या मिलेगा अब द्यान से देख सकतो OH तो that means इस reagent से हमें किलियर हो गया एक H लेना और एक OH H कौन देगा वो भी किलियर है diboran देगा और OH कौन देगा peroxide in presence of basic medium H और OH आइट करना है H कहाँ आइट करना है तो उसके लिए simple साट रिक है H वहाँ आइट करना है जिस कारण पे कम hydrogen है इस case में आप hydrogen को यह जो BH3 या B2H6 है इससे जो hydrogen मिलेगा उसको कहाँ आइट करोगे उस carbon पे जिसके पास कम hydrogen है that means double bonded वाले दो carbon है तो उन दो carbon में देख लो कि किसके पास कम hydrogen है उसको हेच देना है that means उसको और हेच बढ़ा देना है एक तरीके से समझ के बाद इस process को बोलते है anti-marconic और इस reaction का नाम होगा hydro-boreation oxidation जिसको short form में मैं बोलूँगा OAC twice लिखके देदेगा या HG और इतना बड़ा देदेगा यह देख करके बच्चे डर जाते हैं वही बात है इसको open करके लिख दिया और in presence of water होगा यह तो इससे क्या मिलेगा इन पूरे से आपको OH मिनने वाला है क्या मिलेगा OH और sodium borohydride तो यहाँ देख सकतो यहाँ से क्या मिलेगा हेच और इसका उल्टा करना इसका उल्टा करना होतला हेच आप कहाँ पर जाएगा उस कारवन पर जिस पर ओरेड़ी ज्यादा हेच है double bonded वाले वो कारवन जिसके पास ज्यादा आप देना है इसलिए यह marconic up क्यालाता है और इसका नाम होगा पहले mercury add होता है तो oxy-mercuration और बाद में इस reagent के add करने से उसको remove करते हैं तो d-mercuration om-dm short form में बोलेंगे तो यह दो reagent हो गए और हैं तीन और reagent जो यही काम करेंगे जहाँ पर double bond होगा वहीं पर add करना है तो वो तीन reagent में आगे देखा रहा हूँ और next three जिस पे यह आपको कराना है that means double bond जहाँ पर वहीं पर add होगा वो यह है k-n-o-4 in presence of cold and dilute condition given हो k-n-o-4, 273 Kelvin या low temperature, cold and dilute k-n-o-4 यह सब कुछ भी लिखा हो तो इससे आपको क्या लेना है दोनों OH लेना है मतलब double bond को बिरेक करके दोनों करन पे OH-OH लगाना है इस reagent का नाम bears reagent भी बोलते हैं और यह double bond के identification के लिए यूज किया जाता है क्योंकि k-n-o-4 का purple color decolorize हो जाएगा उसके बाद fourth जो reagent यूज कर सकता है वो x2 in presence of water that means कोई polar solvent ले लिया तो जब halogen in presence of water ऐसे करके दे सकता है या यह दोनों जब reaction करेंगे तो HO-x form करेंगे तो इसमें OH- और x-plus है तो adding part यह दोनों है एक जगा पे halogen जोडना और एक जगा पे OH और यह plus है यह ध्यान रहे और यह minus है और similarly fifth वह है halogen है लेकिन in presence of non-polar solvent है तो in that case दोनों case में halogen ही add होंगे एक हैलोजन पे plus एक हैलोजन पे minus जैसे CL2, CCL4, BR2, CCL4 तो आपको कैसे पता लगएगा non-polar COVID solvent दे दे तो यह करना है तो ध्यान से देखो तो third number और fifth number में आपको दिक्कत नहीं होगी क्यों? क्योंकि दोनों का जो adding part है वो same है यहाँ OHH add होंगे और यहाँ XX add होगा तो किसी भी करण पेट कर दो फर्क नहीं पड़ेगा फर्क कहां पे पढ़ने वाला है पहले वाले दो में OMDM में हच बी ओ में और यह fourth वाले में कि कौन से करण पेट करना है इधर वाले या उधर वाले तो इस case में आपको X वहाँ पे attach करना है जहाँ पे ज़्यादा hydrogen हो जहाँ पे ज़्यादा H होगा वहाँ पे X add करना है और हम बोले तो X को वहाँ पे add करना है जहाँ पे less stable carvokatine बनेगा क्योंकि more stable carvokatine पे को जाएंगे OH- तो यह धियान रखना है इसको less stable carvokatine पेट करना और इसको more stable पे तो आपको clear है right आपको मैंने बता दिया HBO में क्या करना है OMDM में क्या करना है इन दोनों में तो दिक्कात ही नहीं है क्योंकि दोनों से same part add होने वाले है और इसमें X plus को less stable पे और OH- को more stable carbon पे add करना है तो चलिए हम बात करते हैं application की तो धियान से देखो question number one यह alkin है B2H6 H2O2 NOH right hydroboration oxidation हो गया आपको मालूम है इससे क्या मिनने वाला है H और इससे क्या मिनने वाला OH इस H को कहा अट करना है जहां पे तो देखो double bonded carbon है यहां पे hydrogen कम है क्योंकि यहां पे एक है यहां पे दो है तो यह H आपका कहा पे आने वाला है इस carbon पे और यह OH कहा जाने वाला है इस carbon पे यह open हो गया तो यह आपका product हो गया similarly question number 2 में ध्यान से देखो again इससे आपको again क्या मिनने वाला है और इससे OH बस यही पैचानना है right और again यह हैच कहां पर जाएगा तो यहां पर कम हाट जाने तो यह वाला हैच आपका यहां पर जाएगा right तो आपका product पहले case में क्या बनेगा C पे CH3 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 इस का R1 पे हैच और CH2 पाई बॉंड हमने अटा दिया right और इस पे हैच देना है और इस पे OH देना हो गया बट इस case में HG OEC twice और NABH4 में तो आपका मालूम इससे OH मिलेगा और इससे H यह वाला हैच आप कहां पर जाएगा जहां पर जाएगा तो यह कहां पर जाएगा यहां पर तो इस case में क्या होने वाला है बाकी चीजे को आपको वैसे ही रखना है यह देखो मैंने वैसे ही रख दिया श्रीफ यह पाई बॉंट को मैंने ब्रेक किया और यहां पर दो सिगमा से ओपन किया और इसका हेच किसको जाएगा जिसके पास औरेडी ज्यादा हेच था तो इसके पास था तो यहाँ हेच और यहाँ क्या गया OH यह हाँ पर जाएगा जहाँ परे चाहाँ पर यह पर हाइड होजान है तो ज्दह है तो आपको प्रोडुक्त क्या बनाना है बाकिशी ही चीजहों को वैसे ही रहने देना है यह हो गया आपका और यहाँ पर आपका H आगा और यहाँ पर क्या जागा OH simple now इस case में again BH3 THF है तो इनसे आपको क्या मिलेगा H और इनसे क्या मिलने वाला OH इसका H कहाँ पर जागा जहाँ पर कम hydrogen है तो यहाँ पर आप ध्यान से देखो तो hydrogen ही नहीं है right क्योंकि carbon ने चारवन बना लिया तो यह hydrogen आपका इस carbon पर आएगा तो बस बाकी चीजों को वैसे ही रहने देना है तो यह carbon पर 2 hydrogen पहले से था और उस पर OH आजाएगा और इस carbon पर आपका H आजाएगा simple तो इसमें एक तरह से द्यान से देखो 1 degree alcohol बन रहा है और इसमें 2 degree alcohol बन रहा है तो यह भी आपसे पूछा जा सकता है next यह वाले का concept मैं आपको दे रखा हूँ Lkin addition में उस video lecture में भी देख सकता हो यहाँ पर यह जो आपका configuration है द्यान से देख सकता हो trans है और trans हमने बोला था कि minus मानो यह जो addition होता है वो भी anti होता है तो यह minus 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 plus plus मतलब same side तो आपको क्या करना है यह इस तरह से drag कर लेना है यह CS3 यह CS3 यह आपका CS3 यहाँ लग गया यह CS3 यहाँ लग चुका है और यह minus minus plus क्योंकि यह trans है minus में addition anti है तो उसको भी minus लेते है minus minus plus मतलब दोनों BR एक side होना चाहिए तो आप ऐसे add कर दो तो एक यह हो गया एक इसका mirror image बनाओगे तो वो हो जाएगा राइट बर दोनों compound similar होंगे क्यों क्योंकि इसमें क्या चुका है plane of symmetry तो इसलिए यह कौन सा compound है meso meso isomer है क्योंकि plane of symmetry है इसमें तो यह दोनों identical हो जाएंगे तो यहाँ पे number of product पूछा जाए तो एक ही बताएंगे six में यहाँ पे जो आपको configuration है दोनों methyl एक side है तो यह sis है sis को मैंने बोला था plus एजुम करो BR2 का addition anti होता है तो minus plus minus minus plus minus minus का क्या मतलब हुआ दोनों methyl को up down देखा और यह plus minus minus का मतलब को समझाए था कि BR opposite side में तो एक BR इदर होगा तो एक BR इदर तो यह मिलेंगे और यह खुद होगे और एक इसका mirror image होगा यहाँ से देखो इसमें कोई plane of symmetry तो mirror image को मैं यहाँ बना रहा हूँ तो mirror image में जो mirror के पास महँगे वो दिखेंगे राइट तो यह तो उपर वाले और नीचे वाले मिथाल सेम रहेंगे हेज पास महा जाएगा तो आपका BR इदर आ जाएगा और इदर में BR आ जाएगे यह optically inactive होंगे और यह mixture optically inactive होगा बट individual की बात करें यह या फिर यह तो optically active होंगे बाइदे वे इसके बारे में addition कैसे करना है आपको पूरा एक ट्रिक दे रखो मैंने वीडियो लेक्शर में एलकीन addition वाले में next question number 7 एलकीन है केवेण O4, H2O2 दियान से देखो temperature तो that means यह dilute condition में है क्योंकि water है और low temperature है तो आपको स्रीफ क्या करना है pi bond को break कर देना है और इससे क्या मिलेगा बता रखो आपको OH, OH तो इसलिए यहाँ पर कोई tension नहीं है दोनों कारण पर OH ही आना है तो आपको कुछ नहीं सोचना है बस OH ले करके आ जाना है तो इस तरीके से आपको समझ में आना चाहिए ना नेक्स question number 8 कि again यह इलकीन है dilute के मेंगा 4 right, dilute मतलब water हो गई तो आपको मालूम है कि इससे क्या क्या मिनने वाला है OH और OH चुकि दोनों पार्ट से में इसलिए आपको इसमें सोचना ही नहीं है बस double bond पे add कर देना है तो यहां पे आपका एक OH आ जाएगा और एक OH यहां पे आ जाएगा very simple इस case में ध्यान से देखो chlorine in presence of water दिया है या फिर इसी को कैसे दे सकता था HO CL करके भी तो आपको बताया था इसमें CL पे प्लस है और OH पे माइनस है तो पहले यह electrophilic addition है पहले electrophile attack करेगा electrophile अगर इस कारण पे attack करे तो यह negative को इधर रख सकते हैं क्यों? समझा रहा हूं दियान से देखो CH3 CH इस पे प्लस और CH2 इस पे माइनस अगर मैं ऐसा करूंगा तो क्या फैदा होगा? carbonine 1 degree stable है carbonine 2 degree stable है इसलिए हमें ऐसी break करना परेगा तो पहले यह CL इस पे attach होगा तो first case में आपका क्या बन जाएगा? CH3 CH पे प्लस CH2 CL यह हो जाएगे एक तरह इससे समझने के लिए और फिर उसके बाद आपका OH माइनस इस पे attach हो जाएगा तो आपका क्या बनने वाला है फिर? CH3 CH CH2 CL और OH इसलिए मैंने बोला था आपको trick में कि CL को वहाँ पे add करना जहाँ पे ज़्यादा hydrogen हो और वह इसको वहाँ पे जहाँ पे less hydrogen हो that means पहले आपको देखना है कि कार्वकटान कहाँ पे stable हो रहा है simple सा बात है वो ध्यान रखना है question number 10 यह बड़े structure देकर के बच्चे डर जाते हैं डरने के जरूत नहीं बेटा रफी सर आपके साथ हैं कैसे द्यान से देखो यह double bond है बेंजीन वाले को नहीं touch करना है क्यों नहीं touch करना है क्योंकि यह घूम रहे हैं तो यह पकर नहीं पाएगा घूम रहे मतलब समझे ना resonance हो रहा है तो आपको मालूम है कि इससे क्या मिनने वाला है मुझे OH और इससे क्या मिनने वाला है हेच कहाँ पैट करना यह भी बता रखो इस case में हेच वहाँ पे जहाँ पे ज़्यादा हाट हो जाना है तो इस कारण पैट हैच होगा तो बस उसका प्रोड़क बना दो इसको क्यों नहीं किये सर यहाँ तो भी double bond था इसको टाच नहीं करना है क्यों क्योंकि यह मिलेंगे नहीं घूम रहा होंगे तो CH2 उसका दिये CH CH2 लिख लो आपको पता है कि आटोजन इसी पैगा तो इस पे हेच लगाओ इस पे OH आपको 2 डिग्री अलकॉर मिल जागा यह आक्सी मर्कुरेशन और OMDM कहीं पे लिख दे तो यह वाला ही रिएजन्ट हो जाएगा करना क्या आपको मालूम है दोनों में एक दूसरे का उल्टा होना है इससे जो आपको हेच मिल रहा है वो कहाँ पे जाएगा वो वाले पे जिस पे औरेडी कम हटजन है कम हटजन किस पे है इस कारोन पे क्यों कूए अडेजन ही नहीं है तो यह हटजन को यहाँ एट करना है तो OH इसका कहाँ पे एट हो जागा यह वाले कारोन पे दो देखो कुछ नाइक करना आपको बाकि जो चीज़ें जैसे बनी है यहां पर OH लगा देना क्योंकि H आ चुका है और इसमें क्या करना है उसका उल्टा करना है उसका उल्टा करने का मतलब क्या हो गया कि आपका यहां पर OH आ जागा तो by the way यहां पर यह 3 degree alcohol हो गया और यह भी भी 1 degree है तो आप द्यान से देख सकतो तो HBO में मेजरली 1 डिग्री अलकॉल मिलेंगे जबकि OM-DM में 2 डिग्री भी मिल सकता है, 3 डिग्री डिपेंडिंग की क्या लगा हुआ है, आज के वीडियो लेक्चर में डिफरेंट यह होगा, कि जिन दो कार्मेन के बिच डवल बॉंड है, उन पे भी अड़ हो सकते हैं, या फिर उनको छोड़ करके दूसरी जगा पे भी अड़ हो सकते हैं, तो उसके लिए क्या रियसेंट होंगे और कैसे करना है, वो आप देखे इस वीडियो लेक्चर में, तो ध्यान से देखे ट्रिक का पॉइंट, कि अगर कहीं पे भी आपको हेच पलस हेच टूओ दिख जाए, एक तो रियक्टेंट फिक्स हो गया, एलकीन होगा, एलकीन के स हेच पलस हेच टूओ दिख जाए या उसी को हेच 3 वी लिख सकता है, या फिर हेच से एले हेच बियार विट नॉन पोलर सॉल्वेंट like ccl4 hcl in presence of ccl4 hbr in presence of ccl4 right non-polar solvent होना चाहिए क्योंकि अगर polar solvent हो गया तो आपको बता रखाओं कि फिर वो partial oxidation होगा और जिन दो कारून की बिच दबल बाण रहेंगे उनहीं दो कारून पर आड़ होगे hbr दिख जाए in presence of non-polar solvent तो करना क्या है तो very simple आपको कार्वो कटायन बना लेना है कौन सा side क्योंकि दो कार्वन की बिच दबल बॉंड है तो इस कारण पर बनाना है कि उस कारण पर तो उधर बनाना है जिधर stable हो जाए वो कार्वो कटायन राइट stable side पहले कारण पर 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 प्लस जाना है कार्वो कटायन बनाना है फिर अगर वही सबसे ज़्यादा stable position है तो वहीं पर add कर दाना है otherwise अगर shifting या rearrangement possible है तो पहले rearrange कराना है उसके बाद आपका negative part nucleophile को जोड़ना है ठीक का ये point है समझ गए और ये कब करना है जब ये दो rearrangement आप लेंगे पहले वाले rearrangement लेंगे तो उसका नाम हो जाएगा hydration of alkene क्योंकि एक करवन पर H जाएगा और एक करवन पर OH that means alcohol मिल जाएगा इस case में आपको तो इसलिए उसका नाम रहेगा hydration of alkene और अगर दूसरा वाला rearrangement लोगे तो एक करवन पर H जाएगा और एक करवन पर आपका हैलोजन X जाएगा राइट इसलिए उसका नाम होगा hydrohalogenation of alkene एक पर हैलोजन जाएगा एक पर हैलोजन वो दोनों double bonded करवन पर ही हैलोजन हैलोजन जाएगे या अलग कारण पर वो decide होगा यहां से इसलिए मैंने इसको different video lecture में बताया है आपको next जो that is very important HBR, स्रीफ और स्रीफ HBR के case में और पर आक्साइड होगा तो ध्यान दे only HBR होगा तो HCL होगा कोई problem नहीं HI होगा कोई problem नहीं HBR in presence of peroxide दिख जाए peroxide कैसे दे सकता है H2O2 कोई भी oxygen oxygen के बीच peroxy linkage हो oxygen oxygen के बीच single bond हो तो अगर HBR in presence of peroxide दिख जाए तो उस case में आपको ध्यान देना है जहां पे carbon carbon की बीच double bond है वहीं पे आपको add करना है bromine यहां पे वहीं दो carbon पे add होंगे और add कैसे करना है तो anti-marconic anti-marconic का मतलब क्या हो गया कि bromine को वहां पे add करो जहां पे और रेड़ी जादा hydrogen है point को कि लिए लिए समझेंगे इस case में जब भी HBR peroxide होगा तो जो दो carbon की बीच double bond होंगे वहीं पे एक पे H जाएगा और एक पे BR जाएगा हेच किस पे जाएगा वह छोड़ो BR किस पे जाएगा वह किलिए रहमें BR को आपको उस carbon पे add करना है जिस carbon पे ज़्यादा hydrogen है इस effect का नाम को बोलते हैं crash effect एक और नाम जाजाता है बट यह कौन सो करेगा only HBR in presence of peroxide अगर सिर्फ HBR होता तो आप दियान से देखो फिर यहाँ आजाता पर oxide होगा तब यह करना है और तीसरा hydrogen like CL2 BR2 in presence of light लिखा हो या H into frequency लिखा हो या UV light लिखा हो इस type से कुछ भी लिखा हो और chlorine या bromine हो तो इस case में बिल्कुल अलग चीज़ है allylic position पर आपको halogen लगाना है कहाँ पर allylic position allylic position का क्या मतलब है जिन्दो carbon के बीच double bond है उसके बगल वाले carbon पर और वो carbon के हविदाशन क्या होने चीज़ है sp3 that means वो sp3 हविदाशन होना चीज़ है तो उस पर आपको क्या लगाना है halogen लगाना है बासमज़ माँ गई तो अब हम बात करते हैं इसके application की तो देखिए question number one कि ये alkin है in presence of H plus H2 है तो आपको क्या करना है आपको बताया कि पहले आपको carvocatine बना देना है तो ध्यान से देखो तो यहाँ पे इस कारण पे positive charge stable होगा तो मैं just बना के दिखा रहा हूँ क्यों stable होगा क्योंकि हमने क्या-क्या देखो इस pi bond को break किया इससे क्या मिनने वाला है एक H और एक OH पहले H plus को add कर देना है तो H plus actually किस कारण पे गया इस कारण पे इसी पे क्यों add किये क्योंकि यहाँ पे add करने से क्या फाइदा हुआ ध्यान से देखो यहाँ पे plus आया और यह plus 6 alpha hydrogen से stable होगे 2 degree carbon होगा इसलिए आपको यहाँ पे लगा देना है उसके बाद आपको OH लगा देना है अभी यह carbon पे plus जो charge हो यहीं पे रहगा क्योंकि यही सबसे इसके stable position है तो अभी यह कहीं पे भी rearrange नहीं होगा तो आप OH फिर add कर दो और आपको यह मिल जागा 2 degree alcohol question number 2 again ध्यान से देखो H3 plus है आपको मालूम इससे H plus है हमारे पास और H minus है पहले H plus को add कर देंगे वो तो simple है आप ध्यान दो कि इस carbon पे add करोगे कि इस carbon पे तो definitely इधर वाले पे क्योंकि यहाँ पे plus ज़्याद स्टेवल होगा तो पहले case में आप ध्यान से देखो 5 member ring बना लो आप इधर यह था इस carbon पे plus किया और यहाँ पे 2 hydrogen था और एक और CH3 क्योंकि यह 2 degree carbon होगे और 3 alpha hydrogen भी इसके पास है तो यह stable है इसलिए carbon हम इस side नहीं बनाएंगे अब यहाँ पे ring expansion हो सकता है क्यों? क्योंकि positive charge ring वाले carbon के just outside वाले carbon पे तो हमने इसका trick आपको दे रखा है इस पे 1 कर देना है 2 उसका ring बना जाना है 3, 4, 5, 6 उसका अबने बोला था आख बंद करके आप 6 member की एक ring बना लो जहां से मन करें वहां से number ring ध्यां से देखो मैं इधर से number ring कर दे रहा हूँ 1, 2, 3, 4, 5, 6 जहां से मन करें number ring कर दो और carbon number 2 पे positive charge आप डाल दो उसके बाद आप ध्यां से देखो क्या है यह देखो यह 1, 2, 3, 4, 5 यह सब तो ring मागे हैं ध्यां से देखो तो 2 पे ही क्या होगा आपका एक methyl group लगा होना चाहिए तो 2 पे एक methyl group लगा दिया और एक methyl group कहां पे ध्यां से देखो 1 पे तो 1 पे लगा दिया है और तीन और एक चार और दो छे यहां पर कर देना है और आपका प्रोड़क्ट हो जाएगा यह है तो क्या चेंजेज क्या हुआ सर पहले वाले से तो वहीं मैं कहा रहा हूं कि जिन दो कार्वन के बीच डबल बॉंड था वहीं पर आपका है है और और चार नहीं हुआ है तो चलो उसी कारवन पर हुआ है तो यहां पर वैसा ही केस है तो इसलिए मैंने वह पॉंड लिखा था कि अगर कार्व कटन वहीं पर एस्टेवल है तब तो वहीं पर हो जाएंगे लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि पहले रियरेंज होगा फिर एड हो होगा तो इसलिए इसमें दोनों तरह के चेंजेज होंगे उसको आपको कर्व कटन बना करके देखना पड़ेगा कोशन नमबर थिरी द्यान से देखो है प्लस है इलकीन है तो हम कर्व कटन बनाएंगे राइट तो कर्व कटन आप बनाओगे कि साइड यहां पर क्योंकि ट यहां लियाना है पलस को वहां ले जाना है तो इसलिए स्ट्रक्चर में कोई चेंजेज नहीं देखेगा शिरिफ पलस यहां जाएगा अब यह मौस स्टेबल पोजिशन होगी क्योंकि यहां पर थ्री डिग्री हो गया और आठ अलफा हैड्रोजन होगे इसके पास तो अब आप OH एड़ कर देंगे OH माइनस तो आपका प्रोड़क्ट यह मिलेगा तो क्या चेंजेज क्या हुआ कि जिन दो कारवन के बिच डवल बॉंड है वहीं पे दोनों पार्ट एड़ नहीं हुआ है एक पार्ट है यहां एड़ हुआ है जरूर लेकिन OH इस कारवन को छोड़ क इस कारवन पे हुआ है तो यह चेंजेज होंगे इन सब रियेजेंट में वैसे एक और केस हेस्ट्रियो पलस इन दो कारवन की डवल बॉंड है पहले हम कारवन का टैन बनाएंगे इधार यह स्टेवल होगा राइट क्योंकि 3 डिगरी हो गया अब यह यहीं पे स्टेवल है ओएज एड हुआ है तो ऐसा भी हो सकता है क्यों नहीं दो कारवन के बीच हो लेकिन कब होगा जब वही सब से स्टेवल पोजिशन होगी नहीं तो कारव का टैन बनाओ रिये रेंज कराओ रिये रेंज का उन तरब उसको पहले घुमाओ फिर आओ फिर उसके बाद ओएज म बनाना राइट इस कारम पर बनाएंगे क्योंकि टू डिग्री होगा इस्टेवल होगा तो बाकी चीजों को आप वैसे ही रहने दो राइट और यहां पर आपने बना दिया यह प्लस उसके बाद यहां पर रिंग एक्सपैंड मत कराना क्योंकि और यह सिक्स मेंबर सिक्स म हमने क्या किया यहां पर का मिथाल यहां लगा दिया और प्लस यहां पर लिया आया अब यह जो कारव कर्टान वह सब साथ हैस्टेवल है क्योंकि टू टू फॉ फोर और वन फाइब अलफा अज़ाना और थिरी डिग्री और अब आप बियार माइनस को एड़ कर देंगे औ और आपका प्रोड़क्ट बन करके हो जाएगा तयार तो यह आपके हो गए प्रोड़क्ट तो अगेन आप ध्यान से देखो क्या हुआ कि हेच तो यहां पर जरूर लगा लेकिन बियार यहां पर नहीं लगा बियार देखो शिफ्ट होकर के लगा इसलिए यह वो केस है जह ज़्यादा stable कार्वोकाटन बनेगा क्यों क्योंकि 3 डिग्री होंगे और अलफा ज़्याद होंगे बट इस केस में यू नो इसका कौन सा effect है माइनस M effect या फिर माइनस I तो कार्वोकाटन यहां पर नहीं बनाएंगे यहां पर जितना दूर लगा है तो यहीं पर नहीं यहां पर दूर पर ताकि यह से दूर रहे राइट अब उसके बाद आप बी आर माइनस को एट कर देंगे तो आपका प्रोड़क्ट हो जाएगा तयार तो इस केस में यह प्रोड़क्ट मिलेंगे सिमिलरली इस केस में हेच सी एल राइट तो आगेन आपको पहले क्या करना परेगा कार्वो का टाइन यहां पर एस्टेवल है क्यों क्योंकि टू डिग्री है राइट उसका रियरेंजमेंट हो जाएगा हेच माइनस सिफ्ट हाइड़ाइड सिफ्ट होकर करके आपका प्लस यहां पर आजाke फिर c- को आड़ करना है तो बस यह पॉइंट से आपको ध्यान में रखना है फिर c- करना है similarly, इस case में very important जान से देखो, फिर से आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आपको इस करवन पे methyl गुरूप था और इसी पे plus लाना और इस पे एक और methyl हो जाएंगे, right, एक ये methyl, इसको ऐसे दिखा दिया, 4 तो लिख दो CS3, और इस पे एक और hydrogen एड होने से CS3, आप again ये 4 member ring है, उसके just bar वाले पे positive है, तो अब ring expansion होगा, तो इसको 1 देंगे, इसको 2, 3, 4, 5, तो आपको मैंने बोला, कि आप 5 member ring आँख बंद करके बना ले, जहां से मन करें, numbering कर दो, 1, 2, 3, 4, 5, 2 पे आप दे देंगे positive charge, उसके बाद ध्यान से देखे, 1 पे ही इसके पास 2 methyl group लगे हो है करो number 1 पे, तो 1 पे लगा दो 2 methyl, उसके बाद methyl shift हो जाएगा, अभी भी यहाँ पे नहीं रुकेगा, emissive, methyl यहाँ पे positive यहाँ पे, तो आपका, इस type से हो जाएगा और positive यहाँ पे, उसके बाद आपका nickelophile dr minus को आप add कर दें, तो इसका product हो जाएगा आपका, आप देख सकते ह यह, तो I hope, यह question आपको बहुत important है, और अच्छे से समझ में आ रहा होगा, now next question number 9, HBR है, और again ilkin है, तो आपको मालूम है, कि यहाँ पे carvocatine ज्यादा stable होगा, क्योंकि positive single और यह pH मतलब benzening है, तो resonance में जाएगे, तो इसलिए आपको कैसे करना है, pH और यहाँ पे BR लगाव क्योंकि carvocatine यहाँ पे stable होगे, right, यहाँ पे HI है, तो आपको मालूम है, first case में आप क्या करोगे, यहाँ पे carvocatine बनाओगे, अब यहाँ पे hydrogen नहीं है, तो methyl shift होगा, एक methyl यहाँ जाएगा, positive यहाँ, तो methyl shift कर दो आप, right, और यहाँ पे positive, उसके बाद यहाँ पे आपको I- पानस लगाना है, तो आपका यह product बन करके तयार हो जाएगा, similarly, इस case में, hcla, alkin है, right, तो पहले case में तो आप क्या बनाएंगे, carvocatine आपको बता रखाऊं, कि आपको पहले carvocatine बनाना, और वो यहीं पे stable होगा, इस वाले carvon पे, क्योंकि 3 degree जाएगे, अब यह carvocatine ध् आपको बता रखाऊं, कि आप 6 member ring बना लो, तो ध्यान से देखो, यह पहले से थी, इसमें 6 member ring अब बना दो, numbering यहाँ पे ध्यान देना है, कि 4 और 5 number करों आपका fix है, क्योंकि वो दोनों common है, तो 4, 5 कर दो, तो यह हो गया 6, तो इधर 3, इधर 2, इधर 1, ऐसे कर दो आप, कि 2 पर मैंने आपको बोला, कि 2 पर positive देना है, और 1 पर ही यहाँ पर 2 methyl है, तो 1 पर 2 methyl आप लगा दो, very simple, उसका देखें, methyl shift हो जाएगा, तो methyl shift हो जाएगे, तो यहाँ पर positive आजाएगा, और यहीं पर आपका CL add कर देना है, तो finally CL आप यहीं पर add कर दो, आपका यह product हो केस में, अगर सब पोच को reaction HBR से करा रहे हैं, तो again इस करण पर positive stable होगा, यह similar to this case है, क्यों क्योंकि इस करण पर plus आएगा, तो positive single double से resonance हो जाएगे, तो simple आपको क्या करना है, CH, CH2, CH3 हो जाएगा, और इस पर आपको BR add कर देना है, ध्यान दे, बेंजीन वाले double bond को touch नहीं करना है, क्योंकि आपको बता रखाओ, वो resonance में participate करना है, घूम रहे हैं वो, तो HBR उसको पकड़ने पर आगा, इसलिए अगर आपको कहीं पर ऐसा case आ जा रहा है, कि बेंजीन in presence of HBR, तो यहाँ पर कोई reaction आपको नहीं कराना है, क्योंकि यह बेंजीन का double bond क्या हो रहा है, रेजोनेंस में जा रहा है, तो यहाँ पर कोई reaction नहीं होगी, normal condition में, next question number 13, कि यह एलकेन और HBR in presence of ध्यान से देखो, पर आक्साइड है, तो यहाँ पर आपको कुछ भी shifting वेगर नहीं करना है, आपको बोला है कि BR कहाँ पर एट करना है, जिस कारण पर double bond हो जाना है, और H और BR उसी कारण पर एट होगे, जिन दो कारण की भी double bond है, तो right, तो CH3 CH2, CH single bond CH2, right, BR इस कारण पर होगा, क्योंकि इसके पास जाद आट हो जाना है, तो BR आपका यहाँ जाएगा, और H यहाँ, यहाँ पर कोई करण करण कोई shifting ने, तो इसलिए यह anti-mark हो नहीं करवे, क्योंकि अगर H2O2 नहीं होता, दियान से देखो, H2O2 नहीं होता, सिरिफ H होता है, तो फिर आपका BR यहाँ पैड होता, क्योंकि यहीं पर कारों का टायन stable था, right, similarly HBR, H2O2 है, इलकीन है, तो आपको कैसे करना पर एगा, ध्यान से देखो, यह वाले कारवन के पेस, ज़्यादा hydrogen है, right, क्योंकि यहाँ पर तो hydrogen ही नहीं है, तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे आपको BR याट करना, यहाँ पे हैड हो गया, तो ऐसे question को कैसे पुछा सकता है, कि इस case में number of product बताओ, number of product, तो ध्यान से देखो, यह carbon भी आपका काराल हो चुका है, चारो group different, और यह carbon भी काराल हो चुका है, चारो group different, इसलिए number of product 2 की पर 2, that is 4 हो जाएंगे, right, और अगर सिरिफ hbr होता है, h2 or 2 नहीं होता है, तो अब दियान से देखो, आप क्या करते हैं पहले, आप एक कार्वो कटायन बनाते हैं, right, और कार्वो कटायन यहीं पे बनाते हैं, क्योंकि यहीं पे ज्यादा stable होगा, उसके बाद, यहीं पे stable हैं, क्योंकि 3 डिग्रिये ह दोनों सेम है तो यहां पर नमबर अफ प्रोड़क्ट पुछता तो एक होता इसलिए साफधानी हटी दुरगटना घटी इसलिए आपको रिएजेंट को केरफुली अबज़र करना है कि क्या है थोड़ा सा चेंज होगा सब कुछ चेंज हो जाएगा इसको बोलते हैं N-Bromosuccinamide राइट शॉर्ट फर्म में N-B-S लिख सकते हैं तो इसका भी वही काम है जो काम आपका हैलोजन इन प्रेजेंस ओफ लाइट हैच एफ या लाइट लिख दे राइट या यूवी रेज लिख दे आपका राइट जो काम यही करेगा वही काम आपक N-B-S भी करेगा N-Bromosuccinamide भी करेंगे राइट only thing is कि यहां पर ब्रोमीन होगा तो होगा या क्लोरीन भी होगा तो यहां पर ब्रोमीन ही होता है क्योंकि नाइटोजन पर ब्रोमीन लगे होते हैं नाव करना क्या है तो जैसे ब्रोमीन इन प्रेजेंस ओफ लाइट दे दि को इस case में कुछ नहीं करना है यह द्यान रहे है इन सब case में double bond को कुछ नहीं करना है double bond के बगल्वाले कारवन पे उसकी आफ़ड़सन SP304 उसके आपको ब्रोमीन लगा देना सिम्रेली ब्रोमीन लाइट है तो आपको क्या करना है double bond को वैसे रहे देना इस पर लग जाएगा राइट बाकी चीज़ को वैसे ही रहने देना है तो यहाँ पर आपका CN था double bonded carbon CH2 CH3 तो उसके बगल वाले carbon पर BR लगा देना है similarly chlorine in presence of light है अगर excess में हुआ तो जितने भी allylic position है सब पर लगाना है राइट तो यहाँ पर द्यान से देखो तो यह भी allylic position है और यह भी allylic position है इसलिए आपको दोनों जगा पर chlorine लगा देना है बट double bond को touch नहीं करना है यह point ध्यान में रहे तो जब भी halogen in presence of light या NBS हो तो double bonded carbon के बगल वाले carbon पर जिसका आपको लगाना है halogen जाते जाते घ्यान की बात और that is very important कि अगर इस type से कभी question आ जाए तो यहाँ पर जो बच्चे गलती करते हैं HCl है उनको लगता है यह कार्वोकाटन चाहदा stable होगा क्योंकि 2 degree है बट बेटा यहाँ पर ध्यान देना है तीन fluorine है तीनो fluorine का minus effect लगेगा तो यहाँ पर कार्वोकाटन unstable होगा इसलिए इस case में आपको क्या करना पड़ेगा कार्वोकाटन इधर बनाना पड़ेगा इसलिए यहीं पर आपको CL add करना और इधर में H इस बात का आपको ध्यान रखना है इस case में अगर आप ध्यान से देखो तो यहाँ पर कार्वोकाटन अगर बनाएंगे तो ज़्यादा stable होगा क्यों क्योंकि lone pair single positive से resonance होगा क्योंकि इसका plus M effect होगा तो इसलिए इस case में जरूर है कि आपको इस कारवन पर ही बी आर लेके आना परेगा तो इस पर हेच लगेगा और इस पर बी आर यह भी एक important point है कि अगर हेच बी आर टेंपरेचर रूम टेंपरेचर तो यहाँ पर thermodynamically control product बनाना है एक मिस करना क्या आपको कि पहले तो यह double bond break होंगे और यह double bond break को करके यहाँ पर positive यह और अभी बी आर आपको नहीं लगाना है क्यों क्यों क्योंकि यह double bond positive सिंगल डॉल से resonance करेगा तो resonance आप करा लो और यहाँ पर पॉजिटिव लिया ओ fire resonance उसके बाद आप यहाँ पर BR add कर दो तो आपका product इस type का रहेगा इससे क्या फैदा हुआ जो इलकीन मिला वो ज़्यादा stable होंगे क्योंकि यहाँ पर 3 alpha H, यहाँ पर 3 alpha H है और यहाँ पर 2 alpha H, 8 alpha H है इसलिए हम TC बोलते हैं उस product को thermodynamically controlled product आपको बनाना है ऐसे case में तो important है यह, similarly अगर HBR excess में है तो you know यहाँ पर तो clear है कि यहाँ पर कार्वो कटन ज़्यादा stable होगा और यहाँ पर क्या होगा यह bond को break करना पड़ेगा, यह वाला हम नहीं कर सकते क्यों, क्योंकि इधर से break कर होगे तो current पर positive हैगा, double bond पर positive unstable है, right, तो इधर से break करेंगे तो इसको H मिल जाएगा और उसको BR मिल जाएगे, right, तो आपका product क्या बनेगा, ऊपर से तो आपका हो जाएगा, इधर से phenol H आ गया, और यहाँ पर CH पर CH3 था और इस पर क्यों ना जाएगा, BR, क्योंकि यहाँ पर कार्वकाटान stable होंगे, तो I hope यह सारे problem और यह सारे concept और यह सारे trick आपको समझ में आगाँगे, आप इसे बेस आपको भी problem कर सकतो, अगर आपने रफी सर को सही से follow किया तो, हलो एवरिवन, कसकाए, आज मैं आपको जो trick देने जा रहा हूँ, वो एलकीन की reaction से related है, और इस trick को आपको तभी apply करना है, जब आपका एलकीन geometrical isomerism so कर रहा हूँ, that means very simple, जब एलकीन either cis या trans configuration में होगा, तभी आपको लगाना है, और cis पहचानना easy है, double bonded वाले carbon, जो दो carbon है, उसके अगर same side, same group है, तो उसको cis बोलते हैं, और double bonded वाले carbon के opposite side में same group है, तो उसको हम trans बोलते हैं, तो आपको ये trick तभी लगाना, जब आपका एलकीन CCR trans में हो, that is called configuration, CCR trans configuration में होगा, तभ apply करना है, उसके बाद करना क्या है, चुकि addition we are talking about, that means 1 pi को break करना है, और 2 sigma बनाना है, तो वो जो 2 sigma बनेंगे, वो दोनो same side से बन सकते हैं, that is called sin addition, that means, एलकीन का 1 pi bond break करना है, और जो 2 आने वाले group हैं, अगर वो same side से आ रहे हैं, तो sin addition बोलेंगे, और similarly अगर 1 pi bond break करके, दो जो आने वाले group हैं, वो अगर opposite side से आ रहे हैं, तो उसको बोलेंगे anti, तो यह हो गया addition का type, that is called about anti addition और sin addition, तो addition किस type का और है, sinia anti, वो गया, configuration कैसा है, CCI trans, तो product कैसा मिलेगा, either mezo, mezo की पैचान कैसे है, plane of symmetry होना चाहिए, plane of symmetry होना चाहिए, that means, C के सामने C है, B के सामने B, A के सामने A, और 2 chiral center होगा, तो इसको बोलेंगे mezo, यहा फिर product हमें क्या मिल सकता है, racemic mixture, racemic mixture की पैचान क् plane of symmetry नहीं होगा, तो यह होंगे खुद और खुद इसका एक mirror image होगा, इसलिए इसको बोलते है, racemic product, तो funda एकदम के लिए रहे, कि आपका elkin, CCI trans, configuration में होगा, addition, sinia, anti होगा, तो product, ध्यान दो, product, mezo या racemic मिलेगा, यह हम कैसे identify करेंगे, रफी सर के simple trick से, तो trick का point यह है, कि sis को, या sin को, या mezo को, इन सब को मैं plus मान रहा हूँ, क्यों, क्योंकि इसमें group, same group, same side है, कैसे, ध्यान से देखो, sis में AA same side है, sin में दोनों adding part, same side से attach हो रहे हैं, और mezo में भी, जो adding part है, वो same side है, तो इसलिए same side वाले को मैंने plus माना, वैसे ही, trans को, या anti को, या racemic mixture को मैंने minus ajum किया है, क्यों, क्योंकि trans में opposite side में है, anti में भी opposite side side होते हैं, और racemic में भी opposite side होते हैं, इसलिए opposite side वाले को minus माना है, उसके बाद हमने simple math का basic formula लगाया है, जो बच्चे बच्चे को मालूम होता है, क्या, कि plus into plus, plus होता है, minus minus, plus होता है, plus minus, minus होता है, minus, plus, minus होता है, सर यह कहना क्या चाहरो वो तो बताओ very simple कि आपका एलकीन किस configuration में है आपका एलकीन किस configuration में है सिस में है या ट्रांस में है addition आपका कैसा हो रहा है sin या anti और उसका product आपको क्या मिलेगा वो आपको इस tricks आ रहा है देखो math को मैंने connect कर दिया है उसके बाद फिर plus addition plus बोले तो sin addition और फिर plus आया plus बोले product में तो mezo, तो that means जब अगर आपका एलकीन सिस condition में होगा addition भी अगर sin होगा तो product हमें mezo मिलने वाला है सर एक और example बताओ जैसे यह वाला लेते हैं ठट plus मतलब क्या हो गया configuration plus बोले तो प्लस बोले तो sis addition part minus बोले तो anti addition minus बोले तो anti addition right और product minus बोले तो racemic मतलब racemic तो that means अगर आपका एलकीन sis configuration में है addition anti होगा है तो product आपको racemic mixture मतलब number of product फिर 2 हो जाएंगे तो इस टाप से question पूछे जा सकते है now the question is कि sir con scene addition होगा con anti वो भी जल्दी से बता दो क्योंकि आपका trick आगया मेरे को समझ में तो मैं अभी आपको वो भी बता रहा हो कि con scene है और con anti तो चलिए अब हम बात करते है trick number 2 की जिसमें मैंने आपको पूरा एक tabular form दिखाया है कि reagent आपका क्या होगा adding part तो इसलिए इसको अच्छे से समझना है आपको reagent h2 in presence of nickel या palladium या pallatinum होगा तो इसमें दोनों adding part h होंगे scene addition है यह इसलिए दोनों को same side से आपको attach करना है second जो kemenophor in presence of dilute and cold condition कभी-कभी temperature mention होगा दोनों जो adding part है वो OH है यह भी scene addition है इसलिए OH same side से attach होंगे osmium tetraoxide in presence of water तो दोनों adding part OH है scene addition है तो इसलिए दोनों OH same side से attach होगा bh3 thf in presence of h2o2 and oh- जिसको hbo बोलते हैं that is hydroboration oxidation तो इसमें एक part adding h है और एक oh है यह भी scene addition है तो आपको h and oh same side से attach करना है और कैसे करना है तो वो trick दे रखा हूँ तो यहाँ पे एक point ध्यान देना है कि first three में adding part आपका same था four में जाकर के adding part different हुआ है तो इसलिए आपको यहीं पे थोड़ा सा ध्यान देना है क्योंकि इसमें adding part same होने के वज़र से कोई भी कारण पे attach कर दो फर्क नहीं परेगा लेकिन इसमें आपको देखना पड़ेगा कि यह marconic up होगा या anti-marconic up तो इसलिए point number four पे आपको ध्यान देना है one two three पे कोई दिकत नहीं होगी marconic up करो या anti-marconic up second point जो इसमें ध्यान देना है कि first four जो आमने लिया है वो sin addition वाले है अब last जो five two eight है next four वो anti-addition वाले है x2 in presence of ccl4 कहीं पे हो तो दोनो adding part halogen होगा anti-addition है इसलिए halogen को opposite side से attach करना पड़ेगा similarly x2 in presence of water हो तो यहाँ पे adding part different है एक halogen है और एक oh है again यह anti-addition है इसलिए दोनो opposite side से add होगे तो again आपको कहाँ पे ध्यान देना है six पे क्यों क्योंकि adding part different हो चुका है तो marconic hub होगा या anti-marconic hub उसका ध्यान रखना है वैसे ही per acid कहीं पे peroxy linkage हो in presence of h plus acidic medium तो दोनो adding part same होते हैं oh oh anti-addition है इसलिए दोनों opposite side से आपको दिखाना है तो यह वाला again same adding part है तो कोई problem नहीं होगी again 8 में आपको ध्यान रखना परेगा क्यों क्योंकि hg ose twice in presence of water and na bh4 होगा तो इसको बोलते हैं om dm that is oxymercuration demercuration और इसमें adding part एक oh होता है और एक h होता है और यह anti-addition है तो एक तरफ से h आएगा और एक तरफ से oh और यह generally marconic hub और यह marconic hub addition होता है जबकि bh3 thf वाला anti-marconic hub होता है तो अगर इस tabular form में ध्यान से देखो तो सबसे ज़्यादा important जो पूछा जाता है वो यह एक पूछा जाता है राइट यह भी एक पूछा जाता है दो bh3 वाले यह 3 यह 4 यह भी पूछे जाते हैं और यह वाले पूछे जाते हैं यह 5 को पूछे जाते हैं वैसे हमने आपको total 8 बताया first 4 scene edition है next 4 anti edition है आपको ध्यान कहां कहां पर रखना है 4, 6 8 में क्यों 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 क्योंकि 4 में adding part different है 6 में adding part different है 8 में adding part different है बाकी 5 में adding part से में बाकी 3 में आपको कैसे करना वो भी मैं ग्यान की बात में बताऊंगा तो आप यह table का अच्छे से देख लो क्योंकि reason हमने लिख दिया adding part को ने वो लिख दिया है type कैसा है वो लिख दिया है एक example से समझाया है और पहला trick आप लगा दोगे और trick 2 तो आपका answer आजाएगा एकदम easily तो चलिए अब हम बात करते हैं application की question number 1 तो यह alkin है right double bond है और इसका configuration आप देख सकतो एक methyl group इस side है तो एक methyl group opposite side में तो यह आपका trans configuration है trans को क्या बोला था minus मानने को bromine in presence of CCL4 यह anti addition होता है तो इसको भी क्या मानेंगे minus तो minus minus क्या होता है plus that means दोनो बियार same side होना चाहिए तो आप ऐसे draw कर लो right यह CH3 आपका यह आप वाला और यह CH3 आपका down वाला इसके पास hydrogen थे चुकि minus minus plus that means दोनो adding part same side रखना है तो बियार बियार अगर इधा रखे तो HH इधा रखेंगे आप ध्यान से देखो तो इसमें plane of symmetry आगया है तो यह meso compound है क्योंकि इसका जो एक ऐसे बनाऊगे तो दोनो same ही compound होंगे इसमें कोई difference नहीं है तो आप यह भी बना सकतो तिसलिए number of product अगर आपसे पूछा जाता कि कितने product बनेंगे तो आप बताते एक वहीं पर यहाँ पर ध्यान से देखो question number two में यह जो एलकीन है वो cis configuration में कैसे दोनों alkyl group आपका same side है और दोनों hydrogen भी same side है तो cis है तो हमने क्या बोला plus मांगना है और यहाँ पर bromine in presence of ccl4 anti addition है तो minus plus minus minus तो plus minus minus का अंतलब क्या हो गया कि आपका दोनों ब्यार क्या होना चाहिए आप positive side में तो एक ब्यार इधर तो एक ब्यार इधर और हेच हेच यहाँ पर ध्यान से देखो कोई plane of symmetry नहीं है तो इसलिए यह खूद होंगे और एक इसका mirror image होगा इसलिए हम ऐसे mixture को क्या बोलेंगे racemic product तो आप द्यान से देखो तो इधर ब्यार इधर हेच इधर हेच इधर इधर ब्यार तो इसलिए number of product अगर आप से पूछा जाता तो आप क्या answer करते यहां पर 2 क्योंकि racemic product है next question number 3 में यह trans configuration में right ilkin और d2 ni मतलब hydrogen का बड़ा भाई हो गया deuterium तो d2 add करना in presence of nickel तो you know कि यह कैसा है sin addition right sin addition मतलब plus तो minus plus क्या बोला था आपको minus मतलब दोनों d को opposite side में रखना है तो एक d इधर तो एक d इधर और h h पहले से जो था c h 3 c h 3 तो आपको minus plus minus मतलब racemic product तो यह खुद होंगे और एक इसका mirror image तो mirror image में यह d यहां तो यह d यहां h h and c h 3 c h 3 तो again number of product पूछा जाता तो 2 हो जाता बट इस case में यह 6 configuration में यह addition भी sin होता है that means plus तो दियान से देखो plus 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 तो मतलब दोनों d को आपको same site रखना है तो c h 3 c h 3 और इसका h h आपका पहले से था right तो यह कैसा हो गया mezo compound और यहां पे number of product बोले तो one ही होंगे क्योंकि यह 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 इसका mirror image एक ही बात है दोनों same है बट यहां पे plain of symmetry नहीं है तो इसलिए यह same नहीं नेक्स्ट कोशन नमबर फाइब में अगें यह transposition आपका एलकिन और adding पार्ट जो वो केमनोफोर डाइलूट कंडिशन में या osmium tetraoxide तो यूनों एक scene addition होता है यह और scene मतलब प्लस हो गया माइनस प्लस माइनस प्लस माइनस मतलब क्या हो गया एक oh इधर तो एक oh इधर बाकि आपका दो में थायल आप डाउन में रहेंगे और hh तो अगें यह खुद होंगे और यह एक mirror image क्यों कि इसमें प्लेन और स्मेट्री नहीं है तो आप mirror image बना दो oh इस साइड तो इसका oh इस साइड और hh एंड ch3 ch3 तो अगें number of product 2 हो जाता है बट अगर configuration C so और adding part same है अगर scene addition है that means plus तो plus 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 बोले तो दोनों oh को आपको क्या करना है same side देखो इस से easy क्या हो सकते हैं आपको simple tricks है यह product आ गया यहाँ पर नमबर अफ प्रोड़क्ट एक ही होंगे क्योंकि यह मीजो है इसमें plane of symmetry है question number seven कि अगें transposition में है और h2o2 in presence of acid है right तो you know anti addition होता है यह क्योंकि पर ओक्साइड है anti addition मतलब minus और यह भी minus तो minus मानस क्या हो गया plus that means दोनों oh आपको क्या रखना है एक ही site रखना है तो इसलिए यहाँ पर number of product अगें एक ही हो जाएंगे क्योंकि plane of symmetry है मीजो compound हो गई है तो number of product अगर पूछा जाए तो one यहाँ पर अगें पर acid in presence of acidic medium है तो यह anti addition है anti बोले तो minus और यह जो एलकीन है वो sis configuration में that means plus तो plus minus minus that means minus बोले तो opposite side में तो आपको एक oh इधर रखना है तो एक oh इधर और यह h h तो यह खुद होंगे और एक इसका mirror image होगा तो इसलिए number of product अगर आपसे पूछा जाए तो आप क्या बताएंगे two तो देखो कितना easy है plus minus simple minus minus तो रेसिमिक बनाना है और minus minus plus plus बोले तो दोनों same ही है that means mesocompound बनाना आपको next question number nine में एक एलकीन है और इसकी reaction BH3, H2O2 and OH- से कराना है तो यह आपको समझ मागा है यह hydroboration oxidation है it is a scene addition right BH3 से आपको हेच मिलेगा और H2O2, OH- से आपको OH मिलेंगे आपको बाता रखाओ हेच कहाँ add करना है जहाँ पर कम hydrogen हो क्योंकि BH3 में ज्यादा hydrogen है तो इस hydrogen को वहाँ पर attach करो double bond वाले करून पर जिसके पास कम hydrogen हो ताकि vacancy maintain rate याद रखने के लिए हमने ऐसा बोला हुआ है simple तो हेच आपका इस करून पर जाएगा OH इस करून पर जाएगा कैसे add करना है scene addition है तो आपको product कैसे दिखाना परेगा अगर आपने हेच को upside से दिखाया तो OH को भी upside से आपको दिखाना परेगा या फिर आप ऐसे बना सकते हैं इसी product को इस type से अगर आपने हेच को downside से दिखाया तो OH को भी आपको downside से दिखाना परेगा this is all about scene addition right similarly अगर HG, OSE twice, H2O and NABH4O तो यह OM, DM हो गया oxy mercuration, demercuration जो की HBO का exactly ultra होता है तो इसलिए आपको यह याद है तो इस case में क्या करना है ultra करना है अब OH वहाँ add होगा जहाँ पर कम हाट हो जानो और H वहाँ add होगा जहाँ जादा हाट हो जानो तो very simple तो product आप कैसे बनाएंगे ध्यान से देखो again कि इस तरह इसे कर लेंगे but you know कि it is a anti-edition तो इसको अंतलब H and OH opposite side होना चाहिए तो अगर suppose करो यहाँ पे OH अपने up में रखा है तो यहाँ पे H आपको down में रखना परेगा और आप ऐसे भी बना सकते हैं कि अगर आपने यहाँ पे OH down में रखा तो यहाँ पे आपको H अप में रखना परेगा तो दोनों में difference कि रहली समझे एटीजे scene addition इसलिए ध्यान से देखो दोनो adding part same side से आपको दिखाना है इटीजे anti addition तो adding part आपको opposite side में दिखाना है यहाँ पे यह जो L किन था वो trans so नहीं कर पाएगा इसलिए हम cis trans की बात अभी नहीं कर रहे हैं इस टाप के अगर problem पूछ ले कि आपको configuration fix कर दे यूनो कि BH3 से हमें मिलने वाला H और H2D2 OD मानस हमें मिलेगा OD तो आपको product फिर कैसे बनाना है इसको जैसे fix कर दिया तो आपको fix कर देना आप chain नहीं कर सकते अब Vino की H कहाँ पे जागा जहाँ पे कम hydrogen हो तो आप चुकिए अप में और यह जो addition है वो है scene addition तो अब आपको H को दिखाना परेगा downside में तो यहाँ पे OD को भी आपको downside में दिखाना है ऐसी product बनाना परेगा और यहाँ पे का जो H होगा फिर वो upside में होगा यह ध्यान दे यह पहले वाला जो H है present वो है यह और जो adding part वाला वो यह है हेज वैसे ही यहाँ पे अगर OM DM हो तो कैसे करेंगे विनो के इससे तो आपको HGOC twice और H2O से OH मिलेगा और इससे NABD4 से D मिलेगा तो एक जगा OH और D और इसका उल्टा करना है but the condition is कि आपका configuration fix समी थालगा तो ऐसी रहने देना अब चुकि यह अप में है तो आपका जो यहाँ पे OH आएगा वो down में आएगा इसलिए यहाँ पे चुकि यह एक anti addition है तो दोनों opposition होना चाहिए तो यहाँ पे जो D आएगा वो अब आपका up में रहेगा यह ध्यान रख र आपको वो हैच आपका down में रहेगा तो यह major difference है जो अच्छे level के problem को ले करके मैंने समझाने की कोशिश की है जाते जाते ग्यान की बात तो कहीं पे भी BH3 THF in presence of H2O2 और OH-O तो इसको बोलते है hydroboration oxidation short form में HBO और यह एक anti-marconic addition है that means आपको क्या करना है जो BH3 से जो हैच मिले गा उसको वहाँ पे add करना है जहाँ पे less hydrogen है चुकि इसके पास ज्यादा hydrogen है तो उस कारवन पे add कर तो जिस कारवन के पास less hydrogen है और Hg, Ose, H2O और NABH4 जिसको बोलते हैं oxy-mercuration, demercuration और यह X2H2O तो इन सम में क्या करना that means कोई एक याद रखो तो दूसरा अपने आप याद रहेगा right तो इसका उल्टा करना आपको right तो that means इस case में जो आपको H add करना है वो वहाँ पे जहाँ पे already more hydrogen है तो जैसे for example CH3 CH double bond CH2 है और HbO लिया तो HbO बोले तो यह हो गया hydroboration oxidation तो आपको इसका H कहाँ पे add करना है जहाँ पे less hydrogen है कहाँ पे less hydrogen है यहाँ पे इस करन के पास 1 है और इस करन के पास 2 है ध्याँ रहे add वहीं पहोगा जहाँ पे double bond है right तो इसलिए product कैसे बनाएंगे CH3 CH single bond CH2 अब जो इससे हेच मिलेगा वो वहाँ पे add करना जहाँ पे कम hydrogen है तो यहाँ पे hydrogen था तो यहाँ पे हे आपको हेच वहाँ पेड़ करना जहां पर और एड़ी ज्यादा अड़ोजन है तो CH3 CH single bond CH2 यहाँ पर ज्यादा अड़ोजन है तो यहाँ पर हेच यहाँ पर OH तो यहाँ पर क्या मिल गया 2 degree alcohol तो इसको बोलते हैं Markonic वैसे ही X2 in presence of water हो तो इससे X plus और OH मिलेंगे X plus को आप मानों की H plus टाइब का ही है तो H जहाँ पर add करतो Markonic में वहाँ पर X add करना है और OH की जगा OH ही रहेगा तो यह point आपको ध्यान में रखना है तो I hope यह मेरा stereo chemistry वाला जो concept है ट्रीक है आपको अच्छे समझ मैं होगा आप इस पर बेस किसी प्रॉल्म को बहुत इजली कर सकते हैं वह वे correctly थैंक यू